Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हो दोस्तों आप सभी लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। I hope आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी, पूरे जोश के साथ चल रही होगी, तो ऐसे ही पढ़ाई करते रहिएगा। और आप वेट कर रहे होगे C A final I D T का आर टी पी का डिस्कशन, तो चलिए मैं आर टी पी का डिस्कशन इसमें यहाँ अभी कवर कर रहा हूँ, तो मेरे साथ ये डिस्कशन कंप्लीट कर लेना। इस बार के आर टी पी की खास बात यह है बेटा कि इसमें जो इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स है, जो मुझे पढ़ाते वक्त ही लगा था कि इंपॉर्टेंट है और इस पर क्वेश्चन आ सकता है, तो मोस्ट ऑफ the amendments जो इंपॉर्टेंट है उसके सारे क्वेश्चंस इसमें आर टी पी में लिए हैं। अगर आपने मई चौबीस एग्जाम के लिए जो अमेंडमेंट्स अप्लीकेबल है वो मेरा वीडियो देख लिया होगा, नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, तो वो जरूर देख लेना। तो वो वीडियो आपने देख लिया होगा तो ये अमेंडमेंट्स आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। साथ साथ में इस आर टी पी डिस्कशन में हम क्या करेंगे कि जहां जहां अमेंडमेंट से रिलेटेड एडजस्टमेंट्स है फिर से एक बार अमेंडमेंट्स गो थ्रू कर लेंगे, तो आप अमेंडमेंट से इमीडिएट कनेक्ट हो जाओगे। तो चलिए, तो ये आ, एक बात आपको और कह दूं कि आगे बढ़ने के पहले मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको आर टी पी का लिंक भी दिया हुआ है, आर टी पी का सोर्स मटेरियल का लिंक दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन जरूर देखिएगा, मैंने सारी लिंक्स दी है, सारी लिंक्स देखिए मतलब। ओके, मिशन संभव जो हमारा चैप्टर वाइज चार्ट रिवीजन है जरूर देखना, बहुत अच्छे से मैंने रिकॉर्ड करके दिया है। ओके, तो यहाँ पे स्पेशली आखिरी वाले टॉपिक्स तो जरूर देख लेना आपने, यानी आपका पूरा टॉपिक ही कनेक्ट हो जाएगा, offence, prosecutions, appeal, demand, recovery, तो पेनल्टीज, ये सारे टॉपिक्स बहुत अच्छे से कनेक्ट करके दिए हैं, तो वो जरूर देख लेना। बाकी तो जो टॉपिक I T C वगैरह या रिफंड वगैरह जो आपको रिफंड भी जरूर देख लेना, और I T C ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और बाकी जो आपको ठीक लगे वो वीडियोस आपके टाइम जैसे आपको परमिट करता है वो जरूर देख लेना। मैं तो कहूँगा कि ये रिवीजन वीडियो जरूर देखें सो that आप सब्जेक्ट से इमीडिएट कनेक्ट हो जाओगे, और उसके बाद में क्वेश्चनर्स भी ओके आपको देख लेना है। मोस्ट ऑफ the chapters के क्वेश्चनर वीडियोस मैंने यस रिकॉर्ड करके दिए हैं, और वो आपको अगर देखना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने क्वेश्चनर वीडियोस की भी लिंक दी हुई है। पर मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि कॉन्सेप्ट अगर आपने पढ़ लिए तो पहले खुद ट्राई करो, जहां प्रॉब्लम है वहीं देखो। अभी ज़्यादा वीडियोस में टाइम ओके एंगेज मत करो, हाँ रिवीजन से सब्जेक्ट से कनेक्ट हो जाओ और क्वेश्चंस खुद ट्राई करने की कोशिश करो, वो रियल सेल्फ स्टडी है आपकी। हाँ, जो जो वीडियोस के <clears throat> मेरा जीनी बुक अवेलेबल है, जहां आपको दिक्कत जाती है वहां आप जीनी बुक से वीडियो देख सकते हो, या फिर चैप्टर वाइज आपको क्वेश्चनर्स के वीडियो देखना है तो वो भी आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका भी प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारा आर टी पी का डिस्कशन। हाँ, इस बार का ये जो इंस्टीट्यूट का आर टी पी है इसकी पी डी एफ कॉपी मैंने यहाँ पे दे दी है, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक आपको मिल जाएगी, आर टी पी रिसोर्स मटेरियल करके, तो वो लिंक आपने देख लेना है। और एक इंपॉर्टेंट बात आपको ये कह दूं कि मैंने उसमें लास्ट भी आर टी पी डाला हुआ है और लास्ट आर टी पी का वीडियो लिंक भी दिया हुआ है। जनरली अगर आप जनरली एग्जाम के वक्त जब हम प्रिपरेशन करते हैं तो दो आरटीपीज आपने देखना चाहिए, तो जैसे आपको टाइम परमिट करता है तो दो आरटीपीज आप देख के चलो, तो आपका ये आरटीपी में तो most of the amendments cover हो जाएगी और पुराने आरटीपीज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए तो वो भी कवर हो जाएगा।
Now दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि एमसीक्यू क्वेश्चंस जो मैं अभी आरटीपी में ले रहा हूं, इसकी हिंट जो है, हिंट मैंने बहुत अच्छे से बना के दी है। तो एमसीक्यू क्वेश्चंस का हिंट, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस तो आरटीपी में भी मिल जाएगा आपको, पर एमसीक्यू क्वेश्चन का हिंट जो है उसको पूरा सॉल्व करके दिया हुआ है। तो जो आरटीपी रिसोर्स मटेरियल की लिंक है उसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस की पूरा हिंट जो मैंने क्वेश्चन ही सॉल्व करके दिया है वो भी आपने देख लेना है, सो that yes आपको समझने में आसानी होगी। आ, बाद में जब भी आप, अभी तो मैं समझाऊंगा ही, पर बाद में जब भी आप रिवीजन के लिए लोगे तो आपको समझने में आसानी होगी। आरटीपी क्वेश्चंस में अगर हम देखते हैं तो आरटीपी क्वेश्चंस में यहाँ पे इन्होंने पहले ही कह दिया पहले पैराग्राफ में कि भाई जो भी हमने अमेंडमेंट्स इसमें कवर किए thirty first October twenty twenty three तक की अमेंडमेंट्स हम कवर कर रहे हैं और फाइनेंस एक्ट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री हम इसमें कवर कर रहे हैं। सीजीएसटी रूल्स भी अकॉर्डिंगली हम कवर कर रहे हैं। रेट्स जो है वो हाइपोथेटिकल रेट्स इन्होंने दी है। एमसीक्यू टोटल इसमें ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर किए, जिसमें एमसीक्यू के दस क्वेश्चन है और एमसीक्यू के दस नहीं, मेरे ख्याल से ग्यारह बारह क्वेश्चन है इन्होंने यहाँ पे। यस, जहाँ तक देखा जाए तो ट्वेल्व क्वेश्चन एमसीक्यू के हैं और एट क्वेश्चन डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस इन्होंने कवर किए हैं। तो इस तरह से हमें आरटीपी जो है देख लेना है, आरटीपी यहाँ पे हमें देख लेना है। ठीक है दोस्तों, so are you ready, yes और नो? हाँ, और मैं आप सभी को बताऊं कि बाकी मिशन संभव, रिवीजन, अमेंडमेंट्स, क्वेश्चनर, जो भी रिसोर्स मटेरियल है सबकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। और मिशन संभव जो चैप्टर वाइज चार्ट रिवीजन है वो आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। और कैसे ज्वाइन करना है मैंने वैसे तो मिशन संभव के पहले लेक्चर में बताया हुआ है, तो भी दो मिनट में आपको मैं बता दूं। जो मेरा चैप्टर वाइज चार्ट रिवीजन है ये आपको यहाँ पे वीडियो तो आपको think G S T think Vishal sir पे मिल जाएगी, लेकिन अगर आपको अपडेटेड चार्ट पीडीएफ में चाहिए तो अपडेटेड चार्ट पीडीएफ में आपको जो मिल जाएंगे वो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। We smart academy dot com पे जाइए, फाइनल सेक्शन में जाइए, फाइनल सेक्शन में जाके जो है आपको फ्री कंटेंट में मिशन संभव मिल जाएगा, वो सब्सक्राइब कीजिए, लॉगिन कीजिए। जैसे आपका लॉगिन क्रिएट हो जाएगा उसमें रिसोर्स मटेरियल में आपको मैंने सारा मटेरियल फ्री यहाँ पे मटेरियल प्रोवाइड किया हुआ है। और साथ साथ में मैं आपको ये कह दूं कि अभी कुछ दिनों के लिए हमने गिव अवे स्कीम यहाँ पे physical copy of this chart book, तो चार्ट बुक का फिजिकल कॉपी जो है आपको अगर चाहिए तो यहाँ पे कुछ मिनिमम कॉस्ट पे हमने गिव अवे स्कीम निकाला हुआ है, तो आप ये भी देख सकते हो हमारे वेबसाइट पे we smart academy dot com पे। और अकॉर्डिंगली फिजिकल कॉपी चाहिए तो आप वो भी गिव अवे स्कीम में ले सकते हो। ठीक है, तो आगे बढ़े, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा डिस्कशन। चलिए तो यहाँ पे पहला केस लेते हैं। <clears throat> Dhairya Limited India, a registered supplier under G S T in the state of Kerala, is engaged in the goods and services. तो ये सिनारियो वन है फॉर एमसीक्यू, बड़ा अच्छा एमसीक्यू, बहुत अच्छे से उन्होंने बनाया हुआ है। सो धैर्य लिमिटेड है, रजिस्टर्ड इन केरला है, तो दो मिनट में देख लेते हैं। Dhairya registered in Kerala, Kerala में रजिस्टर्ड है, रजिस्टर्ड एंटिटी है, और दो टाइप के सप्लाई करता है, सप्लाई ऑफ गुड्स या सप्लाई ऑफ सर्विसेज। ठीक है। Dhairya I N C San Francisco U S A is subsidiary of Dhairya Limited India. अच्छा, इनकी एक सब्सिडरी है और वो सब्सिडरी यहाँ पे धैर्य I N C है, तो धैर्य I N C U S A की है जो सप्लाई ऑफ सर्विसेज करती है, जो सप्लाई ऑफ सर्विसेज करती है। ठीक है। अब देखो यहाँ पे इन्होंने <clears throat> क्या कहा है, engage in the information technology services to a customer in U S A. Dhairya Limited India has undertaken following transactions during the month of April. April में following transactions की है, तो अप्रैल को राउंड अप करो। चलिए देख लेते हैं। Supplied large paper roll to Ford amount uh, Ford Mount School Bengaluru. अच्छा, ये केरला का, बेंगलुरु में सप्लाई किया for printing of question paper. तो यहाँ पे लार्ज पेपर रोल सप्लाई किए। As directed by school, Dhairya Limited delivered the paper rolls at a printing press located in Trivandrum, Kerala. ठीक है, अब यहाँ थोड़ा ध्यान से देखिएगा कि बिल टू शिप टू मॉडल में है, और bill to ship to model में जहाँ तक देखा जाए तो दो दो तीन बातें, हर ट्रांजैक्शन जीएसटी के इंपैक्ट क्या हो गए सोच लो पहले, फिर एमसीक्यू क्या पूछे है बाद में देखेंगे। अगर तुमने इंपैक्ट पहले ही सोच लिए तो फिर आपको एमसीक्यू सॉल्व करना आसान हो जाएगा। थोड़ा सोचो तो इंपैक्ट क्या आएगा, एकदम डरो मत, सोचो इंपैक्ट क्या आएगा। पहले तो ये सप्लाई ऑफ गुड्स है, दूसरा ये सप्लाई स्कूल को किया गया। अगर ये सप्लाई स्कूल को किया गया तो ये सिचुएशन में क्या इसको एग्जम्पशन मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा, क्योंकि स्कूल को सर्टन सर्विसेज देते हैं तो एग्जम्पशन है। जैसे ट्रांसपोर्टेशन ऑफ स्टूडेंट, फैकल्टी और स्टाफ स्कूल को सर्विस दिया, या catering including mid day meal service school को दिया, या हाउसकीपिंग सर्विसेज स्कूल को दिया। तो जो आपने एग्जम्पशन पढ़े वो सर्विसेज के पढ़े हैं, गुड्स के एग्जम्पशंस नहीं है। या कुछ हो गए तो वो केस में यहाँ वो खुद देते थे क्योंकि हमको सिलेबस में गुड्स के एग्जम्पशन नहीं है। नॉर्मल पेपर सप्लाई किया तो डिफॉल्ट ऐसा एग्जम्पशन अज्यूम मत करना, क्योंकि पहले तो सप्लाई ऑफ गुड्स है, तो सप्लाई ऑफ गुड्स है तो ये टैक्सेबल है, ये एग्जम्प्ट नहीं होगा।
ये टैक्सेबल होगा। दूसरी बात, ये दूसरा जहां तक है बिल टू शिप टू में दिया गया, बिल टू शिप टू में ये दिया गया, बिल टू शिप टू में अगर इसको दिया गया है तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे बिल टू शिप टू में अगर आप देते हो, क्यों? क्योंकि लेने वाला बिल टू बेंगलुरु है और शिप टू केरला है, तो इसका प्लेस ऑफ सप्लाई कैसे फिक्स होगा अगर बिल टू शिप टू में होगा तो? समझ लो आपको डिसाइड करना है intra state inter state M C Q में कहीं पूछ लिया, तो प्लेस ऑफ सप्लाई आप rule ten one sorry rule नहीं sorry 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 section ten one B से फिक्स कर सकते हो। और सेक्शन टेन वन बी में अगर bill to ship to model होता है तो वो केस में ये ये जो पहला बिल माना जाएगा, बिल टू शिप टू में दो बिल होते हैं, तो ये पहला बिल माना जाएगा और ये पहले बिल का प्लेस ऑफ सप्लाई जो है, ओके देखो पहले बिल का प्लेस ऑफ सप्लाई हमने क्या पढ़ा था, पहले बिल का प्लेस ऑफ सप्लाई हमने पढ़ा था कि principal place of business of that person, तो वो बेंगलुरु की स्कूल है, principal place of business Bengaluru है, बेंगलुरु होने की वजह से इसका place of supply accordingly fix किया जाएगा। इवन दो डिलीवरी केरला में दी होगी पर ये बिल टू शिप टू में आता है तो इसका प्लेस ऑफ सप्लाई कर्नाटका माना जाएगा और अकॉर्डिंगली वो फिक्स किया जाएगा। I hope you understood, ये समझा कि नहीं समझा, यस और नो? चलिए, तो ये कर्नाटका माना जाएगा प्लेस ऑफ सप्लाई, डन, ठीक है। अब सेकंड अगर हम देखते हैं इसका, जस्ट मिनट, ठीक है, आ, ए, एक एक मिनट बेटा, एक मिनट, यस यस बेटा, तो यहाँ पे bill to ship to model जो है प्लेस ऑफ सप्लाई, और वो principal place of business of your customer, delivery even Kerala में दी होगी पर उसका प्लेस ऑफ सप्लाई जो है बेंगलुरु में फिक्स किया जाएगा, इसलिए वो इंटरस्टेट माना जाएगा और आई जी एस टी लगेगा। चलिए, और कोई इंप्लीकेशन ना, इसके और कोई दूसरे इंप्लीकेशंस नहीं है। इसके बाद में नेक्स्ट लेते हैं bond amount recovered from the outgoing managing director of Dhairya Limited since he has left the employment before contracted period. अब देखो left the employment before contracted period और उसमें बॉन्ड अमाउंट जो है ओके यहाँ पे रिकवर किया गया, बॉन्ड अमाउंट फॉरफिट किया गया और टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का फॉरफिट किया गया। अब इसमें कॉन्सेप्ट क्या है बेटा, थोड़ा आपको ये समझा देता हूँ। चलिए, whatever the M C Q they are going to ask वो हम बाद में हैंडल करेंगे, पर इसके जी एस टी के क्या इंप्लीकेशंस हैं थोड़ा ये समझा देता हूँ। जी एस टी के इंप्लीकेशंस अगर आप देखोगे तो वो सिचुएशन में जहां तक देखा जाए, हमने देखा था शेड्यूल थ्री, शेड्यूल थ्री में पैरा वन ये कहता है और पैरा वन ये कहता है कि एनी सप्लाई, अब सुनो यहाँ पे क्या होगा कि any supply by employee, employee to employer, to employer in the course of employment, तो वो सप्लाई नहीं माना जाएगा, उसको जी एस टी नहीं आएगा। तो इसमें ओके, आपको एक बात बता दूं, इसमें सप्लायर एम्प्लॉय होना चाहिए, आप ये बात समझ रहे हो, इसमें सप्लायर एम्प्लॉय होना चाहिए।
और सॉरी सप्लायर एम्प्लॉय होना चाहिए और रिसिपिएंट एम्प्लॉयर होना चाहिए, रिसिपिएंट एम्प्लॉयर होना चाहिए। मतलब क्या, सर्विस एम्प्लॉय ने दी to the employer in the course of employment, जिसके अगेंस्ट में सैलरी मिला, जिसके अगेंस्ट में वेजेस मिला, परक्विजिट्स मिला, तो वो सप्लायर नहीं बोला जाएगा। तो सप्लायर ओके यहाँ पे एम्प्लॉय होना चाहिए। अच्छा, एक जनरल कॉन्टेक्स्ट में क्या होता है आपको ये पता ही होगा, जनरल कॉन्टेक्स्ट में जिसको पैसा मिलता है, सुनो ओके भाई, जिसको पैसा मिलता है ओके वो सप्लायर होता है। तो ऐसे केस में पैसा किसको मिल रहा है, वेजेस किसको मिल रही है, सैलरी किसको मिल रहा है, एम्प्लॉय, तो सप्लायर वही रहेगा। जनरल कॉन्टेक्स्ट में ये होता है। अब यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स क्या कंफ्यूज हो जाएंगे, और ये कंफ्यूजन वाला पॉइंट तो इंस्टीट्यूट ने दिया और यही तो हमें हैंडल करना है। आप इसमें कंफ्यूज क्या हो जाओगे, आप इसमें कंफ्यूज ये हो जाओगे कि यहाँ okay two lakh fifty thousand जो अमाउंट है वो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड धैर्य, इसको जो ये in the course of employment, इसलिए इसको जीएसटी नहीं आएगा। चलिए आपका आंसर ये रहा कि जीएसटी नहीं आएगा, लेकिन भाई साहब आपने क्या रीजन दिया कि इन रिलेशन टू एम्प्लॉयमेंट है, जबकि in relation to employment para one schedule three के का क्लॉज अप्लाई होता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां पैसा एम्प्लॉय को नहीं दिया गया, पैसा एम्प्लॉय का काटा गया, बॉन्ड से रिकवर हुआ और पैसा कंपनी को मिला। तो अगर पैसा कंपनी को मिला तो सप्लायर कंपनी है, यानी यहाँ पे सप्लायर जो है वो धैर्य, ओके, तो वो कंपनी सप्लायर है और रिसिपिएंट एम्प्लॉय है और ये फॉरफीचर अमाउंट है। ओ भाई साहब ये फॉरफीचर अमाउंट है, हाँ, और ये फॉरफीचर अमाउंट में शेड्यूल टू अप्लाई होता है और शेड्यूल टू कहता है, शेड्यूल टू में अगर आपको पैरा फाइव याद होगा तो उसमें यह कहा था कि टॉलरेंस याद है, refraining, tolerance, okay, obligation to do an act, tolerance, refraining, तो ये सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। तो ये पहली बात तो सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा और ये कंपनी ने पैसा काटा हुआ है, टॉलरेंस चार्जेस है, तो ये सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। लेकिन इससे रिलेटेड एक सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन था, आपको याद होगा तो, और वो सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन जो था वो लिक्विडेटेड डैमेजेस से रिलेटेड था। और लिक्विडेटेड डैमेजेस से रिलेटेड क्या था कि अगर वो लिक्विडेटेड डैमेजेस एक्सप्रेस इंप्लाइड नहीं होंगे और इंसिडेंटल टू इवेंट हो गए और वो ऑलरेडी एक्सप्रेस इंप्लाइड और अग्रीड नहीं हो गए फॉर the consideration, तो वो सिचुएशन में वो सप्लाई फॉर कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। तो ऐसे केस में ये जो है वो सर्कुलर इसको अप्लाई होता है क्योंकि ये पहले से कोई अग्रीड नहीं था। ओके, उसने छोड़ के गया इसलिए पैसा रिकवर किया, it was not expressly agreed कि कंपनी को पैसा मिलेगा बॉन्ड से रिकवर करके, not implied, ये तो incidental to that course of employment है, इसलिए एज पर सर्कुलर इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, इस लिक्विडेटेड डैमेजेस पे जीएसटी नहीं आएगा भाई साहब। ओके, तो आपका आंसर नहीं आएगा, आंसर तो सही है पर शेड्यूल थ्री पैरा वन से नहीं, ये सर्कुलर से होना चाहिए। ओके, तो चलो ये वाला पॉइंट हमने देख लिया। उसके बाद में नेक्स्ट वो क्या कहते हैं, supplied steel sheet in territorial water to यहाँ पे ध्रुवंक बिल्डर्स, टेरिटोरियल वाटर में स्टील शीट सप्लाई की, मतलब क्या सप्लाई किया तो भाई साहब पहले तो मैं बता दूं यहाँ सप्लाई ऑफ गुड्स है। दूसरा टेरिटोरियल वाटर में, ओहो टेरिटोरियल वाटर कहीं तो पड़ा था, कुछ तो पड़ा था। ओके, आईजीएसटी एक्ट में सेक्शन नाइन, वेरी गुड, क्या बात है।
आईजीएसटी एक्ट में सेक्शन नाइन था, अगर आपने टेरिटोरियल वाटर में सप्लाई किया तो आपका प्लेस ऑफ सप्लाई तो है, नो डाउट जीएसटी तो आएगा, पर सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी कौन सा आएगा? तो अगर टेरिटोरियल वाटर में सप्लाई किया तो जो नियरेस्ट कोस्टल लाइन है, भाई साहब उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा twelve nautical miles from the base line of Kerala and fifteen nautical miles from the Tamil Nadu, तो केरला ही होगा। तो हमारा सप्लायर भी केरला का, ये भी सप्लायर केरला का है, तो इसका केरला ही प्लेस ऑफ सप्लाई होगा और ये इंट्रा माना जाएगा, ये आईजीएसटी नहीं, okay place of supply, sorry place of supply, और ये इंट्रा माना जाएगा। लो कर लो बात, इंट्रा माना जाएगा तो क्या लगेगा इसके ऊपर? सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। भाई एमसीक्यू पूछे होंगे वो बाद में देखेंगे, पहले तो हमारे कॉन्सेप्ट क्या कहते हैं। इसलिए मैं ये कहता हूं कि एमसीक्यू कॉन्सेप्ट बेस है, अगर कॉन्सेप्ट आपको पता है तो एमसीक्यू आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। ओके, और यहाँ पे मैं यही कहूंगा कि अगर आप एमसीक्यू के कॉन्सेप्ट को समझना चाहते हो तो स्पेशली uh, जो जिस केस स्टडी वाले एमसीक्यू है उस पर प्रैक्टिस करके जाना, बाकी एमसीक्यू हो ना हो, केस स्टडी वाले एमसीक्यूज जो uh, कि मैंने जो एमसीक्यू की लिस्ट आपको प्रोवाइड की है रेगुलर क्लास में, तो आखिरी वाला चैप्टर देख लेना, और कहाँ जहां जहां भी आपको केस स्टडी बेस इस सिनारियो बेस एमसीक्यू दिखते हो उतना करके अच्छे से चले जाना। ओके, और आरटीपी के दो एमसीक्यूज इस बार के लास्ट आरटीपी के एमसीक्यूज करके चले जाना, और लास्ट आरटीपी की एक दो आरटीपी जो है वो आप गो थ्रू करके चले जाना, तो आपके लिए अच्छा है। चलिए उसके बाद में next, received an advance for future supplies of the goods from a customer based in India. तो सप्लाई ऑफ गुड्स का एडवांस, अब गुड्स का एडवांस होता है तो sixty six by two thousand seventeen ये कहता है कि गुड्स के एडवांस पर जीएसटी नहीं आता है, तो इसके ऊपर नो जीएसटी, जीएसटी नहीं आएगा। एक्सेप्ट स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम, एक अमेंडमेंट हुई थी और अमेंडमेंट के हिसाब से स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम होगा। सुनो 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 मेरी बात, स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम होगा तो वो सिचुएशन में उसके ऊपर एडवांस बेसिस पे भी जीएसटी आता है। ये current amendment of finance act twenty twenty three की थी, आपको पता ही होगा। उसके बाद में received an advance of future supplies of services from a customer base in Kerala, इस पे टैक्स आएगा क्योंकि ये सर्विस का एडवांस है। ओके, तो चलिए गुड्स का एडवांस आपको समझ गया होगा। और दूसरी बात क्या है, दूसरी बात सर्विस के एडवांस पर जीएसटी आता है तो इस पे तो हम निकालेंगे, और ये तो केरला में थी, मतलब सीजीएसटी और एसजीएसटी इसके ऊपर लगेगा। उसके बाद में भाई साहब वो कहते क्या है, computer use for the business purpose and on which no I T C has been taken yet. ओहो, आईटीसी नहीं लिया और बिजनेस के लिए कंप्यूटर लिए थे, ठीक है, फिर क्या किए नालायक को, अगर बिजनेस के लिए लिया तो आईटीसी लेना चाहिए था, नहीं लिया। ओके, तो नालायक थे। Okay, given free of cost to unrelated person based on Kerala, नहीं भाई, ओके लायक हो गए, लायक हो गए, मतलब क्या, अगर इसका आईटीसी लिया जाता तो शेड्यूल वन पैरा वन के हिसाब से permanent transfer of business asset on which I T C is taken, on which I T C is taken और permanent transfer of business asset होता तो वो सिचुएशन में सप्लाई बोला जाता और इस पर जीएसटी देना पड़ता, जिसकी यहाँ पे इन्होंने अमाउंट भी दिया है, टू इयर्स बैक इतने में परचेस किया, ओपन मार्केट वैल्यू ये है और ये है वो है, ये सब डेटा तो कंसिडर करते, लेकिन भाई साहब इन्होंने आईटीसी लिया ही नहीं था। अगर आईटीसी नहीं लिया और फ्री दिया तो गवर्नमेंट कहती है जा हमें कुछ नहीं चाहिए। ओके, मतलब नो सप्लाई, और नो सप्लाई तो इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। ओके, ये हुई ना बात, लो कर लो बात। चलो, तो ये हमने हमारे हिसाब से इंपैक्ट देखा है, एमसीक्यू क्या पूछते हैं उसके ऊपर देखेंगे।
Dhairya Limited provided following additional information for the month of April. Additional information, अबे भाई ये कम थी क्या पहले? ओके और ज्यादा दे दिया, चलो अब इन्होंने दे ही दिया तो दे लेते हैं। ओके वो क्या कहते हैं देखो, company paid sitting fees of rupees six lakhs to an independent director. Pay किया, कमाया नहीं, पे किया, पे किया मतलब ये इनवर्ड सप्लाई है। ओके इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की सिटिंग फीस है। अगर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की सिटिंग फीस है तो ये सिचुएशन में क्या करना है भाई साहब, ये सिचुएशन में यहाँ पे ओके याद करो डायरेक्टर टू कंपनी सर्विस होगा तो वो केस में रिवर्स चार्ज आ सकता है, तो डेफिनेटली ये केस में रिवर्स चार्ज आएगा। और ये तो सिटिंग फीस है, in the capacity of director है। एक सर्कुलर आया था कि अगर ओके कोई ऐसी सर्विस होगी जो not in the capacity of director है तो वो केस में रिवर्स चार्ज नहीं, डायरेक्टर बिल लगा के देगा, लेकिन ये in the capacity of director है तो रिवर्स चार्ज भी लगेगा। और अगर हमें I T C पूछा गया तो इसका I T C भी मिल जाएगा, ठीक है, इसका I T C भी मिल जाएगा, रिवर्स चार्ज भी रहेगा और I T C मिल जाएगा। रूम चार्जेस, अब आगे वो क्या कहते हैं, आगे कहते हैं room charges of two lakh twenty five thousand were paid in Hillwoods hotel located in Mumbai Maharashtra to stay of the C E O company on the business. भाई कंपनी केरला की है, ओके महाराष्ट्र में जाके सी ई ओ रुका, भाई ऐश कर रहा है, मुंबई में रुका है, ओके तो ये जो भाई ऐश कर रहा है, ओके क्या वो उसके ऐश के क्रेडिट मिलेंगे क्या? मतलब क्या, मुंबई वाला जो है बिल आएगा होटल का, होटल का बिल आपको पता है क्या आएगा, होटल का bill even though company Kerala की है पर आई जी एस टी का बिल नहीं आएगा, क्योंकि सेक्शन ट्वेल्व थ्री के हिसाब से जहां इमूवेबल प्रॉपर्टी लोकेटेड होगी वो उसका प्लेस ऑफ सप्लाई माना जाएगा। मतलब ओके यहाँ पे हिलीवुड होटल लोकेटेड वाला इसको आई जी एस टी का बिल नहीं देगा, इसको किसका बिल देगा, सी जी एस टी और एस जी एस टी का बिल देगा, क्योंकि उसका प्लेस ऑफ सप्लाई ओके यहाँ मुंबई माना जाएगा। अब भाई साहब अगर ये मुंबई सी जी एस टी और एस जी एस टी का बिल लेके आएगा, कहाँ लेके आएगा, केरला में, तो केरला में जब बिल लेके आएगा तो महाराष्ट्र के सी जी एस टी और एस जी एस टी का क्रेडिट इधर मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। इवन दो इनवर्ड सप्लाई है, बड़ा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, अगर इवन दो इनवर्ड सप्लाई है लेकिन नो I T C, उसके I T C उसको नहीं मिलेंगे, बोलो स्वाहा। ओके सो now next अगर हम यहाँ पे देखें तो company avail the service of arbitral tribunal in Kochi Kerala, okay to settle the business dispute paid और सेवन लाख। आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल की सर्विस लिए आर सी एम लगेगा, आर सी एम लगेगा तो इसके I T C मिल जाएंगे। और ये केरला का ये भाई साहब तो सी जी एस टी एस जी एस टी और ऊपर वाला कहाँ से, वो भी डायरेक्टर कोची केरला, तो वो भी सी जी एस टी एस जी एस टी का I T C मिल जाएगा। और कुछ बोला है क्या? बोला है उन्होंने, अभी तक रुके नहीं है। देखो उनकी कितनी यहाँ पे ताकत है, तो हमारी उससे ज्यादा ताकत है। ओके देखो, salary of fifteen thousand was paid to the employee on the payroll. Salary है छोड़ दो भाई साहब, इसके ऊपर ओके ना इनवर्ड सप्लाई ना जी एस टी लगता है, ओके सवाल ही नहीं। A company purchased a new machinery from a dealer based in Cochin, Kerala, twelve lakhs rupees. Depreciation was claimed under the Income Tax Act nineteen sixty-one, the same including all applicable taxes. दो खींच के नालायक तूने अब depreciation अगर okay टोटल पे on the all applicable taxes total पे डेप्रिसिएशन क्लेम किया तो गया ना तेरा, ओके I T C गया ना, नो I T C, I T C नहीं मिलेगा, क्योंकि सेक्शन सिक्सटीन थ्री अगर आप देखते हो वो ये कहता है कि अगर आपने टोटल वैल्यू पे डिप्रिसिएशन क्लेम कर लिया तो आईटीसी नहीं मिलेगा। ओके, तो कोई आईटीसी मिलने वाला नहीं है। अब आगे क्या बोलते हैं, अभी है क्या और, हाँ और है। In the month of May, okay, Dhairya Limited sent a team of twenty-five employees to San Francisco for receiving training in emerging information technology. Training के लिए भेजा अपने ही आईएनसी के पास, ठीक है। The training was given by okay Dhairya I N C U S A at its official located in San Francisco. The expenses related to same training were paid by Dhairya Limited to Dhairya Dhairya I N C. चलो अमाउंट पे कर दिया, पे कर दिया तो फॉर कंसिडरेशन है, नो प्रॉब्लम। ओके, पे कर दिया तो कंसिडरेशन है, और कंसिडरेशन पे इंपोर्ट सर्विस होगा तो सेक्शन सेवन वन बी में ही, क्योंकि सर्विस इंपोर्ट होगी तो देखते हैं अब इंपोर्ट है कि नहीं है वो भी देखेंगे, देखते हैं आपके आईजीएसटी के कितने कॉन्सेप्ट कनेक्ट होते हैं, इसका प्लेस ऑफ सप्लाई भी फिक्स करेंगे। ओके, तो वहां से ट्रेनिंग सर्विस ली गई। ओके, अगर ट्रेनिंग सर्विस ली गई तो देखते हैं इसका प्लेस ऑफ सप्लाई कैसे फिक्स करोगे। Okay, further Dhoom event limited and event management company. Okay, अब थोड़ा यहाँ पे हमने सर्विस ली ट्रेनिंग की, और जिसमें एक पार्टी इंडिया के बाहर है और एक पार्टी इंडिया में है। अब ट्रेनिंग की सर्विस में बहुत ही देखो कितना कितना डीप में जाके पूछा है। अब अब इसका पहले तो इंपोर्ट सर्विस है या नहीं है। भाई साहब इंपोर्ट सर्विस कुछ भी मत कर देना, बाहर से सर्विस ली इंपोर्ट सर्विस ना मुन्ना ना। ओके, आपने इंपोर्ट सर्विस है कि नहीं है ये इंपोर्ट सर्विस के डेफिनेशन पे जाके देखना है। ओके, अब ये इंपोर्ट सर्विस की डेफिनेशन क्या है? A service which is imported. दो खींच के दूंगा, सर्विस which is imported. भाई आईजीएसटी एक्ट में इंपोर्ट सर्विस डिफाइन किया हुआ है। क्या डिफाइन किया हुआ है आईजीएसटी एक्ट में इंपोर्ट सर्विस? आईजीएसटी एक्ट में इंपोर्ट सर्विस के बारे में यह कहा गया है कि लोकेशन ऑफ सप्लायर बाहर होना चाहिए। हाँ ओके, जिसने ट्रेनिंग सर्विस दी क्यों ना हमारी ही सब्सिडरी हो पर बाहर है। रिसिपिएंट इंडिया का होना चाहिए। हाँ, तो location of supplier outside India, location of recipient India में होना चाहिए। हाँ भाई, रिसिपिएंट इंडिया में, पर प्लेस ऑफ सप्लाई इंडिया में होना चाहिए भाई साहब, तो ही इंपोर्ट सर्विस माना जाएगा। और इंपोर्ट सर्विस माना जाएगा तो फिर इंपोर्ट सर्विस में रिवर्स चार्ज में जीएसटी आएगा अदर देन एनटीओआर। तो अब प्लेस ऑफ सप्लाई कैसे फिक्स करना? ओहो, तो इसमें प्लेस ऑफ सप्लाई भी है। हाँ, अब इसका प्लेस ऑफ सप्लाई फिक्स करोगे सेक्शन थर्टीन से। Section thirteen of I G S T act कहता है कि एक पार्टी इंडिया में है और एक पार्टी इंडिया के बाहर है, तो वो सिचुएशन में आपका प्लेस ऑफ सप्लाई कैसे फिक्स किया जाएगा? तो वो सेक्शन थर्टीन से फिक्स किया जाएगा। अब थर्टीन में कौन सा सेक्शन लगता है इसको? ओके भाई, ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग है तो कौन सा सेक्शन लगता है? ट्रेनिंग को कुछ दिया ही नहीं है ना, section thirteen two three four five six seven eight nine ten, okay कहीं पे दिया नहीं है भाई साहब। ओके, अगर दिमाग लड़ाओगे तो सेक्शन थर्टीन थ्री में कुछ दिखेगा, अगर नहीं होगा तो जाके ओपन करो, मैं बताता हूँ। थर्टीन थ्री में कहा गया कि आपके सर्विस का नेचर कुछ ऐसा है कि इंडिविजुअल फिजिकली अवेलेबल होना जरूरी है या गुड्स फिजिकली अवेलेबल होना जरूरी है। तो थर्टीन थ्री बी में इंडिविजुअल फिजिकली अवेलेबल होना जरूरी है। ट्रेनिंग वहां वहां इंडिविजुअल को भेज कर दी गई। मतलब क्या हुआ, इंडिविजुअल फिजिकल अवेलेबल होना जरूरी है, तो वो केस में place of supply place of performance के बेस पे लिया जाएगा। ओपन करो section thirteen three B, place of okay individual वहां गए और इंडिविजुअल वहां जाकर उन्होंने ट्रेनिंग लिया, तो वो केस में place of supply place of performance माना जाएगा। और प्लेस ऑफ परफॉर्मेंस अगर माना गया तो वो केस में क्या होगा भाई साहब, तो वो केस में ओके परफॉर्मेंस कहाँ हुआ, यू एस ए में हुआ, तो प्लेस ऑफ सप्लाई हमारा इंडिया में फिक्स हुआ ही नहीं, हमारा place of supply U S A fix हुआ। ओहो, तो हमारा प्लेस ऑफ सप्लाई अगर यू एस ए फिक्स होता है तो ऐसे केस में वो इंपोर्ट सर्विस है ही नहीं। अगर इंपोर्ट सर्विस नहीं है तो उसके ऊपर कोई भी जी एस टी नहीं आएगा। और इस बट पेमेंट इंडिया से हुआ, no no G S T, no G S T. Okay, कि भाई वो इंपोर्ट सर्विस होना चाहिए था, इंपोर्ट सर्विस हुआ नहीं, कंसिडरेशन गया इसलिए जी एस टी लगा देंगे क्या, नहीं। ओके, तो ऐसे केस में सप्लाई ही नहीं है, जी एस टी नहीं आएगा। अच्छा सर इतना डीप में था, ओके डीप में नहीं, कॉन्सेप्चुअल बेस था। ओके, और भाई साहब कभी कभी रील से जाके थोड़ा लंबे वीडियो देख लिया करो, ओके छोटे छोटे शॉर्टकट वीडियो मत देखा करो, ऐसे कॉन्सेप्ट के लिए थोड़ा डीप वाले वीडियोस देख लिया करो, ओके रील वाले वीडियो मत देखा करो। <laughs> ठीक है, <laughs> चलिए तो नाउ उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम देखें, further Dhoom Event Limited and event management company located and registered at Karnataka. धूम मचा दो धूम, हाँ ठीक है, तो event management company located in register of Karnataka and organize a cultural event in the month of May for Dhairya Limited in Dubai. Dubai में कल्चरल इवेंट हुआ और धैर्य लिमिटेड इंडिया का बंदा है। ओके, तो company event management company Karnataka की, वो भी पार्टी इंडिया की है, लेने वाला भी इंडिया का है, पर इवेंट दुबई में है। Dhairya Limited paid sum of rupees ten lakhs to the Dhoom Event Limited for the same. Okay, दस लाख रुपए दिए। इसका हमें क्या लेना देना भाई साहब, हमें इसलिए लेना देना है कि इसके इंपैक्ट क्या है। सबसे पहले तो who is the supplier, धूम बचा दो धूम, ओके यानी धूम इवेंट लिमिटेड है। सर्विस लेने वाला कौन है, हमारा रजिस्टर्ड पर्सन जरिए, दोनों पार्टीज इंडिया में, दोनों पार्टीज इंडिया में है। ओके, तो इस पे जी एस टी आएगा क्या, तो जी एस टी आएगा तो कौन सा प्लेस ऑफ सप्लाई क्या है, तो भाई साहब इसका प्लेस ऑफ सप्लाई हम सेक्शन ट्वेल्व से फिक्स करेंगे क्योंकि दोनों पार्टीज इंडिया में, और सेक्शन ट्वेल्व में organisation of event, I repeat organisation of event का place of supply B to B होगा तो location of such registered person, B to C होगा तो यहां पे इवेंट जहां होगा और इवेंट इंडिया के बाहर हुआ तो लोकेशन ऑफ रिसिपिएंट। पर पहली बात तो हम बी टू बी में जाए या बी टू सी में जाए, तो ये भाई साहब हम बी टू बी में जाएंगे, क्यों, क्योंकि धैर्य लिमिटेड रजिस्टर्ड है, रजिस्टर्ड है तो बी टू बी लिमिटेड जाएगा, तो बी टू बी में जाएंगे तो location of such registered person, location of such registered person is Kerala, जहां इवेंट हुआ वो नहीं, या बी टू सी वाला, ओके बी टू सी में मत करना, आंसर गलत हो जाएगा क्योंकि आपके दिमाग में क्या है, इवेंट अगर बाहर होता है तो फिर ओके वो लोकेशन ऑफ रिसिपिएंट, तो वो कहाँ बी टू सी में है, पर जब ये बी टू बी है तो हमको देखना थोड़ी इवेंट यहाँ पे है या वहां पे, बी टू बी में location of such registered person, उसके बेस पर आंसर देना तो ही मार्क्स आएंगे अगर एम सी क्यू में कुछ इसके बारे में पूछा तो।
तो यहाँ पे place of supply okay Kerala माना जाएगा। वाह वाह भाई साहब वाह, ओके है ना केरला। ओके चलिए नोट्स देख लेते हैं, क्या दे दो भाई, बता दो नोट्स क्या है। Rate of C G S T S G S T nine percent each, ठीक है। All amounts given exclusive of tax, okay. Opening balance of I T C for the relevant tax period of the nil, okay. Assume that there is no other outward and inward transaction apart from aforesaid transaction in the month of April और मई। कोई इनवर्ड आउटवर्ड ट्रांजैक्शन नहीं है, okay, April in the month of April और मई, ठीक है, जाने दो। Based on the facts of above scenario given above, choose the most appropriate answer. Okay, <laughs> one to six. तो चलो appropriate answer देख लेते हैं क्या है। Okay, पहला, okay ये रहा आपके सामने हैंड टू हैंड टोक। देखो तो पहला क्या है। Okay भाई बहुत ही मजाक के मूड में हूं मैं, देख लेते हैं। Which of the following activities or transaction undertaken by Dhairya Limited do not amount to supply? Supply of steel sheet in a territorial water, वो तो है, सप्लाई है। ओके, अगर आप देखोगे तो मैंने ये पहले ही बोल दिया, स्टील शीट जो टेरिटोरियल वाटर में सप्लाई किया वो सप्लाई है और उसके ऊपर जीएसटी आएगा आएगा तो वो तो है भाई। ओके, तो ये तो सप्लाई है, तो ये मेरे पिक्चर में नहीं आएगा। उसके बाद में computer being use for business purpose given a free of cost to unrelated person, yes it's not a supply, not a supply मिल गया, not a supply क्योंकि आईटीसी नहीं लिया उसका। Okay, not a supply, reason थोड़ी देना है, रीजन भी देना तो हम रेडी है। ओके, हमने तो डिस्कस कर लिया है। उसके बाद में third, supply paper roll for printing question paper, ये भी ये, इसको कोई एग्जम्पशन नहीं है, ये सप्लाई है, सप्लाई है तो ये सप्लाई है। हाँ, recovery of bond amount for outgoing managing director, ये भी मिल गया, ये भी सप्लाई नहीं है। क्यों? क्योंकि ये liquidity damages supply for consideration नहीं है। तो कौन सा आंसर मिला आपको? आपको आंसर मिला two and four. Two and four मतलब ए इसका आंसर है। जाओ आंसर में देख लो, आंसर में देख लो, हम आखिरी में देखेंगे। ओके, आंसर में टैली हो रहा है कि नहीं हो रहा, मैंने भी अभी तक नहीं देखा है, तो पहले अभी देख लेंगे हम हम क्या आते हैं और फिर आंसर देखते बैठेंगे कि टैली हो रहा हो सकता है मेरी भी मिस्टेक हो जाए, मिस्टेक हो जाए तो ढूंढ के निकालेंगे कहाँ मिस्टेक हुई। चलिए पहला तो हो गया, पहला हो गया, मार्क्स मिल गए। दूसरा, which of the inward supplies received by Dhairya Limited in the month of April are taxable under reverse charge? भाई रिवर्स चार्ज में कौन से दो सप्लाई है? Service received from independent director, yes ये रिवर्स चार्ज में। Accommodation service from Hollywoods hotel Mumbai, नहीं ये रिवर्स चार्ज में नहीं है। ओके, उसके बाद में सर्विस फ्रॉम आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल, ये रिवर्स चार्ज में है। उसके बाद में new machinery purchase from dealer base in Cochin, नहीं वो रिवर्स चार्ज में नहीं है। सैलरी पेड टू एम्प्लॉय, वो रिवर्स चार्ज नहीं है। मतलब one and three, one and three किस में दिख रहा है? डी में दिख रहा है, तो इसका आंसर डी में आ जाएगा। अरे कितना सिंपल पूछा भाई, ओके इतना सिंपल पूछते हैं क्या? अभी तो उन्होंने जस्ट स्टार्ट किया, देखो आगे क्या है। Compute the total G S T payable on outward supplies before setting off the I T C for the month of April by Dhairya Limited. हाँ, तो अब इसके लिए रफ में आपको एक टेबल बनाना पड़ेगा। तो रफ में टेबल बनाने तो हम कौन कौन से, पहले ट्रांजेक्शन पे जीएसटी आएगा, ओके, और पहले ट्रांजेक्शन पे आईजीएसटी आएगा। उसके बाद में सेकंड ट्रांजेक्शन बॉन्ड वाले इस पर नहीं आएगा। तीसरा टेरिटोरियल वाटर में गया उस पर जीएसटी आएगा।
सिर्फ आपको आउटवर्ड टैक्स ऑफ धैर्य निकालना है, आउटवर्ड टैक्स ऑफ धैर्य निकालना है। उसके बाद में एडवांस ऑफ गुड्स पे नहीं आएगा, एडवांस ऑफ सर्विस पे आएगा, और ये कंप्यूटर वाले पे नहीं आएगा, ये तो your charge वाले हैं, सब इनवर्ड सप्लाई है। ओके, यहाँ पे जो दिए गए हैं और ये भी इनवर्ड सप्लाई है। तो अगर आप, मैंने हाँ एक बात आपको बता दूं, डिस्क्रिप्शन में resource material for R T P, okay resource material for R T P मैंने एक लिंक दी है, उसमें मैंने ओके इसके हिंट के साथ सॉल्व करके दिया है। ये जो अभी हमने क्वेश्चन देखा ना, ये वो क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन एम सी क्यू में मैंने हिंट के साथ सॉल्व करके दिया। तो तीसरा वाला मैंने हिंट दिया हुआ है, और ये पूरा टेबल बना के रीजन के साथ दिया हुआ है, ये टेबल बना के रीजन के साथ दिया है, तो आपको वो देखना होगा तो वो भी देख लेना हिंट के साथ। ओके, तो वैसे ये टेबल आपको तो फटाफट रफ में बनाना है, आपको इतना नहीं है, पर जब आप पढ़ोगे तो आपके पास लॉजिक होना जरूरी है भाई साहब। ओके, तो लॉजिक होना जरूरी है, तो supply paper roll ten one B लगेगा, I G S T place of supply, principal place of business मतलब कर्नाटका। ओके, तो यहाँ पे यहाँ पे ये इंटरस्टेट माना जाएगा और इंटरस्टेट पे जो भी अमाउंट होगी उसके ऊपर आई जी एस टी लगेगा। ओके, बॉन्ड वाले पे जी एस टी नहीं लगेगा। स्टील शीट जो है टेरिटोरियल वाटर में दी और वो सेम जहां तक है बेस लाइन केरला का हो रहा है, इसलिए सी जी एस टी और एस जी एस टी लगेगा। एडवांस ऑफ गुड्स पे नहीं आएगा except specified actionable claim. Okay, लेकिन सर्विस के एडवांस पे जी एस टी आ जाएगा, नाइन परसेंट आप जी एस टी लगा लोगे, तो इस तरह से आपका टोटल आउटपुट टैक्स पेएबल आ जाएगा। उन्होंने सिर्फ आउटवर्ड सप्लाई पूछा, उन्होंने आर सी एम का पेमेंट नहीं पूछा, तो वो हमारा कवर हो गया। देखो भाई साहब ये कितने अच्छे से कवर हो गया हमारा। ओके, ये भी, ये तो आप फटाफट निकाल लोगे, पर भाई मैंने लॉजिक के साथ आपको दे दिया है, हिंट भी दे दिया है। ओके, कितनी अच्छी बात है ना। ओके, अगर आपको अच्छा लगा होगा तो क्या देख रहे हो नालायक को, करो लाइक शेयर कमेंट्स दो, आपकी कमेंट्स बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में ये तो सेकंड हुआ, उसके बाद में थर्ड भी हो गया हमारा। ओके, तो थर्ड की क्या क्या आंसर आएगा? थर्ड का थर्ड का आंसर आया हमारा टू लाख सेवेंटी थाउजेंड, कहाँ गया ये हमें पूछा था, हाँ I G S T two lakh seventy thousand, C G S T ninety eight thousand one hundred, ninety eight thousand one hundred, मतलब ये वाला आंसर होगा, ये वाला आंसर होगा। ओके, ये वाला टू ठीक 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 ये मिल गया। ओके, तो चलो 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 ये मिल गया आंसर बी वाला। अगर आप देखोगे तो कैलकुलेट करोगे तो बी वाला आंसर आ जाएगा। अब फोर्थ वाला क्या पूछा, compute total I T C admissible to Dhairya limited for the month of April. अब I T C किसका मिलेगा भाई साहब? I T C जो उसने परचेस किया, परचेस क्या क्या किया, हाँ इन आर सी एम, आर सी एम में पे करेगा और इसका I T C मिलेगा। उसके बाद में <clears throat> सेकंड वाला होटल वाले का वहां का सी जी एस टी और एस जी एस टी का I T C नहीं मिलेगा। <clears throat> Arbitral tribunal R C M में मिलेगा, I T C मिलेगा, सैलरी का तो सवाल ही नहीं आता है। और कंपनी जो है, ये कंपनी में मशीनरी खरीदी पर डेप्रिसिएशन क्लेम किया तो इसका I T C नहीं मिलेगा। और ये इंपोर्ट सर्विस ही नहीं है तो question of I T C does not arise क्योंकि जी एस टी आया नहीं। और हाँ, इवेंट मैनेजमेंट कंपनी से सर्विस लिया तो इवेंट मैनेजमेंट सर्विस से कंपनी लिया तो उसके ऊपर I T C मिल जाएगा। ये भी सर्विस हमने इवेंट मैनेजमेंट कंपनी से लिया। तो अगर आप आंसर देखोगे तो आंसर में यहाँ पे मैंने हिंट दिया है आपको, यहाँ पे किसकी हिंट है, एक मिनट, अब हाँ आईटीसी क्या था, एकदम टेबल बना के फर्स्ट क्लास यहाँ पे दिया है। देखो आरसीएम इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का तो मिल जाएगा, उसके बाद में रूम चार्जेस वाला नहीं मिलेगा क्योंकि अदर स्टेट का रीजन भी दे दिया, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल का मिल जाएगा और सैलरी पेड का नहीं मिलेगा, मशीन परचेस का आपको आईटीसी नहीं मिलेगा, मशीन परचेस का आपको आईटीसी नहीं मिलेगा, ठीक है। एक just minute just minute just minute just minute just minute बेटा, सॉरी बेटा कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम मेरे स्क्रीन पे दिख रहे थे इसलिए मैं थोड़ा रुक गया था। चलिए वापस आते हैं। तो हमने क्या देखा कि हमें आईटीसी जो है, जिसका जिसका आईटीसी हमें मिल गया। अब एक आपका सवाल आ सकता है और वो सवाल क्या आ सकता है, बड़ा वैलिड सवाल है कि सर ये इवेंट मैनेजमेंट कंपनी और इवेंट मैनेजमेंट कंपनी का आईटीसी, ये दस लाख का आईटीसी हमने क्यों नहीं लिया? ओके, आप वो आईटीसी के टेबल में अगर देखा जाए तो हमने आरसीएम वाले ले लिए और जिसके नहीं मिलते उसके नहीं लिए, पर हमने जो है ये ओके जहाँ तक इवेंट मैनेजमेंट कंपनी सर्विस जो है वो भी ली थी, तो केरला उसका प्लेस ऑफ सप्लाई फिक्स हुआ तो उसका क्यों नहीं लिया हमने आईटीसी? तो भाई साहब हमने आईटीसी इसलिए नहीं लिया उसका आईजीएसटी का क्योंकि वो मई का है। ओ तो वो मई का है। तो सर क्या हुआ? अरे भाई हमें जो फिक्स करना है ना, हमें for the month of April का दिया है और वो मई का इनवॉइस दिया हुआ है, इसलिए अप्रैल में कहाँ से आईटीसी मिलेगा उसका? ओहो अब समझ में आया। ओके तो भाई साहब हमारा आंसर क्या मैच हुआ? हमारा आंसर यहाँ पे मैच हुआ कि आईटीसी क्या होगा, तो इसका आंसर आएगा क्या आया मेरे टेबल में? टेबल देखो देखो जल्दी जल्दी। तो यहाँ अगर हम टेबल देखते हैं आईटीसी का, तो आईटीसी के टेबल में ये दिख रहा है कि one lakh seven I G S T का आईटीसी नील रहेगा और सीजीएसटी और एसजीएसटी का one lakh seventeen thousand one lakh seventeen thousand. तो हमें यहाँ पे वन लाख सेवनटीन थाउजेंड और one lakh seventy thousand I T C मिलेगा। तो इसका आंसर अगर हम देखने जाए ओके किसका भाई साहब फोर, तो वन लाख सीजीएसटी यहाँ पे one lakh seventy thousand, S G S T one lakh and I G S T nil. Okay ये उसका आईटीसी रहेगा। हो हो गया ये बात। चलो फोर्थ भी हो गया। फिफ्थ क्या कहते हैं? Whether G S T is applicable on the event organized by Dhum Event Limited Karnataka for Dhairya Limited in Dubai and what is the place of supply in such case? Okay भाई साहब अब हमारा डिस्कशन हो गया ना कि हमने जो event organisation of event service ली, तो सेक्शन यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इवेंट यानी सेक्शन ट्वेल्व, हाँ सेक्शन ट्वेल्व सेवन के हिसाब से organisation event B to B transaction होगा, तो location of such register person, तो हमारा location of such register person Kerala है, तो केरला जो है यहाँ पे उसका प्लेस ऑफ सप्लाई माना जाएगा। ओके चलो सर ये तो समझ में आ गया कि उसका प्लेस ऑफ सप्लाई केरला माना गया। ओके ये भी हमारे अच्छे से समझ में आ गया। चलो उसके बाद में वो क्या कहते हैं देखो, How shall the amount paid toward training expenses of the employee of Dhairya Limited be treated in the G S T law? वो भी हमने देख लिया। ओके कि भाई ट्रेनिंग एक्सपेंसेस बाहर हुआ, अगर ट्रेनिंग एक्सपेंसेस बाहर हुआ और उसका प्लेस ऑफ सप्लाई भी बाहर हुआ तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। देखो no G S T is applicable on the transactions training uh, Was imported in San Francisco, a place outside India. दूसरा, G S T applicable on training expenses and is payable as I G S T by Dhairya Limited since a place of supply of training service in the case of registered person is location of, नहीं ये भी नहीं रहेगा। Dhairya I N C U S A is required to obtain registration as a casual taxable person, नहीं ये भी नहीं रहेगा। Dhairya I N C U S A is required to obtain registration as a online information data, ये भी नहीं रहेगा। ओके, तो आंसर क्या रहेगा भाई साहब? आंसर ए रहेगा। चलो आंसर चेक कर लेते हैं। ओके, आंसर चेक कर लेते हैं। तो पहले का आंसर क्या था? ओके, आंसर चेक कर लो फटाफट। आपका आंसर जो मैंने दिया वही होगा। पहले का आंसर ए था, दूसरे का आंसर यहाँ पे क्या था, तो दूसरे का आंसर डी था, तीसरे का बी था। देख लो फटाफट आंसर, तीसरे का बी था, उसके बाद में यहाँ पे बी और उसमें बाद में यहाँ पे। ओके, चलो मैं भी देख लेता हूँ। अब अब उधर आंसर में जाएंगे तो आंसर में जाने के लिए आप, मैं पहले लिख लेता हूँ आंसर क्या क्या है। ओके, तो आंसर है यहाँ पे वन का वन का ए, वन का ए। ओके, उसके बाद में टू का टू का डी, टू का डी आप देख लो तब तक, थ्री का थ्री का बी, थ्री का बी, उसके बाद में फोर का बी एंड फाइव फाइव का यहाँ पे बी और सिक्स का सिक्स का ए। ओके, तो देखो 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 बी वाले बहुत आ गए इसमें यार, बी वाले इतने सारे आने थे। ओके, इतने सारे आ गए। चलो आंसर देख लेते हैं नीचे। तो अगर आप आंसर नीचे देखोगे देखोगे आ जाओ नीचे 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 नीचे। ओके, तो यहाँ पे वन का ए राइट है, ओके टू का डी राइट है, थ्री का बी राइट है, फोर का बी राइट है, फाइव का बी राइट है और सिक्स का ए राइट है। Six out of six marks आपको मिल जाएंगे। चलिए, अब ये जो था हमने पहला केस सिनारियो देखा, तो इस तरह से सिनारियो वन केस स्टडी जो है हमारी कंप्लीट हुई यहाँ पे। ओके, सिनारियो वन कंप्लीट हुई। अब हमारा केस सिनारियो टू चालू करते हैं। चलिए, तो अब आ जाओ आप केस सिनारियो टू में। Alpha Cargo Private Limited, a company registered under G S T in the state of Rajasthan. ओहो, in the state of Rajasthan, Alpha Cargo Rajasthan में रजिस्टर्ड है, is engaged in supplying service of transportation of goods. Transportation of goods की सर्विस देता है। G T A, transportation of goods by road. रुक जाओ, ये बाय रोड थोड़ी बोला है, जस्ट बोला ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स। तो भाई हर बाय रोड थोड़ी होता है। चलो, just transportation of goods. In addition to its head office registered in Rajasthan, head office Rajasthan में, the company has also obtained registration in other state where it is operating as a supplier of goods, transportation of service. During the month of January, January period याद रखना, January, following transactions were undertaken. Revenue from service of transportation of goods provided to registered person, यानी B to B transaction का transportation of goods service है, seventy lakhs rupees का revenue दिया हुआ है। Revenue for supply of goods transportation service provided to Dhup Garments registered in Rajasthan for transport of goods to Japan is eighteen lakhs ten thousand.
भाई सर्विस दिया धूप गारमेंट्स को जो राजस्थान का है, पर डिलीवरी है जापान में। देखते हैं क्या होगा। चलिए, तो सबसे पहले तो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स है, रजिस्टर्ड पर्सन को दिया, बी टू बी ट्रांजेक्शन है। आ, आगे देखते हैं, बाय रोड अगर बोलते हैं तो फिर ये भी देखेंगे कि वो फॉरवर्ड चार्ज या रिवर्स चार्ज के बारे में कुछ लिखा है क्या, ओके वो भी बात करेंगे। पर आ, अगर हम आगे पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, मैं अगर आप पूरा ओवरलुक कर लोगे और आगे पढ़ लोगे तो उन्होंने खुद ही दिया है कि ये जो सर्विस है, company G T A has opted for payment of G S T on transport on forward charge basis, यानी अगर वो बाय रोड भी होगा तो भी फॉरवर्ड चार्ज देने के लिए रेडी है, और बाय अदर ट्रांसपोर्टेशन होगा ओके तो भी ये G T A goods transport agency है और गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी है, तो ऐसे सिचुएशन में वो फॉरवर्ड चार्ज ही लेना चाहती है और ट्वेल्व परसेंट का ऑप्शन ही लेना चाहती है। इसलिए फिर सवाल ही नहीं है, पहले सवाल ही नहीं है, मतलब पहले ट्रांजेक्शन पे जी एस टी आएगा, दूसरे ट्रांजेक्शन पे सवाल जी एस टी तो आएगा नो डाउट, क्योंकि इंडियन पर्सन को दिया है। लेकिन आपको याद होगा तो सेक्शन ओके I G S T act में सेक्शन ओके यहाँ पे transportation of goods section twelve eight था। ओके तो सेक्शन ट्वेल्व एट कहता था कि अगर आपका ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स होगा तो जहां से आपने गुड्स हैंड ओवर किया वो बी टू बी होगा तो location of such registered person, और बी टू सी होगा तो जहां से गुड्स हैंडेड ओवर किया। और उसको एक एक्सेप्शन था पहले, क्या था कि अगर डेस्टिनेशन आउटसाइड इंडिया होगा तो आपका place of supply outside India माना जाएगा, पर वो एक्सेप्शन निकाल दिया गया, वो प्रोविजो ओमिट कर दी by finance act twenty twenty three ने। अब वो प्रोविजो अगर ओमिट कर दी by finance act twenty twenty three ने, मतलब आपको अब even though destination outside India होगा तो भी भी आपका प्लेस ऑफ सप्लाई अब यहाँ पे सेक्शन ट्वेल्व एट से रजिस्टर्ड पर्सन को दिया तो location of such registered person, तो हमारा रजिस्टर्ड पर्सन धूप गारमेंट राजस्थान का है तो राजस्थान का माना जाएगा। अगर वो अमेंडमेंट नहीं होती, पुरानी चीजें होती, तो वो सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो आपका प्लेस ऑफ सप्लाई, ध्यान सुनिएगा, आपका प्लेस ऑफ सप्लाई जो है ओके जापान माना जाता था क्योंकि वो प्रोविजो थी पहले, पर अब वो प्रोविजो ओमिट कर दी गई और आपका place of supply location of such registered person क्योंकि बी टू बी है तो वो माना जाएगा, तो राजस्थान माना जाएगा। तो आप भी राजस्थान के ओके जहां तक है ये भी राजस्थान का, ये भी राजस्थान का, ओके दोनों राजस्थान के, ओके क्या अब तेरा क्या होगा रे साहबा, मतलब इसके ऊपर सी जी एस टी S G S T या जी एस टी आएगा। उसके बाद में company paid rent to local municipal authority of respective state for its offices located in different state as mention below. तो अलग अलग ऑफिसर्स, अलग अलग उनके ऑफिसेस अलग अलग स्टेट्स में है और अलग अलग स्टेट में उन्होंने रेंटिंग सर्विस ली और वो म्युनिसिपल अथॉरिटी से रेंटिंग सर्विस ली, रेंटिंग सर्विस ली और रेंटिंग म्युनिसिपल अथॉरिटी से सर्विस ली। भाई लोकल अथॉरिटी अगर रेंटिंग सर्विस देती है और ये रेंटिंग सर्विस लोकल अथॉरिटी किसको देती है, रजिस्टर्ड पर्सन को देती है, हमारा बंदा तो रजिस्टर्ड है, ओके तो ऐसे केस में रिवर्स चार्ज लगता है। सही बोले आप, गवर्नमेंट या local authority renting service registered person को देती है तो रिवर्स चार्ज लगेगा, तो इसके ऊपर रिवर्स चार्ज लगेगा और रिवर्स चार्ज में कंपनी लायबल होगी क्योंकि कंपनी ने रेंट लिया नहीं, कंपनी ने रेंट पे किया और पे इनवर्ड सप्लाई है कंपनी का, कंपनी का इनवर्ड सप्लाई है तो रिवर्स चार्ज में लायबिलिटी आ जाएगी।
Invoice was issued by local authority in the states to the offices of company located in respective state. Respective state में invoices दिए। उसके बाद में there are five independent directors, okay, of the company, all based in Rajasthan, and sitting fees paid to each such each such director during the month twenty-five thousand. Her director को sitting fees दी, ओ तेरी sitting fees director को दी from the head office of the company, her director को दिया था ऐसे केस में ओके रिवर्स चार्ज आ जाएगा, ओके, और ये आरसीएम में आ जाएगा भाई साहब, sitting fees the in the capacity of the director. Out of this director, Mister X, a chartered accountant and independent director of the company, also a partner of A B C L L P, a chartered accountant firm in Delhi. A B C L L P provided professional service of the company during the month. The L L P has issued an invoice of one lakh fifty thousand on head office in the month of January. Professional service है, normal service है, रिवर्स चार्ज में आएगी नहीं, रिवर्स चार्ज में आएगी नहीं। उसने नॉर्मल उसने नॉर्मल इनवॉइस दिया, इवन दो एक डायरेक्टर उसका पार्टनर होगा, इवन दो एक डायरेक्टर उसका पार्टनर होगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई रिवर्स चार्ज यहाँ आने वाला नहीं है, क्योंकि हम पर बिल जो आया वो A B C L L P का आया। अगर A B C L L P का बिल आता है तो रिवर्स चार्ज नहीं आएगा, और रिवर्स चार्ज नहीं आएगा तो वो सिचुएशन में दोस्तों क्या होगा, तो वो सिचुएशन में जहां तक देखा जाए यहां पे ओके फॉरवर्ड चार्ज में बिल आएगा, कोई रिवर्स चार्ज की लायबिलिटी नहीं आएगी। Another independent director Mister Z, on account of his long-term relationship with Alpha Cargo Private Limited, has provided personal guarantee of one crore to Dhandan Bank for loan taken by the company. अब एक इस बार का अमेंडमेंट था और वो अमेंडमेंट जरूर देखिएगा। एक सर्कुलर आया, ओके, पहले तो section twenty sorry value of supply में रूल ट्वेंटी एट टू आया, और वैल्यू ऑफ सप्लाई में जो हम आगे डिस्कस करेंगे, मैं आगे एक सब सब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसमें डिस्कस करूंगा, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस नीचे आएगा उसमें डिस्कस करूंगा। उसमें रूल ट्वेंटी एट टू में अगर कंपनी ने कॉर्पोरेट गारंटी दिया, अमेंडमेंट में मैंने लिया था, ओके, और मैंने ये रिवीजन में भी बहुत अच्छे से कवर किया। आपने अगर वैल्यू ऑफ सप्लाई रिवीजन देखा होगा mission Sambhav, okay, chapter wise G S T chart revision, तो उसमें भी मैंने बहुत अच्छे से कवर किया। और दोस्तों इसमें क्या हुआ कि इसमें एक क्लैरिफिकेशन आया कि कॉर्पोरेट गारंटी होगी तो आपकी वैल्यू वन परसेंट और actual consideration whichever is higher वो माना जाएगा, जितनी गारंटी होगी उसका वन परसेंट आपका माना जाएगा। ये अमेंडमेंट फाइनेंस एक्ट ट्वेंटी twenty three से आई। ओके, अब मैं आपको ये आप बताना चाहूंगा कि उसमें क्लैरिफिकेशन आया कि डायरेक्टर अगर डायरेक्टर अगर कंपनी को गारंटी देता है तो आरबीआई मैंडेट के हिसाब से <coughs> उसकी वैल्यू जीरो होगी, इसलिए इसके ऊपर कोई जीएसटी नहीं आएगा, कोई इसका वैल्यू नहीं होगा, नो जीएसटी। ठीक है, इन्होंने यहां तक तो बोला इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें एक एडजस्टमेंट और आ सकती है एग्जाम में कि एक अभी भी नया क्लैरिफिकेशन आया कि अगर कोई सी डायरेक्टर ने अपने पर्सनल कैपेसिटी में, इन डायरेक्टर्स कैपेसिटी नहीं, अपने पर्सनल कैपेसिटी में like renting of immovable property service अगर कंपनी को दी होगी तो उसके ऊपर रिवर्स चार्ज नहीं, क्या लगेगा, उसके ऊपर फॉरवर्ड चार्ज लगेगा। तो अब उसको पर्सनल कैपेसिटी में दिया होगा तो फॉरवर्ड चार्ज लगेगा, ये क्लियर क्लैरिफिकेशन है, तो वो भी एडजस्टमेंट आ सकती है और उसमें ये लिखना कि रिवर्स चार्ज नहीं फॉरवर्ड चार्ज लगेगा। उसके बाद में नेक्स्ट वो क्या कहते हैं, company obtained service of Mister Y base in Rajasthan, Y का सर्विस लिया, बेस इन राजस्थान है, who is providing agency service for payment of annual road tax payable to the government for the vehicle owned and operated by company. Mister Y issued an invoice amounting ten lakhs. बाप रे, दस लाख का इनवॉइस दे दिया बंदे ने।
to on the head office. Such amount includes nine lakh fifty thousand as amount of road tax paid on actual basis and indicated separately invoice of fifty thousand as a fees of Mister Y said service. अब देखिए ध्यान से सुनिएगा, अगर आपको यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट याद होगा वैल्यू ऑफ सप्लाई में, तो रूल थर्टी थ्री कहता है प्योर एजेंट, मतलब आप अगर आपको कोई सर्विस दे रहा है और उसने कुछ एक्सपेंसेस किए एज अ प्योर एजेंट, उसने टैक्सेस दिए एज अ प्योर एजेंट, तो प्योर एजेंट डिडक्टिबल है, तो उसने टैक्सेस दिए नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड के, तो वो डिडक्टिबल है, मतलब जीएसटी कितने पे आएगा, तो जीएसटी से फिफ्टी थाउजेंड पे आएगा। ओके, फिफ्टी थाउजेंड पे जीएसटी आएगा, मतलब उसको पेबल कितना होगा, तो टेन टेन लाख का बिल है प्लस उसके ऊपर ओके फिफ्टी थाउजेंड जीएसटी से फिफ्टी थाउजेंड का ही अमाउंट पेबल रहेगा। ओके, बाकी nine lakh fifty thousand as a pure agent deductible हो जाएंगे। Company also paid amount of five lakhs for an event related to goods uh, transport industry in the state of Rajasthan as a sponsorship amount. Oh ho, company also paid an amount of five lakhs to the event related. एक G T G T A का कोई इवेंट होगा और उसके लिए स्पॉन्सरशिप दी पचास पांच लाख रुपए। अब स्पॉन्सरशिप दी तो एकदम रिवर्स चार्ज वाला मेरे दिमाग में आ गया। Okay, service provided by any person to body corporate और partnership firm in a taxable territory. क्या हमारी बॉडी कॉर्पोरेट है? हाँ सो भाई, ओके बॉडी कॉर्पोरेट है हमारी, ओके प्राइवेट लिमिटेड है। ओके, तो ऐसे केस में इसके ऊपर आरसीएम आ जाएगा फाइव लैक्स पे, ये तो आरसीएम में चले जाएगा। A company registered as a G T A has opted to payment G S T goods transport forward charge. ठीक है। In the month of February Rajasthan office of the company has following balances available in electronic cash ledger. February में ओके उसके बैलेंसेस अवेलेबल उन्होंने बताया। Okay, during the month of January transactions दिए हैं। In the month of February, Rajasthan office of the company has the following balances available in electronic cash ledger. Tax वगैरह interest वो दिया हुआ है, ठीक है। All the amount given in the scenario as exclusive of G S T unless otherwise provided. Opening balance of input tax credit of Alpha Cargo Private Limited for the relevant tax period is nil. ठीक है, opening balance nil है। G S T is payable on all inward and outward transaction in the aforesaid case scenario at the following rate nine nine eighteen. ठीक है, based on the facts nine nine eighteen rate दिया सर, एटीन कैसे आया, जीटीए था, ट्वेल्व परसेंट देना चाहिए था। पहले उन्होंने आरटीपी में कह दिया रेट जो दिए गए वो एजम्पशन बेसिस पे दिया है, तो आप ज़्यादा दिमाग मत लड़ाओ, पहले ही वर्ड में पहले ही पेज पे उन्होंने क्लियर कर दिया है। Based on the facts of case scenario given above, choose the most appropriate answer. चलिए अब आ जाओ यहाँ पे, total amount of G S T payable before setting of I T C by company including G S T payable under reverse charge for the month of okay January for all location को total amount of G S T payable, इसमें आईटीसी का एडजस्टमेंट मत करना और आरसीएम में भी कुछ देना होगा तो वो भी ओके आप बता दो टोटल कितना होगा। तो चलिए एक बार रिव्यू कर लेते हैं। Total amount of G S T payable पहले जीएसटी पहले ट्रांजैक्शन पे देना पड़ेगा, ओके, और वो total amount of G S T payable पूछा है तो उन्होंने हमको अब थोड़ा बाइफर्केशन करना मुश्किल है इसमें। टोटल अमाउंट उन्होंने पूछा है तो टोटल जीएसटी, क्योंकि पहला ट्रांजैक्शन बी टू बी है या बी टू सी है वो नहीं पता, और उसमें ऑप्शन उन्होंने तीन इसमें दिए ही नहीं है। टोटल पे बताना है आपको, ऑप्शन टोटल पे बनाना है।
<coughs> तो ऐसे केस में ऊपर आ जाओ और ऊपर के इसमें अगर आप देखते हो तो आ, पहले इस पे जीएसटी आ जाएगा, दूसरे इस पे भी जीएसटी आएगा। क्या आएगा वो बाइफरकेट करके नहीं बताना है, टोटल बताना है। तीसरा तो बेटा आरसीएम वाला, तो आरसीएम वाला भी बताना है। उसके बाद में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर सीटिंग फीस भी बताना है। एक्स तो एक्स पे तो ना, क्योंकि सामने वाले का बिल आया ना आरसीएम लगेगा ना फॉरवर्ड लगेगा। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर से कॉर्पोरेट गारंटी इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। ओके, और उसके बाद में वाई से हमने जो सर्विस लिया, ओके, तो वो भी कोई आरसीएम नहीं है, फॉरवर्ड चार्ज नहीं, वो तो बिल में जीएसटी लगा के देगा हमको, तो वो भी हम हम हमारे कैलकुलेशन में ही लेंगे। हाँ, स्पॉन्सरशिप वाला आरसीएम में आ जाएगा। ओके, तो चलिए, मैंने अगर आप नीचे डिस्क्रिप्शन देखोगे तो मैंने उसमें रिसोर्स मटेरियल ऑफ आरटीपी दिया हुआ है, और रिसोर्स मटेरियल ऑफ आरटीपी में मैंने चौबीस का ये जो एमसीक्यू का सॉल्व करके, स्पेशली एमसीक्यू का, बाकी का तो आंसर आपको इसमें मिल जाएगा, तो एमसीक्यू का सॉल्व करके दिया है। तो पहले का आंसर क्या आएगा? पहले का आंसर सेवेंटी लैक्स पे एटीन परसेंट, जापान को दिया तो जापान वाले पे भी जीएसटी आ जाएगा, तो उसका आ जाएगा three lakh twenty five thousand eight hundred, क्योंकि प्लेस ऑफ सप्लाई इंडिया में फिक्स हुआ, ये तो फॉरवर्ड चार्ज। फिर आरसीएम वाला कितना आएगा, तो आरसीएम म्यूनिसिपल अथॉरिटीज पे रेंट पे लिया तो सब पे अट्ठाईस परसेंट आएगा, सॉरी सबसे अठारह परसेंट आएगा रिवर्स चार्ज में। सिटिंग फीस twenty five thousand each बोला है, तो इंटू फाइव, पांच डायरेक्टर थे, into eighteen percent. Sponsorship service पर आरसीएम आएगा, बाकी के फीस पे तो हमने देख लिया नहीं आएगा। तो आपका आंसर ओके कितना, seventeen lakh thirty two thousand five hundred, reason के साथ मैंने दिया हुआ है। तो ऐसे सिचुएशन में दोस्तों यहाँ पे ओके आपका आंसर क्या आया, हाँ तो अगर हम आरटीपी में देखें तो आपका आंसर जो आना चाहिए वो आना चाहिए आपका आंसर सिनारियो टू है ना हमारा, हाँ तो पहले का आंसर जो आना चाहिए आपका seventy two lakh thirty two thousand five hundred, तो आपका आंसर आएगा seventeen lakh thirty two thousand five hundred. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एट में आइए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है, in February after paying all all its dues for the month, Rajasthan office want to transfer certain amounts using form G S T P M T zero nine from its electronic cash ledger to electronic cash ledger of Orissa office. Rajasthan से ओडिशा ऑफिस वो शिफ्ट करना चाहते हैं। It want to transfer from tax minor head under I G S T major head amounting to twelve thousand tax under C G S T and twelve thousand tax under S G S T. मतलब वो I G S T का जो बैलेंस है, टैक्स का टैक्स का जो I G S T का बैलेंस है वो यहाँ पे C G S T में और वो यहाँ पे S G S T में शिफ्ट करना चाहते हैं, ठीक है, ओडिशा में। और from interest minor head under major head of C G S T three thousand to interest I G S T head three thousand.
I G S T head में थ्री थाउजेंड और एस जी एस टी का इंटरेस्ट I G S T के हेड में शिफ्ट करना चाहते हैं। The balance under all the heads in electronic cash ledger of Orissa office is nil at that time. Orissa में बैलेंस नील है। The balance of tax under I G S T, C G S T और S G S T head of electronic cash ledger of Orissa office and the interest under I G S T, C G S T और S G S T head of electronic cash ledger of Rajasthan office will be. अब वो यहाँ पे पूछ रहे हैं कि balance in tax head of Orissa, Orissa का टैक्स हेड का बैलेंस कितना रहेगा और इंटरेस्ट का राजस्थान का बैलेंस कितना रहेगा। तो चलिए मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। P M T zero nine से पीएमटी जीरो नाइन से आप कैश लेजर के, I repeat, cash ledger के बैलेंसेस आप शिफ्ट कर सकते हो और पीएमटी जीरो नाइन से कैश लेजर के बैलेंस आप minor head to major head shift कर सकते हो। इसमें दो पार्ट बड़े इंपॉर्टेंट है और ये कौन से दो पार्ट्स है यहां समझ लीजिएगा। अगर आपकी एक ही एंटिटी है और एक ही रजिस्ट्रेशन है और उसमें आपको कैश, आपका जो कैश लेजर है और वो कैश लेजर में आपको शिफ्ट करना है, तो वो कैश लेजर में आप कोई भी बैलेंस शिफ्ट कर सकते हो सेम एंटिटी में, सेम रजिस्ट्रेशन में। आप सी जी एस टी का एस जी एस टी में, एस जी एस टी का सी जी एस टी में या आई जी एस टी का एस जी एस टी सी जी एस टी में, ऐसा कोई भी बैलेंस आप शिफ्ट कर सकते हो। इंटरेस्ट का टैक्स में, टैक्स का इंटरेस्ट में, यानी any minor head to any major head आप शिफ्ट कर सकते हो। लेकिन डी डी पी के केस में ध्यान से सुनिएगा, <coughs> डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन के केस में होगा तो ये सिचुएशन में, यहाँ ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये ये सिचुएशन में आप एस जी एस टी का या यू टी जी एस टी का बैलेंस शिफ्ट नहीं कर सकते। आप जो सिर्फ बैलेंस शिफ्ट कर सकते हो वो सिर्फ यहाँ पे सुनिए, आप जो बैलेंस शिफ्ट कर सकते हो वो सी जी एस टी और आई जी एस टी का ही बैलेंस शिफ्ट कर सकते हो, एस जी एस टी और यू टी जी एस टी के बैलेंसेस आप शिफ्ट नहीं कर सकते हो। ये डी डी पी के केस में यहाँ पे ओके आपको समझना है। तो मैं एक बात बताना चाहूँगा, अगर आपने मेरा रेगुलर क्लास किया हो या आपने मेरा एग्जाम ओरिएंटेड क्लास किया हो, तो हमने रेगुलर क्लास में ये जो इंटरप्रिटेशन था, सेम इंटरप्रिटेशन हमने इसके लिए भी लिया था कि डी डी पी में, डी डी पी के केस में कोई भी माइनर हेड और मेजर हेड में शिफ्ट हो सकता है। लेकिन अभी आई सी ए आई के न्यू मटेरियल में ये इंटरप्रिटेशन लिया है और फिर मैंने भी इसको थोड़ा और एस जी एस टी एक्ट पढ़ के इंटरप्रेट किया है। तो बेटा मैंने जो रेगुलर क्लास में और इंटरप्रिटेशन लिया उसको हमें अपडेट करना पड़ेगा और ये अपडेशन मैं सबके लिए कह रहा हूँ कि ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि डी डी पी के केस में, डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन के केस में आप जो है एस जी एस टी और यूटी यू टी जी एस टी के बैलेंस से शिफ्ट नहीं कर सकते, आप सिर्फ आई जी एस टी और सी जी एस टी के बैलेंस से शिफ्ट कर सकते हैं। तो इसका अगर मैं सॉल्यूशन बनाऊं, ओके, मैंने इसका सॉल्यूशन बनाया हुआ है।
इसका अगर मैं सॉल्यूशन बनाऊं तो आप जो है ओके, आपको टैक्स यहाँ पे अगर शिफ्ट करना है तो आईजीएसटी का आप ट्वेल्व थाउजेंड का ही बैलेंस शिफ्ट कर सकते हो राजस्थान ऑफिस से आप उड़ीसा ऑफिस में, और वो सीजीएसटी में शिफ्ट हो सकता है, यानी आईजीएसटी का सीजीएसटी में शिफ्ट हो सकता है। लेकिन जैसे उन्होंने प्रॉब्लम में पूछा है, क्या प्रॉब्लम में पूछा है उन्होंने? उन्होंने ये पूछा है कि भाई वो एसजीएसटी का भी शिफ्ट करना चाहता है तो एसजीएसटी का शिफ्ट नहीं हो सकता, एसजीएसटी का शिफ्ट नहीं हो सकता, यूटीजीएसटी का शिफ्ट नहीं हो सकता, टैक्स का सिर्फ आईजीएसटी का ही इसमें शिफ्ट किया जाएगा। इसलिए आप उड़ीसा के इसमें आईजीएसटी का और वो आईजीएसटी का बैलेंस आप सिर्फ एसजीएसटी में शिफ्ट कर सकते हो, तो वो एसजीएसटी में शिफ्ट होगा, ओके, आईजीएसटी का बैलेंस। और अगर हम इंटरेस्ट की बात करें तो यहाँ पे राजस्थान का जो सीजीएसटी का इंटरेस्ट है वो इधर आईजीएसटी में शिफ्ट हो सकता है, लेकिन एसजीएसटी का शिफ्ट नहीं होगा। In short okay, SGST का टैक्स और एसजीएसटी के इंटरेस्ट ओके यहाँ पे इधर शिफ्ट नहीं होंगे और आईजीएसटी के बैलेंसेस एसजीएसटी में शिफ्ट नहीं होंगे, specially in case of D D P, specially in case of D D P. So that अगर आप आंसर देखो तो इसका आंसर कुछ ऐसा आता है। अगर हम इसका आंसर देखें कि भाई उड़ीसा में टैक्स का सिचुएशन क्या रहेगा, तो nil, okay, nil twelve thousand and nil, okay, nil twelve thousand and nil. और यहाँ पे राजस्थान में इंटरेस्ट का सिचुएशन कैसा रहेगा, तो two thousand nil and three thousand, यानी टू थाउजेंड आईजीएसटी के, सीजीएसटी का नील और एसजीएसटी का थ्री थाउजेंड और आईजीएसटी का टू थाउजेंड। तो अगर हम इसका आंसर मैच करें तो ये आंसर आता है बेटा यहाँ पे ए वाला आंसर, ए वाला जो है यहाँ अगर हम देखें तो पहले अगर आईजीएसटी सीजी और एसजीएसटी तो नील ट्वेल्व थाउजेंड नील और टू थाउजेंड नील और थ्री थाउजेंड, इस रेशियो में आपका आंसर आएगा और आंसर यहाँ पे ए आएगा। तो यहाँ सभी स्टूडेंट्स ने केयरफुली समझना है कि आपको जो है डीडीपी के केस में, वेरी केयरफुल, डीडीपी के केस में ओके आईजीएसटी के बैलेंसेस एसजीएसटी में शिफ्ट नहीं होंगे, यूटीजीएसटी में शिफ्ट नहीं होंगे, या एसजीएसटी के बैलेंसेस यहाँ पे आईजीएसटी में शिफ्ट नहीं होंगे। सिर्फ जो शिफ्टिंग होगा वो आईजीएसटी और सीजीएसटी में होगा। लॉजिकली ये सही है, लॉजिकली इसलिए सही है क्योंकि समझ लो अदर स्टेट में है तो इस स्टेट का एसजीएसटी में डाला हुआ पैसा अदर स्टेट के एसजीएसटी में नहीं जा सकता, इसलिए एसजीएसटी के बैलेंसेस शिफ्ट नहीं हो सकते पीएमटी जीरो नाइन चालान से। डन, यस और नो? अरे आपके समझ में आया कि नहीं आया? चलो बताओ। चलो चलो अब नेक्स्ट देखते हैं nine, total amount payable to mister Y including G S T as applicable. Y को कितना, अब देखो नेक्स्ट देखो Y को कितना पेबल है, तो Y को बेटा यहाँ पे जो पेबल है वो देखिए, Y वाला ट्रांजेक्शन किधर गया ऊपर, हाँ वाई वाला ट्रांजैक्शन एक मिनट मैं देख लेता हूँ। हाँ, ये वाई वाला, वाई से अमाउंट का बिल आया दस लाख, उसमें से नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड जो है ये इसके तो जीएसटी नहीं आएगा क्योंकि वो तो प्योर एजेंट है, तो फिफ्टी थाउजेंड पे जीएसटी आएगा। पर उन्होंने टैक्सेबल वैल्यू ऑफ वाई नहीं पूछा, वाई को कितना देना है ये पूछा है। तो हमको वाई को टेन तो पूरा देना पड़ेगा, प्लस फिफ्टी थाउजेंड का जीएसटी देना पड़ेगा, यानी हमारा वहां अमाउंट जो होगा, अगर मैं फिफ्टी थाउजेंड का जीएसटी कंसिडर कर लूं, ओके, तो fifty thousand into eighteen percent तो फिफ्टी नाइन थाउजेंड, तो टेन लैक्स मुझे जो देना पड़ेगा, ten lakhs nine thousand payment करना पड़ेगा। तो ये टेन लैक्स नाइन थाउजेंड का पेमेंट मुझे करना पड़ेगा, आंसर डी आएगा। टेन लैक्स नाइन थाउजेंड का मुझे पेमेंट करना पड़ेगा। उसके बाद में वो टेन नंबर का क्या बोलते हैं, total input tax credit available to company at a pan India level, मतलब टोटल पूरे इंडिया में टोटल आईटीसी कितना मिलेगा। तो आईटीसी कौन सा कौन सा मिलेगा बेटा, तो अगर आप देखते हो इसका आंसर, तो इसमें आईटीसी जो है, चलिए देख लेते हैं आईटीसी, ये जो रिवर चार्ज में पे किया इसका आईटीसी मिलेगा, प्लस हमने डायरेक्टर को सिटिंग फीस पे की इसका आईटीसी मिलेगा, रिवर चार्ज का आईटीसी मिलेगा, एलएलपी का बिल आया इसका भी आईटीसी मिलेगा, इस पर तो जीएसटी लगा ही नहीं। उसके बाद में ओके ये जो वाई का ट्रांजैक्शन हुआ फिफ्टी थाउजेंड पे जो नाइन थाउजेंड जीएसटी लगा उसका आईटीसी मिलेगा, स्पॉन्सरशिप सर्विस का उसको आईटीसी मिलेगा। तो अब मैंने यहाँ पे हिंट में मैंने ये कैलकुलेट करके दिया हुआ है, और हिंट में उसको आईटीसी कितना मिलेगा, तो टोटल आईटीसी जो को म्युनिसिपल अथॉरिटी पर जो हमने टैक्स दिया टोटल ऑल इंडिया बेसिस, तो कैलकुलेट करके दिया हुआ है। ओके, आपने जो भी रेंट दिया होगा उसका अठारह परसेंट लेकर, उसके बाद में सिटिंग फीस पच्चीस थाउजेंड के हिसाब से जो भी टोटल पे आता है वो दिया है, स्पॉन्सरशिप सर्विस पे जो दिया है वो मैंने ले लिया यहाँ पे। उसके बाद में वाई को वाई का टैक्स नाइन थाउजेंड ही आया, इसलिए सी जी एस टी और एस जी एस टी का। और प्रोफेशनल सर्विसेज जहां तक देखा जाए तो प्रोफेशनल सर्विस हमने ए बी सी कॉर्पोरेशन से ट्वेंटी सेवन थाउजेंड की ली। तो अगर आप टोटल निकाल लेते हो तो टोटल आईटीसी जो है आपको ऑल इंडिया पैन बेसिस पे okay I G S T twenty seven thousand, C G S T और S G S T seventy seven thousand eight fifty, तो इसके हिसाब से आपको आईजीएसटी का आंसर आना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो आपका आंसर क्या आएगा, तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो आपका आंसर जो आएगा सिनारियो टू में टोटल आईटीसी अवेलेबल, तो आपका टोटल आईटीसी अवेलेबल जो रहेगा seventy seven eight fifty, seventy seven eight fifty, twenty seven thousand, यानी आंसर सी आएगा। उसके बाद में यहाँ पे the value of supply of service providing to personal guarantee by Z Dhandan bank for sanctioning credit of facility, तो उसकी वैल्यू नील इसलिए क्योंकि आरबीआई मैंडेट है, नील इसलिए क्योंकि आरबीआई मैंडेट है कि उसकी ओपन मार्केट वैल्यू जीरो ली जाएगी, तो उसका आंसर यहाँ पे बी आएगा।
तो आंसर अगर मैच करोगे तो सब मैच हो जाएगा, लेकिन ये वाला आंसर जो है ना, ये वाला जो एट नंबर का आंसर है, उन्होंने ए लिखा है और मेरे हिसाब से बी आना चाहिए। मैंने उसका हिंट में कैलकुलेशन करके भी दिया हुआ है और मेरे हिसाब से उसका बी आना चाहिए। उन्होंने ए दिया, पता नहीं ए कहाँ से लाया, मेरे हिसाब से बी होना चाहिए। बाकी तो आंसर आपके मैच हो जाएंगे। तो इस तरह से हमने सिनारियो यहाँ पे देखे हुए हैं। तो डिस्क्रिप्शन में आरटीपी रिसोर्स मटेरियल जो है वो आरटीपी रिसोर्स मटेरियल में मैं आपको बता दूं कि मैंने लास्ट आरटीपी दी है, लास्ट आरटीपी का वीडियो भी दिया है और करंट आरटीपी के जो ये दो केस सिनारियो है इसके मैंने यहाँ पे आपको हिंट भी दिया हुआ है। ओके, ये जो मैंने अभी बताया उसका मैंने पीडीएफ भी दिया है जो आपको हेल्प करेगा कैलकुलेशन पर्पस के लिए। तो इस तरह से दोनों सिनारियो का हमने यहाँ पे डिस्कशन कर लिया है। डन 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 डन, यस और नो। तो चलो चलिए अब यहाँ पे एमसीक्यू ट्वेल्व पे आ जाओ। <clears throat> Miss Parvati, an Indian resident who was on visit to U S A, returned after one year of contesting in assembly election of her state. She was carrying with her a following items: personal effect fifty-nine thousand, laptop computer thirty-seven thousand, jewelry or music system, or compute the custom duty payable by Missus Parvati with reference to the baggage rule two thousand sixteen. Ignore the agriculture, infrastructure and development cess. अब देखो, ये बैगेज रूल कस्टम्स एक्ट पर डिपेंड है। तो यहाँ बैगेज रूल में जहां तक देखा जाए पर्सनल इफेक्ट पे कोई कस्टम ड्यूटी नहीं आएगी। लैपटॉप कंप्यूटर, एक लैपटॉप कंप्यूटर आप ला सकते हो, तो लैपटॉप एक ला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी नहीं आएगी। अगर आप ओके लेडी पैसेंजर हो और एक साल से ज्यादा बाहर रहते हो, तो लेडी पैसेंजर और एक साल से ज्यादा बाहर रहते हो तो वो केस में फोर्टी ग्राम्स और maximum up to one lakh, forty grams maximum up to one lakh इतना ज्वेलरी आप फ्री ला सकते हो। तो ऐसे केस में ट्वेंटी फाइव ग्राम्स और सिक्सटी सेवन थाउजेंड है तो वो तो फ्री आएगा, इस पर भी कोई कस्टम ड्यूटी नहीं आएगी। म्यूजिक सिस्टम लाया, ये हाउस होल्ड इफेक्ट है, पर्सनल इफेक्ट में नहीं जाएगा। तो इसको रूल थ्री के हिसाब से पचास हजार तक का डिडक्शन मिल जाएगा, मतलब one lakh twenty five thousand minus fifty thousand यानी कितना बचा, तो आपकी यहाँ पे ड्यूटेबल वैल्यू सेवेंटी फाइव थाउजेंड आ जाएगी। तो ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे ओके आपको कस्टम ड्यूटी लगेगी और ये कस्टम ड्यूटी जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे लगेगी ये यहाँ आपको thirty five plus three point five यानी थर्टी एट पॉइंट फाइव। सर ये थ्री पॉइंट फाइव क्या है? तो ये एजुकेशन सेस है। उन्होंने कहा agriculture infrastructure and development cess मत कंसीडर करना, तो ओनली एजुकेशन सेस कंसीडर करना है आपको। तो ये एजुकेशन सेस ई ओके, तो ई सी है, ईडी नहीं, ईडी नहीं भाई, डर लगता है ईडी से, ये ई सी है। तो ये एजुकेशन सेस है, तो थर्टी एट पॉइंट फाइव अगर इसका लेते हो तो thirty eight point five percent आप लेते हो तो ये twenty eight thousand eight तो twenty eight thousand eight seventy five लिया जाएगा। तो ये पहला वाला आंसर ए ओके ये आपका आ जाएगा। तो अगर आप देखते हो तो ए का आंसर आपका मिल जाएगा। तो चलिए ये हमारा यहाँ पे एमसीक्यू खत्म हुआ, ठीक है। चलो चलिए आप आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है। Sitaram Industries Limited, registered entity, Sitaram Industry registered entity under G S T in the state of Karnataka, is engaged in the manufacture and supply of both taxable as well as exempted goods and services. मतलब taxable as well as exempted goods और services दोनों भी ये supply कर रहे हैं। Following information for the month of October twenty two three is provided by it. अब देखो information इन्होंने क्या दिया है यहाँ पे। Sold an old warehouse building in the state of Karnataka to a retail giant in the same state. तो सेम स्टेट में सेल किया गया और बिल्डिंग सेल किया गया। पहला सवाल, चलो ये टेबल दिया हुआ है, पर जब ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो टेबल जो है ये बाद में पढ़ना, हमें करना क्या है ये जरूर देखना। <clears throat> यानी टेबल के नीचे क्या उन्होंने दिया हुआ है और हमें ओके यहाँ का क्या कंक्लूड करना है ये देख लेना। जैसे company provided following additional information, additional information यहाँ दी हुई है। साथ साथ में वो कहते हैं from above information given from the information given above you are required to compute eligible I T C available. आपको I T C निकालना है for set of and minimum net G S T payable in cash, यानी आपको नेट जीएसटी लायबिलिटी निकालना है। For the month of October twenty twenty three provided brief reason for the treatment of each items. अच्छा क्वेश्चन है, आपने सॉल्व करके जरूर देखना। एक प्रॉपर प्रेजेंटेशन में यहाँ पे हमारे डिस्कशन के बाद ओके स्टार्ट से लेके एंड तक विथ ऑल रिमार्क्स अगर आप सॉल्व करोगे तो डेफिनेटली आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है, क्योंकि पहला क्वेश्चन जो फोर्टीन मार्क्स का आता है उस पर आपकी प्रैक्टिस होना जरूरी है। सो, दोस्तों यहाँ पे वो, वो क्या कहते हैं, नेट जीएसटी लायबिलिटी निकालो। ओके, नेट जीएसटी कैसे निकलेगा निकलेगा Output tax less I T C, less I T C, तो जो भी आईटीसी तो आपका नेट जीएसटी लायबिलिटी आ जाएगा। तो उनको net G S T liability through cash ledger ये निकाल के देना है। मतलब हमें आउटपुट टैक्स निकालना है, आईटीसी निकालना है, और वो ये भी कहते हैं कि एलिजिबल आईटीसी निकाल के बताओ। अब जब नेट जीएसटी पेएबल निकालना है तो उसमें तो आईटीसी निकालना ही पड़ेगा। उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि यहाँ पे कॉम्प्यूट एलिजिबल आईटीसी अवेलेबल, क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग में अगर आप देखते हो तो वो कहते हैं कि ये जो है both taxable as well as exempt supply, दोनों सप्लाई कर रहे हैं, दोनों सप्लाई कर रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में आपको rule forty two and rule forty three, okay open करके रखो मेरे साथ, अभी ओपन करके रखो सामने। तो rule forty two and rule forty three यानी आई प्लस I S के बाइफर्गेशन और कैपिटल गुड्स के बाइफर्गेशन, ये आपको याद रखना पड़ेगा अगर सवाल आईटीसी का है और कॉमन I I S या कैपिटल गुड्स का है। तो इसके वजह से आपको जो है यहाँ पे रूल बयालीस तैंतालीस का फैक्टर ध्यान में रखते हुए एलिजिबल आईटीसी निकाल के बताना है। चलिए, सबसे पहले उन, उन्होंने हमको आउटवर्ड सप्लाई दिया है। अब ये आउटवर्ड सप्लाई हमारे किस काम का है, हम एक टेबल जो बनाने वाले हैं, क्योंकि अब मैपिंग कर दो। मैपिंग में हम क्या करेंगे, हम ओके ती, आप तीन टेबल बना सकते हो इसमें, वन, टू और थ्री। पहला टेबल आपका होगा total total outward tax, okay outward tax. दूसरा टेबल होगा एलिजिबल आईटीसी। ओके, मैंने अभी तक आंसर देखा नहीं है, आंसर में हो सकता है कि और सब टेबल्स उन्होंने बनाए होंगे, वो हम बाद में देखेंगे। ओके, तो ऐसे केस में एलिजिबल आईटीसी और नेक्स्ट यहाँ पे नेट जीएसटी पेबल। ये नॉर्मली हम तीन टेबल ऐसे बनाते हैं, या फिर बहुत ओके कुछ केस में यहाँ दो टेबल ही बनते हैं, एक है net G S T payable, directly net G S T payable बन जाता है, और नेट जीएसटी पेबल में आउटवर्ड टैक्स, आउटवर्ड सर्ट के सारे ओके आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी जो भी होगा, और लेस आईटीसी, और आईटीसी के लिए वो रेफर टेबल कर देते हैं, रेफर टेबल आईटीसी, तो लेस आईटीसी के बाद नेट जीएसटी पेबल आ जाएगा, और आईटीसी का टेबल अलग से बना लेंगे। तो ऐसे दो टेबल बनेंगे, या फिर आउटपुट टैक्स का अलग, आईटीसी का अलग, और बाद में नेट जीएसटी पेबल। अब सवाल क्या है, let's take example, मैं पहले आउटपुट टैक्स निकाल रहा हूँ, और मैं क्योंकि मेरे पास आउटवर्ड सप्लाईज है, आउटवर्ड सप्लाईज है तो मेरा आउटवर्ड आउटपुट टैक्स कितना होगा वो मुझे निकालना है। तो आउटपुट टैक्स पहला है कि उन्होंने वेयर हाउस बिल्डिंग सेल किया। अब वेयर हाउस बिल्डिंग जो सेल किया है इससे रिलेटेड दो बातें हैं। पहला, क्या ये सप्लाई है? नहीं। शेड्यूल थ्री के हिसाब से, यानी अगर आप यहाँ रिमार्क दोगे तो para five, yes para five of schedule three, sale of land and building, जो ओल्ड बिल्डिंग है, उन्होंने खुद ही कहा ओल्ड बिल्डिंग है, it's not a supply, तो इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन अगर आपको सेक्शन सेवनटीन थ्री याद होगा तो सेक्शन सेवनटीन थ्री में कहा गया है कि sale of land and building ये एग्जाम सप्लाई आईटीसी के लिए माना जाएगा, ये एग्जाम सप्लाई के इसमें आएगा। अब ये एग्जाम सप्लाई के इसमें आएगा मतलब क्या, मतलब इसकी वैल्यू आपको एग्जाम सप्लाई में लेकर आपको रूल बयालीस में, ओके रूल बयालीस में जो फॉर्मूला है अपोर्शनमेंट ऑफ आईटीसी, और वो अपोर्शनमेंट ऑफ आईटीसी क्या है, तो आपको याद होगा तो D one equals to E by F into C two, यानी जो कॉमन क्रेडिट है वो कॉमन क्रेडिट के लिए जो आप एग्जाम सप्लाई लोगे वो एग्जाम सप्लाई में, सुनिए, वो एग्जाम सप्लाई के वैल्यू में आपको इसकी वैल्यू कंसिडर करनी पड़ेगी।
ठीक है, तो चलो ओपन करो I T C chapter section seventeen three देखो। सेक्शन सेवनटीन थ्री के मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है कि जब आप एग्जाम सप्लाई लेते हो तो only exempt, nil rate, non taxable plus supply of security, securities transactions cover होगा, sale of land and building cover होगा, आरसीएम वाला सप्लाई कवर होगा। और इसमें जहां तक देखा जाए ये कहा गया है कि शेड्यूल थ्री के सारे सप्लाई एग्जाम नहीं माने जाएंगे। ओके, शेड्यूल थ्री का sale of land and building exempt किया गया है और अभी उन्होंने जो ऐड किया है वो ऐड किया है यहाँ पे, जहां तक देखा जाए तो यहाँ पैरा एट का उन्होंने एक सप्लाई जो वेयर हाउस सेल है वो ऐड किया है। ठीक है, तो वो भी अभी एग्जाम माना गया है। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए, हाँ, तो ये जो यहाँ पे सेल ऑफ वेयरहाउस बिल्डिंग है, तो सेल ऑफ वेयरहाउस बिल्डिंग जो है वैसे तो आउटपुट टैक्स के लिए सप्लाई नहीं है, लेकिन इसका जो प्रोपोर्शनेट I T C है वो प्रोपोर्शनेट I T C आपको एग्जाम सप्लाई में रूल बयालीस में ई बाय एफ में लेना पड़ेगा। और इसकी फिर वैल्यू क्या होगी, what should be the value of exempt supply? तो वो कहते हैं इसकी वैल्यू स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू होगी। जो स्टैम्प ड्यूटी के लिए आपकी रेडी रेकनर वैल्यू रहती है, तो stamp duty ready reckoner value होती है, वो वैल्यू लेगी। और अगर आपको याद होगा तो सिक्योरिटी इसका वन परसेंट वैल्यू लिया जाता है और इसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लिया जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में ओके, यहाँ पे ये जब मैं ई बाय एफ निकालूंगा तो उसके लिए ये कंसीडर होगा, पर आउटपुट टैक्स के लिए कंसीडर नहीं होगा, इसलिए मैं आउटपुट टैक्स इसके ऊपर कैलकुलेट नहीं करूंगा। बी क्लॉज क्या कहता है, supplied thirty laptops over the counter to Mister Sudhakar, an unregistered buyer who took it to his residence in Haryana. अब देखो यहाँ पे आपको याद होगा तो अनरजिस्टर्ड बायर, सबसे पहले तो यहाँ ओके, क्योंकि हमारा बंदा कर्नाटका का है और ये जो है थर्टी लैपटॉप सेल किए, सप्लाई किए, तो भाई साहब ये ट्वेल्व लाख रुपीस पे जी एस टी तो आएगा, क्योंकि क्लियर कट वो कहते हैं कि सप्लाई किया गया तो ट्वेल्व लाख पे जी एस टी आएगा। लेकिन अब कौन सा जी एस टी आएगा, वेदर it is interstate या इंट्रा स्टेट, क्योंकि आपको तीन कॉलम तो बना लेने हैं, आई जी एस टी, सी जी एस टी और एस जी एस टी, तीन कॉलम बना लेने हैं। पहला कॉलम आई जी एस टी आपका आना चाहिए, ओके, उसमें आपको कोई डाउट ही नहीं होना चाहिए। अब what is important factor here, word use किया ओवर the counter. तो अभी प्लेस ऑफ सप्लाई में अगर पी ओ एस देखते हो तो ten one C A, okay, ten one C A, okay, तो ये जो है सबसेक्शन ऐड किया गया है। अमेंडमेंट्स आपने देखी होगी या अमेंडमेंट्स मैंने आपको ओके पढ़ाई हुई है। साथ साथ में जिन्होंने अभी रिसेंट रेगुलर बैच किया है तो मैंने सबसे आखिरी लेक्चर में एडिशनल अमेंडमेंट्स डाली हुई है और उस एडिशनल अमेंडमेंट्स में आपको मिल जाएगा। तो टेन वन सी ए जो ऐड किया गया कि अनरजिस्टर्ड को आपने सप्लाई किया, चलो प्लेस ऑफ सप्लाई चैप्टर निकालो और प्लेस ऑफ सप्लाई में या अमेंडमेंट्स में कवर्ड रहेगा, जस्ट मिनट, अगर आप place of supply, just a minute, मैं प्लेस ऑफ सप्लाई चैप्टर ले लेता हूँ। प्लेस ऑफ सप्लाई में section ten one C A अभी ऐड किया है, और section ten one C A मतलब सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में प्लेस ऑफ सप्लाई कैसे फिक्स होगा। Notwithstanding to anything contrary contained in section ten one A to C, मतलब this ten one C A will overrule over ten one A, B and C. What is ten one A? अगर आपको याद होगा तो देखो टेन वन ए गुड्स में मूवमेंट होगा तो जहां गुड्स की मूवमेंट टर्मिनेट होगी। टेन वन बी क्या है? Bill to ship to. Ten one C as is where is basis पे सेल किया गया। अब ये रूल, ये जो सबसेक्शन है ये और रूल होगा। ओके, कहा है notwithstanding to anything contrary content, supply of goods made to unregistered person यानी other than registered person, the place of supply shall be location as per the address of said person recorded in the invoice issued by the said supplier, and if location of supplier where address of the said person is not recorded. मतलब अगर आपने अनरजिस्टर्ड पर्सन को सेल किया तो वो केस में क्लॉज ए, बी और सी ये तीनों भी आप अप्लाई नहीं करोगे। अनरजिस्टर्ड पर्सन को अगर आपने सेल किया तो वो सिचुएशन में आपका place of supply ten one C A के हिसाब से फिक्स होगा, और टेन वन सी ए के हिसाब से अगर वो बंदे का एड्रेस इनवॉइस में अनरजिस्टर्ड पर्सन का तो वो लोकेशन माना जाएगा, और इनवॉइस में अगर एड्रेस नहीं है तो वो सिचुएशन में, यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, इनवॉइस में अगर एड्रेस नहीं है तो वो सिचुएशन में लोकेशन ऑफ सप्लायर माना जाएगा। नीचे एक्सप्लेनेशन क्या कहता है, recording the name of the state of the said person in the invoice shall be deemed to be a recording of the address of said person. Address यानी डिटेल एड्रेस होना जरूरी नहीं है, अगर उसका स्टेट का नाम होगा तो वह एड्रेस होना माना जाएगा। इसके बेस पर अगर हम आरटीपी में इस सिचुएशन को सॉल्व करें तो टेन वन सी ए के हिसाब से अगर उसका स्टेट दिया हुआ है हरियाणा, और हरियाणा अगर स्टेट दिया है, his complete address available नहीं होगा, लेकिन नेम और स्टेट होगा, that's enough. और ये हरियाणा इसका प्लेस ऑफ सप्लाई माना जाएगा, और हरियाणा अगर प्लेस ऑफ सप्लाई माना जाएगा तो आईजीएसटी लगेगा on this twelve lakhs. Special boxes for packing of the laptop, laptop के पैकिंग के लिए स्पेशल बॉक्सेस यूज हुआ वन लाख थर्टी थाउजेंड। अब देखो जहां तक है packing, packing a parcel of that laptop और it is a composite supply, naturally bundled है। ओके, लैपटॉप के साथ उसकी पैकिंग होती है, इसलिए अगर आप क्वेश्चन में देखते हो तो नॉर्मली उन्होंने रेट दिए नाइन नाइन एटीन और स्पेशल पैकिंग होगा तो सिक्स सिक्स। इवन दो उन्होंने स्पेशल पैकिंग के अलग से रेट दिए होंगे, लेकिन ये कंपोजिट सप्लाई है और एज पर सेक्शन, यानी ये कंपोजिट सप्लाई तो है ही, और packing charges charge extra, packing charges अगर एक्स्ट्रा लगाए होंगे तो सेक्शन फिफ्टीन टू सी से वो ऐड भी होते हैं। तो ये ट्वेल्व प्लस वन थर्टी यानी थर्टीन लाख थर्टी थाउजेंड पे जीएसटी निकाला जाएगा और नाइन परसेंट से निकाला जाएगा और वो आईजीएसटी लगेगा। इसलिए अगर आप इसका आंसर देखते हो आगे तो आंसर में देखो पहला टेबल क्या प्रिपेयर किया है उन्होंने, अगर आप देखते हो तो पहला computation of eligible I T C and net G S T payable by Mister Sitaram Industry for the month of October. इन्होंने यहाँ पे ये टेबल प्रिपेयर करते वक्त <coughs> यानी अगर आप ये टेबल देखते हो तो ये टेबल में इन्होंने आउटपुट टैक्स लेस आईटीसी यानी ग्रॉस जीएसटी लायबिलिटी एक ही टेबल बनाया, आउटपुट टैक्स लेस आईटीसी तो नेट जीएसटी पेबल, मतलब यहाँ पे ये आईटीसी का टेबल अलग बनाएंगे और एक ही टेबल में आउटपुट टैक्स लेस आईटीसी यहाँ पे करेंगे और नेट जीएसटी पेबल निकालेंगे। तो मैंने जैसा आपको बताया था कि आप तीन टेबल बना लो, आउटपुट टैक्स का अलग, नेट आईटीसी का अलग और सॉरी आईटीसी का अलग और नेट जीएसटी पेबल का अलग, तो ऐसे तीन बना सकते हो। इन्होंने यहाँ यहाँ पे दूसरा तरीका यूज किया कि नेट जीएसटी लायबिलिटी का टेबल ले लिया और नेट जीएसटी लायबिलिटी में output tax each and every item का बनाया और ये आउटपुट टैक्स में से लेट लेस जो आईटीसी किया है, आईटीसी के लिए इन्होंने नीचे का टेबल दे दिया, refer note three below. Okay, तो वो नेट आईटीसी का नीचे वर्किंग नोट में ले लिया। आप भी ऐसा कर सकते हो। मेरा इंपॉर्टेंट आपको बस ये बताना है कि ये जो रिमार्क दिए है, ये रिमार्क इन्होंने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन पर्टिकुलर कॉलम में ही दे दिए, आप ऐसा दे सकते हो या आप रिमार्क कॉलम अलग से बना सकते हो, लेकिन आपको रिमार्क कॉलम बनाने का स्पेस नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि आप वैल्यू बताओगे आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी, टोटल चार कॉलम्स आने वाले हैं, इसलिए यहाँ रिमार्क के लिए उतना स्पेस नहीं मिलेगा, इसलिए इनवर्ड एक्सप्लेनेशन बता दिया तो भी चलेगा, या फिर आपने नोट नंबर दे दिया और नीचे नोट्स लिखी तो भी चलेगा। तो ओल्ड वेयर <clears throat> यहाँ पे दोस्तों ओल्ड वेयर हाउस है, तो ये जो है para five of schedule three, para five of schedule three में सप्लाई नहीं बोला जाएगा, और ये सप्लाई नहीं बोला जाएगा तो इसके ऊपर कोई भी आईजीएसटी नहीं लगा हुआ है या सीजीएसटी और एसजीएसटी नहीं लगा हुआ है, ठीक है। Second, supply of laptop, no doubt supply of laptop sale है, जीएसटी लगने वाला है। Twelve plus one thirty यानी टोटल थर्टीन थर्टी पे हरियाणा हमारा प्लेस ऑफ सप्लाई फिक्स हुआ, तो थर्टीन लाख थर्टी थाउजेंड पे आपको आईजीएसटी लगेगा और वो आईजीएसटी नाइन परसेंट से लगेगा दोस्तों, सिक्स परसेंट नहीं, क्योंकि ये कंपोजिट सप्लाई है।
इसकी कमेंट जो है सबसे पहले तो टेन वन सी ए ये दिखना चाहिए कि टेन वन सी ए के हिसाब से इसका प्लेस ऑफ सप्लाई हरियाणा माना जाएगा। और दूसरा बेटा यहाँ पे ये कंपोजिट सप्लाई वाला पॉइंट आपका दिखना चाहिए। तो ये दो मेन पॉइंट्स आपके होने चाहिए और रेट अठारह परसेंट होगा। तो ऐसे सिचुएशन में, सॉरी बेटा यहाँ नाइन नहीं आई जी एस टी लगा रहे हैं, इसलिए अठारह परसेंट से जी एस टी आई जी एस टी लगाया जाएगा। ठीक है, चलो अब उसके बाद में आप अगर यहाँ देखते हो, <clears throat> चलिए नेक्स्ट आते हैं, provided direct selling agent service to Kumkum bank registered in Karnataka. अब देखो यहाँ पे D S A direct selling agent D S A service दी, और डी एस ए सर्विस किसको दिया? Kumkum bank in registered in Karnataka. Okay, Karnataka में ये सर्विस दिया गया। अच्छा, हमारा बंदा कहाँ का है? हमारा बंदा भी कर्नाटका का है। अब D S A service, D S A service देखते आपको एक चीज याद आनी चाहिए, और वो क्या कि direct selling agent service to banking, तो वो केस में रिवर्स चार्ज भी आता है। लेकिन अगर आपको केयरफुली याद होगा तो individual other than body corporate ने, I repeat, individual other than body corporate ने ये सर्विस दिया गया और ये बैंकिंग सेक्टर को दिया गया तो रिवर्स चार्ज है। यहाँ कम ओके सप्लायर खुद कंपनी है, ओके लिमिटेड कंपनी है, तो ऐसे केस में ये के, ये बॉडी कॉर्पोरेट है और बॉडी कॉर्पोरेट अगर सर्विस बैंक को दे रही है तो रिवर्स चार्ज नहीं होगा, फॉरवर्ड चार्ज में जी एस टी आएगा। और फॉरवर्ड चार्ज में जी एस टी सर्विसेज कर्नाटका में ही दी गई, प्लेस ऑफ सप्लाई कर्नाटका ही माना जाएगा। रजिस्टर्ड पर्सन को दिया गया, बैंक को दिया गया, तो प्लेस ऑफ सप्लाई कर्नाटका माना जाएगा और इसके ऊपर सी जी एस टी और एस जी एस टी लगेगा नाइन परसेंट ईच। उसके बाद में नेक्स्ट वो क्या कहते हैं, provided pure labour services pertaining to a single residential unit in Mumbai, Maharashtra, <clears throat> otherwise than as a part of residential complex for erection or installation of renovation work for a client registered in Maharashtra. Now एक exemption है, अगर कंस्ट्रक्शन सेक्टर का exemption देखते हो, exemption chapter open करो, प्योर लेबर सर्विस दिया गया, ओके, और वो pure labour service construction, erection, installation as original work दिया गया, ओके, उसमें रिपेयर्स इनोवेशन नहीं है, construction, erection, installation as original work okay दिया गया, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे एग्जम्पशन है। जहां तक देखा जाए तो ये ओरिजिनल वर्क नहीं है, ओके, ये रिनोवेशन वर्क है, इवन दो इसमें इरेक्शन इंस्टॉलेशन होगा बट ये रिनोवेशन वर्क है, ये ओरिजिनल वर्क नहीं है। अब सवाल ये आता है कि what do you mean by original, मतलब आप बेस से बांध रहे हो, ओके, खाली प्लॉट है उस पर बेस से बांध रहे हो, या पुरानी कोई प्रॉपर्टी है, ओके, और वो बहुत ही ओल्ड प्रॉपर्टी है, उसको यहाँ पे पूरा डिसमेंटल करके बांध रहे हो, ओके, तो वो सिचुएशन में उसको ओरिजिनल वर्क कहा जाएगा। ओरिजिनल वर्क की डेफिनेशन जरूर देखिएगा एग्जम्पशन में, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में। तो जहां तक है यहाँ एग्जम्पशन में नहीं मिलेगा, और यहाँ एग्जम्पशन नहीं मिलेगा तो सिक्स लाख ट्वेंटी थाउजेंड पे जी एस टी आ जाएगा। Okay, now single residential unit in Mumbai Maharashtra. अब ये इंट्रा स्टेट है या इंटर स्टेट है, तो चलिए सबसे पहले तो इसके ऊपर टैक्स आएगा, no exemption, tax payable, okay, service है। उसके बाद में नेक्स्ट हमें डिसाइड करना प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा।
Place of supply, okay, इसका section twelve of I G S T act से फिक्स होगा, क्योंकि दोनों पार्टी इंडिया में, तो दोनों पार्टीज इंडिया में है तो section twelve of I G S T act से फिक्स होगा। Section twelve of I G S T act में ये service in relation to immovable property है, तो इमूवेबल प्रॉपर्टी महाराष्ट्र में लोकेटेड है। अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी महाराष्ट्र में लोकेटेड है तो प्लेस ऑफ सप्लाई महाराष्ट्र माना जाएगा, यानी इसके ऊपर जो लगेगा वो आईजीएसटी लगेगा। I hope you understood बेटा। उसके बाद में नेक्स्ट वो क्या कहते हैं, provided free of cost training in a resort in Puducherry to its agent based in the state of Karnataka on effective use of the product of the company. Open market value of the said service is one lakh. Value of supply of service of like kind and quality one lakh twenty thousand. चलिए थोड़ा फ्री सर्विस दी तो पहला सवाल, क्या फ्री सर्विस पे जीएसटी आता है? नहीं आता है। ओके, फ्री सर्विसेज पे जीएसटी नहीं आता है क्योंकि नो कंसिडरेशन is there. और यहाँ पे फ्री सर्विस क्या दी गई? यहाँ पे फ्री सर्विस दी गई ट्रेनिंग। तो ट्रेनिंग ये अगर फ्री सर्विस दी गई तो इसके ऊपर जीएसटी आएगा या नहीं आएगा? तो सेक्शन सेवन वन ए के हिसाब से इसके ऊपर तो जीएसटी नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर टू, क्या ये शेड्यूल वन में कवर करता है? ओके, तो शेड्यूल वन में चार पैराज है। Permanent transfer of business asset उसमें कवर नहीं करता है। Supply to deemed distinct person, supply of any goods और सर्विस टू डीडीपी या रिलेटेड पर्सन। अब ये डीडीपी नहीं है, ओके, क्योंकि हमारे एजेंट्स है, ये हमारी ब्रांचेस नहीं है, ये डीडीपी नहीं है, इसलिए डीडीपी में नहीं आता है। क्या ये रिलेटेड में आ सकता है? रिलेटेड का डेफिनेशन अगर आप देखते हो तो रिलेटेड के डेफिनेशन में नीचे एक एक्सप्लेनेशन दिया गया है। अगर वो सोल सेलिंग एजेंट होता तो रिलेटेड माना जा सकता था, क्योंकि as per explanation to section fifteen sole selling agent होगा, सोल डिस्ट्रीब्यूटर होगा तो वो रिलेटेड माना जाता है। अब यहां कहीं नहीं कहा गया है कि ये सोल सेलिंग एजेंट है, तो अगर ये सोल सेलिंग एजेंट ऐसा कुछ नहीं दिया गया है तो ये रिलेटेड भी नहीं माना जाएगा, यानी पैरा टू भी अप्लाई नहीं होगा। पैरा थ्री में, para three applicable to goods not for service, हाँ वहां दिया है अगर प्रिंसिपल ने ओके एजेंट को गुड्स सप्लाई किया हो for further supply, for further supply, तो वो सिचुएशन में कवर होता है, पर not applicable to service, इसलिए पैरा थ्री भी अप्लीकेबल नहीं होगा। और पैरा फोर तो इंपोर्ट ऑफ सर्विस का है। मतलब इन शॉर्ट ये सेवन वन ए और seven one C, seven one C schedule one का सप्लाई नहीं है, नो सप्लाई, तो इसके ऊपर जीएसटी नहीं आने वाला है भाई साहब, इसके ऊपर जीएसटी नहीं आने वाला है। हाँ, अगर ये सप्लाई हो जाता तो फिर हम इसका वैल्यूएशन रूल ट्वेंटी नाइन या रूल थर्टी में करते। ओके सॉरी थर्टी में तो गुड्स के लिए होगा, स्पेशली रूल ट्वेंटी नाइन में रिलेटेड पर्सन में आता तो हम उसमें करते, या रूल थर्टी से करते, पर मेरे हिसाब से ये सप्लाई है ही नहीं, इसके ऊपर कोई जीएसटी नहीं आएगा। ओपन मार्केट वैल्यू और लाइक काइंड और क्वालिटी कोई काम का नहीं है। उसके बाद में interest received on fixed deposit from the Sulkhan bank registered in Karnataka. अब इंटरेस्ट से रिलेटेड दो बातें समझ लो।
यहाँ पे <clears throat> पहली बात तो interest on fixed deposit exempt है, तो इसके आउटवर्ड टैक्स तो नहीं आने वाला क्योंकि ये सर्विस कंप्लीटली एग्जाम्प्ट, सिर्फ क्रेडिट कार्ड का इंटरेस्ट टैक्सेबल है। लेकिन ये एग्जाम सप्लाई है और हमें रूल बयालीस तैंतालीस भी ध्यान में रखना है। तो रूल बयालीस में जहां तक हम जब डी वन निकालते हो तो E by F into C two, या रूल तैंतालीस में जब हम यहाँ पे आपको याद होगा तो T M T R okay T E, तो जब हम यहाँ पे टी ई निकालते हैं ओके तो E by F into T M, T R बोला है बट टी आर कॉन्सेप्ट नहीं है, टी एम ओके। तो ये जो एग्जाम सप्लाई आप लेते हो, वैल्यू ऑफ एग्जाम सप्लाई में यहाँ एक एक्सप्लेनेशन है और दोनों का ये एक्सप्लेनेशन है, दोनों के लिए एक्सप्लेनेशन है कि interest other than banking company, याद याद करो interest other than banking company होगा और इंटरेस्ट इनकम होगा तो वो एग्जाम सप्लाई में इंक्लूड नहीं होगा, एग्जाम सप्लाई में इंक्लूड नहीं होगा फॉर बाइफर्गेशन। यानी ओके जहां तक देखा जाए तो इसके ऊपर जी एस टी तो आएगा ही नहीं। और जब हम I T C में यहाँ पे अलोकेशन करेंगे ई बाय एफ में तो एग्जाम सप्लाई में भी इसको कंसीडर नहीं करेंगे, even though it's exempt supply, पर इसको कंसीडर नहीं करेंगे। पर ख्याल रहे ये सिर्फ हम ई में एक्सक्लूड करेंगे। अगर आप रूल बयालीस तैंतालीस देखते हो तो एफ के कैलकुलेशन के लिए, यानी turnover in state, and turnover in state includes exempt supply, तो टर्नओवर इन स्टेट के कैलकुलेशन में हम लेंगे, यानी जब एफ का कैलकुलेशन होगा तो टोटल में जरूर लेंगे, because okay turnover in state includes all taxable supply, exempt supply, nil rate supply, only exempt supply, interstate supply, export supply, तो टर्नओवर इन स्टेट में हम लेंगे। बात टर्नओवर इन स्टेट की नहीं है, बात है ई। तो स्पेशली ई के कैलकुलेशन में उन्होंने कहा है कि इसको एक्सक्लूड किया जाएगा, इसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो इस पे जी एस टी नहीं आएगा। और जब हम रूल बयालीस तैंतालीस के बाइफर्गेशन करेंगे तो ई के कैलकुलेशन में नहीं लेंगे पर एफ के कैलकुलेशन में लेंगे। तो ये था यहाँ पे आउटवर्ड सप्लाई। इसलिए अगर आप आंसर देखते हो तो आंसर में दोस्तों देखिए ये तो हमारा हो गया। उसके बाद में direct selling agent C G S T और एस जी एस टी आएगा, उसके ऊपर जी एस टी भी आएगा और लायबिलिटी भी आएगी। और ख्याल रहे यहाँ पे डायरेक्ट सेलिंग एजेंट का place of supply default rule general rule से लगेगा ओके। और supply to banking sector registered person होगा तो location of the recipient Karnataka ही माना जाएगा। और वहाँ आर आपका एक ही आना चाहिए कि उसको केस में फॉरवर्ड चार्ज ही आएगा, आर सी एम नहीं लगेगा, क्योंकि इंडिविजुअल डी एस ए को ही रिवर्स चार्ज है, बॉडी कॉर्पोरेट दे रहा होगा तो रिवर्स चार्ज अप्लीकेबल नहीं है। प्योर लेबर सर्विसेज पर भी जी एस टी आएगा और वो आई जी एस टी आएगा, क्योंकि जहाँ इमूवेबल प्रॉपर्टी होगी ट्वेल्व थ्री के हिसाब से वहाँ उसका प्लेस ऑफ सप्लाई फिक्स होगा। और उसके बाद में ये भी पॉइंट जरूर आप लिखना कि ओरिजिनल वर्क वाला ही एग्जाम्प्ट है, okay, pertaining to single residential unit, और ओरिजिनल वर्क होता तो ही एग्जाम्प्ट होता। ये रिनोवेशन वर्क है, इसको इसलिए एग्जाम्पशन नहीं मिलेगा, ये रिनोवेशन है इसलिए एग्जाम्पशन नहीं मिलेगा। फ्री ट्रेनिंग टू एजेंट्स, इसके ऊपर जी एस टी नहीं आएगा ओके, क्यों? क्योंकि ये सप्लाई नहीं, company without consideration.
As well as para three जो है वो गुड्स को लगता है, सर्विसेज को नहीं लगता है, और पैरा टू में ये एजेंट्स रिलेटेड नहीं माने जाएंगे। तीनों पॉइंट उन्होंने कवर किया है। पहला कवर किया है यहाँ पे कि कंसिडरेशन नहीं है, पैरा थ्री सिर्फ गुड्स को लगता है, और शेड्यूल वन का पैरा टू डी डी पी या रिलेटेड को लगता है, और ये रिलेटेड नहीं माने जाते हैं, सोल सेलिंग एजेंट रिलेटेड माने जाते हैं। हाँ, एक और पॉइंट रह गया यहाँ पे, आ, अगर आप आते हो क्वेश्चन में आ जाओ दो मिनट के लिए। हाँ, आ, एक कौन सा पॉइंट रह गया है, प्रोवाइडेड फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ये हो गया। हाँ, नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको दिया हुआ है। एडिशनल इंफॉर्मेशन क्या दिया देखो, in respect of sale of old warehouse building stamp duty was paid on thirty two lakhs. हाँ, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू दे दिया। ये थर्टी टू लैक्स मुझे जब मैं ई बाय एफ निकालूंगा तो ई के लिए इंपॉर्टेंट है और एफ के लिए भी इंपॉर्टेंट है। जितना हम ई के लिए लेंगे उतना हम एफ के लिए लेंगे, ठीक है। तो thirty two lakhs. Company provided corporate guarantee of rupees two crore to Lakshmi Logistic Limited. It's a related company having registered office in the state of Karnataka. अच्छा, कॉर्पोरेट गारंटी दिया for loan availed by latter from the Jan Dhan Bank Limited Karnataka. अब देखो यहाँ पे अगर आपको एक अमेंडमेंट याद आ रही होगी, और अमेंडमेंट थी वैल्यू ऑफ सप्लाई में, अमेंडमेंट थी वैल्यू ऑफ सप्लाई में। हाँ, रूल अट्ठाईस, ओके, रूल अट्ठाईस में उन्होंने सब रूल ऐड किया अट्ठाईस टू, और ये अट्ठाईस टू में वो क्या कहते हैं देखो, notwithstanding to anything contained in sub rule one, the value of supply of services by supplier to a recipient who is related person by way of providing corporate guarantee, okay, guarantee to any banking company or financial institution on the behalf of said recipient shall be deemed to be one percent of amount of such guarantee offered or actual consideration, whichever is higher. और इस पर क्लैरिफिकेशन दिया कि director providing personal guarantee to bank for company उसके ऊपर नहीं आएगा। Corporate guarantee provided by company to bank financial institution for another related company या सब्सिडरी कंपनी तो जीएसटी आएगा। हाँ, डायरेक्टर अगर गारंटी दे रहा है, ध्यान से सुनिएगा, डायरेक्टर अगर गारंटी दे रहा है तो वो केस में जीएसटी नहीं आए, बी केयरफुल, वो केस में जीएसटी नहीं आएगा। ये जीएसटी कब आएगा? ओके, ये बेटा कि अगर कॉर्पोरेट गारंटी होगी और अनदर कंपनी को ये गारंटी दी गई होगी, तो ऐसे सिचुएशन में उन्होंने ये पॉइंट भी इसमें कवर कर लिया। और वो क्या कहते हैं देखो, कॉर्पोरेट गारंटी दी और अनदर कंपनी को दिया, अनदर कंपनी को ये गारंटी दिया गया, तो ऐसे केस में जहां तक देखा जाए इसके ऊपर जीएसटी आएगा। What should be the value? Value यहाँ पे टू करोड़ का गारंटी दिया गया तो इसका वन परसेंट और एक्चुअल कंसिडरेशन। अब इसमें एक्चुअल कंसिडरेशन यहाँ पे नहीं दिया हुआ है तो ये टू करोड़ का जो वन परसेंट है वो वैल्यू ली जाएगी और टू करोड़ के वन परसेंट पे जीएसटी आएगा, ठीक है। Now accountant of the company did not claim I T C in respect of debit note received for reason, ठीक है, ये आईटीसी से रिलेटेड है। तो इस तरह से हमने ओके यहाँ पे कॉर्पोरेट गारंटी का भी ये पॉइंट कंसीडर कर लिया। और अगर आप आंसर देखोगे तो आंसर में कॉर्पोरेट गारंटी यहाँ पे वन परसेंट उन्होंने लिया हुआ है और टू करोड़ का वन परसेंट टू लैक्स और सेम स्टेट में, इसलिए सी जी एस टी और एस जी एस टी लगाया। और रूल ट्वेंटी एट टू आपसे एक्सपेक्टेड है और आप वन परसेंट या एक्चुअल ओके जहां तक है हाई, दोनों में से which ever is higher होगा वो लेना पड़ेगा। हमारे गिवन प्रॉब्लम में एक्चुअल कंसिडरेशन उन्होंने नहीं दिया हुआ है तो वन परसेंट ही हमारा हायर रहेगा और टू लैक्स पे इन्होंने जीएसटी दिया हुआ है। चलिए यहाँ तक तो हमने देख लिया कि भाई आउटपुट टैक्स कैसे निकाला जाएगा। रिमार्क आप केयरफुली लिखना, ओके नोट्स आप केयरफुली आपको लिखना है, ये लिख कर देखना है, ठीक है। आ जाइए अब इनवर्ड सप्लाई पे। अगर इनवर्ड सप्लाईज पे आप आते हो तो पहला, received a debit note in respect of inwards inward intrastate taxable supplies received in a financial year twenty twenty-one for the quantity difference as agreed. These inward supplies were used for all goods manufactured in a factory. Date of debit note is sixteenth October for all goods manufactured in a factory. मतलब सारे goods के लिए है, एंड यहाँ पर ये तो कॉमन ही हुआ फिर, ओके, ये तो जो हुआ वो कॉमन ही हुआ। तो और ये सिक्सटीन अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को आई। और क्या कहा गया कि ये डेबिट नोट्स उस सप्लाई से रिलेटेड है जो सप्लाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हुआ था। और नीचे जो उन्होंने नोट दिया है, accountant of company did not claim I T C in respect of debit note received for the reason that original purchase related to earlier year for which I T C claim eligibility was over. मतलब क्या? मतलब यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी वन का हम आईटीसी की टाइम लिमिट क्या है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का आईटीसी लेने की टाइम लिमिट है, आप यहाँ पे अगले साल के सबसिक्वेंट फाइनेंशियल ईयर के थर्टीएथ नवंबर या date of filing annual return whichever is earlier, तब तक आप ले सकते हो। और अभी हम कौन से पीरियड में हैं? अभी हम अक्टूबर तेईस में हैं। तो अकाउंटेंट का कहना था कि भाई ओरिजिनल सप्लाई ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन का था जिसकी डेबिट नोट अभी आई है, तो अगर इसकी डेबिट नोट अभी आई है तो हम इसका क्रेडिट अब नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि ओरिजिनल इनवॉइस का टाइम लिमिट जा चुका है। तो ये इंटरप्रिटेशन अकाउंटेंट का गलत है, क्योंकि अगर आपको सेक्शन सिक्सटीन फोर याद आता है तो ओरिजिनल इनवॉइस का और debit note, even though debit note उसका बच्चा है, ओके किसका बच्चा है? इनवॉइस का बच्चा है, लेकिन डेबिट नोट जो है ये सेपरेट सप्लीमेंट्री इनवॉइस माना जाता है। और जो ईयर में डेबिट नोट आई ओके, जो ईयर में डेबिट नोट आई वो ईयर में उसका आईटीसी मिलेगा या उसका मैक्सिमम टाइम लिमिट रहेगा। जो ईयर में डेबिट नोट आई उसका सब्सिक्वेंट फाइनेंशियल ईयर का नवंबर और date of annual return which is earlier. इसलिए ये डेबिट नोट का रिलेवेंट फाइनेंशियल ईयर जो रहेगा, relevant financial year twenty three twenty four रहेगा, ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर रहेगा। तो क्या हम इसका क्रेडिट ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं। तो जहां तक है अकाउंटेंट का इंटरप्रिटेशन पे आपने गलती मत कर देना, आपने पूरा रीजन बताना कि डेबिट नोट का क्रेडिट मिलेगा, ओके, और इसका टाइम लिमिट ओके जो ईयर में डेबिट नोट रिसीव हुआ उसके सब्सिक्वेंट फाइनेंशियल ईयर के ओके नवंबर एंड तक या डेट ऑफ एनुअल रिटर्न तक आप कभी भी ले सकते हो। इसलिए फोर लैक्स और ये इंट्रा है तो ये सी जी एस टी और एस जी एस टी का आपको आईटीसी मिलेगा। उसके बाद में solar panel installed in a factory for providing electricity to be use in the factory. Okay, solar panel install किया गया फैक्ट्री में, तो <clears throat> for electricity to be use in a factory intrastate, आपने फाइव लैक्स के सोलर पैनल खरीदे। अब जो सोलर पैनल इंस्टॉल हुए फैक्ट्री में फॉर जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी, तो यहाँ पे इस प्रॉब्लम में हमारे इंस्टीट्यूट ने लिया और मैं भी कन्विंस हूँ इस बात पे कि जो सोलर पैनल खरीदे गए और वो इंस्टॉल इन अ फैक्ट्री, तो section fifteen sorry fifteen seventeen five block credit, section seventeen five D के हिसाब से एनी गुड्स और सर्विस यूज फॉर कंस्ट्रक्शन, और कंस्ट्रक्शन में रिनोवेशन इंस्टॉलेशन वो भी आता है, तो एनी गुड्स और services use for construction of building other than plant and machinery, तो वो केस में यहाँ पे उसका आईटीसी नहीं मिलेगा। तो इन्होंने यहाँ पे जैसे सोलर पैनल और solar solar panel okay machinery में यूज नहीं हो रहे हैं, सोलर पैनल जो हमने लिए वो फैक्ट्री में इंस्टॉल हुए हैं, ओके, तो part of construction, construction includes innovation, repairs, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन, इंस्टॉलेशन। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो इन्होंने fifteen sorry section seventeen five D के तहत में यहाँ जहां तक है जो सोलर पैनल लाए गए वो सोलर पैनल ब्लॉक क्रेडिट में डाले और आईटीसी नहीं दिया गया। And yes, it's a totally correct treatment as per the definition of construction of immovable property, इसके आईटीसी आपको नहीं मिलेंगे। उसके बाद में next, purchase employees uniform for one thousand employee, interstate supply. Uniform worth rupees three lakhs were necessary to ensure the safety of the worker while carrying out the manufacturing activity. Remaining uniform worth rupees four lakhs were sometimes worn by employee outside the factory for personal purposes. तो सेवन लैक्स है, सेवन लैक्स में से थ्री लैक्स का आईटीसी उसको मिल जाएगा क्योंकि वो तो जरूरी था, और बाकी फोर लैक्स ये पर्सनल पर्पस के लिए अज्यूम किया गया इस प्रॉब्लम में, और आपने भी डोमिनेंट यूज उसका पर्सनल पर्पस है, तो ऐसे सिचुएशन में it's is use for personal purpose और फोर लाख का आईटीसी उसको नहीं दिया जाएगा। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि आरटीपी में इंस्टीट्यूट ने जो प्रिजम्पशन लिया है कि डोमिनेंट यूज पर्सनल पर्पस है इसलिए आईटीसी नहीं दिया जाएगा। ओके, हाँ, लेकिन अब आपका एक सवाल हो सकता है कि सर ये जो गुड्स यूज किया फॉर बिजनेस, हो सकता है कुछ फैक्ट्री के लिए या कुछ अदर देन फैक्ट्री के लिए, तो ऐसे सिचुएशन में तो आईटीसी ओके पार्ट पार्ट मिलना चाहिए। तो जहां तक देखा जाए तो इन्होंने थ्री लैक्स का ही आईटीसी दिया और ये तो यहाँ तक थ्री लैक्स का आईटीसी है। ओके, यहाँ थ्री लैक्स का आईटीसी तो पूरे बिजनेस के लिए यूज किया जा रहा है और मैंडेटरी है, पर फोर लैक्स का इन्होंने कंसीडर किया है फॉर फुल्ली पर्सनल पर्पसेस, क्योंकि प्रॉब्लम के वर्डिंग से बता रहे हैं कि भाई okay sometime, even though sometime बोला गया है, बट यहाँ पे वो पर्सनल पर्पस के लिए और उसके लिए यूज किया गया, इसलिए आईटीसी नहीं मिलेगा। पर यहाँ डिफरेंस इन ओपिनियन हो सकता है। आप ऐसा भी कर सकते हो कि सेक्शन सेवनटीन वन के हिसाब से okay inputs use for business and non business purpose, तो ऐसे केस में ये पार्टली पार्टली यूज किया तो आप पार्टली क्रेडिट ले सकते हो फोर लैक्स का, ऐसा आपका व्यू हो सकता है। पर मैं आपको कहूँगा कि इंस्टीट्यूट ने दिए गया अगर ये सवाल एग्जाम में आता है तो जैसा आरटीपी में दिया वैसा आपको फॉलो करना है और आपको थ्री लैक्स का ही लेना है, फोर लैक्स का आईटीसी नहीं लेना है। इसलिए अगर आप यहाँ पे आंसर में आते हो, देखिए, हाँ, अगर आप आंसर में आते हो तो डेबिट नोट जो मिला उसका thirtieth November of succeeding financial year जो है लास्ट डेट रहेगी सेक्शन सिक्सटीन फोर के हिसाब से, इसलिए उसके सी जी एस टी और एस जी एस टी के आईटीसी मिल जाएंगे। हमारा टेबल है computation of ITC admissible, तो ये आईटीसी मिल जाएगा। उसके बाद में सोलर पैनल उन्होंने okay that is use for construction of immovable property, इसलिए सेक्शन सेवनटीन फाइव डी में उसको ब्लॉक क्रेडिट में डाला और उसका नहीं दिया। जहां तक यूनिफॉर्म की बात है तो थ्री लैक्स का ही आई, उन्होंने यहाँ पे आईटीसी दिया हुआ है। So I T C on the uniform which are necessary to ensure the safety of the employee while carrying out the business activities available. However, uniform not provided for any safety purpose are construed as being used are construed as being used for personal consumption और I T C नहीं मिलेगा। लेकिन ये और यहाँ करेक्शन कर लेना, ये फिफ्टीन सेवनटीन फाइव ई रहेगा। सो पर्सनल पर्पस के लिए यूज किया गया इसलिए आपको आईटीसी नहीं मिलेगा। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो बी केयरफुल, इन्होंने कंस्ट्रूड यानी माना है कि भाई ये टोटली पर्सनल पर्पस के लिए, डिफरेंस इन ओपिनियन आ सकता है, but go with R T P, it's my suggestion. तो ऐसे केस में आपका जो आईटीसी आया fifty four thirty six thirty six आया। अब ये जो fifty four thirty six thirty six आपका जो आईटीसी आया है इसको मुझे डिवाइड करना पड़ेगा रूल फोर्टी टू के हिसाब से। अब रूल फोर्टी टू क्या कहता है आपको याद होगा तो T one T two T three, क्योंकि कैपिटल गुड्स तो कोई है ही नहीं, ओके जो भी है मेरा आ, ये भी इनपुट है जिसका मैं आईटीसी ले रहा हूँ, और डेबिट नोट भी मेरा जो आया है वो इनपुट का ही है, ओके तो इनपुट और इनपुट सर्विस का ही है, इसमें कोई कैपिटल गुड्स तो है नहीं, इसलिए मैं रूल फोर्टी टू लगाऊंगा। और रूल फोर्टी टू क्या कहता है, T one T two T three. तो टी वन क्या कहता है, एक्सक्लूसिवली एग्जम्प्ट या नॉन बिजनेस पर्पस के लिए होगा तो छोड़ दो। अगर एक्सक्लूसिवली, सुनिएगा, अगर एक्सक्लूसिवली यहाँ पे आ, आ, ये ब्लॉक क्रेडिट होगा तो छोड़ दो, टैक्सेबल होगा या कॉमन होगा, T one T two T three, तो T one T two T three आपको याद होगा। तो ये जो एक्सक्लूसिवली एग्जाम, नॉन बिजनेस और ब्लॉक क्रेडिट अगर ये हो गए तो उसको एक्सक्लूड कर दो। फिर सी वन यानी कॉमन ले लो। तो अगर आप आईटीसी देखते हो तो आईटीसी में जहां तक देखा जाए इसमें कोई ऐसा नहीं दिया है कि ये एक्सक्लूसिवली एग्जाम के लिए है, ये एक्सक्लूसिवली टैक्सेबल के लिए है, ये ब्लॉक क्रेडिट है, और जो ब्लॉक क्रेडिट है वो तो हम ले ही नहीं रहे हैं। ओके, जिसको भी हमने ब्लॉक क्रेडिट माना तो उसका हम ले ही नहीं रहे। मतलब ये जो क्रेडिट आया है fifty four thousand thirty six thirty six, ये प्योरली कॉमन क्रेडिट आया हुआ है, यानी ये डायरेक्टली सी टू है, यानी इसमें एक टी फोर भी नहीं है, एक्सक्लूसिवली फॉर टैक्सेबल सप्लाई वो भी नहीं दिया है, क्योंकि दोनों भी कॉमनली पूरा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के लिए यूज किया गया। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो fifty four thousand, thirty six thousand और थर्टी सिक्स थाउजेंड ये प्योरली कॉमन क्रेडिट है। अगर प्योरली कॉमन क्रेडिट है, जिसको मैं कहूँगा सी टू है, डायरेक्टली ये सी टू है, और ये कॉमन क्रेडिट है, यानी ये कॉमन क्रेडिट सी टू है, ये भी कॉमन क्रेडिट है यूनिफॉर्म का सी टू। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे डायरेक्ट आप ई बाय एफ का फॉर्मूला लगा सकते हो। ओके, ई बाय एफ का फॉर्मूला मतलब exempt turnover of the period divided by total turnover. अब एग्जाम टर्नओवर आपका क्या क्या है? एग्जाम टर्नओवर में आपके दो टर्नओवर आपको सामने आएंगे। एक टर्नओवर आएगा बिल्डिंग का। हाँ, मैंने आपको कहा sale of ware housing building ये एग्जाम सप्लाई माना जाएगा फॉर सेक्शन सेवनटीन थ्री, इसलिए बिल्डिंग का। और दूसरा इंटरेस्ट, इंटरेस्ट ये एग्जाम सप्लाई है लेकिन ई के कैलकुलेशन के लिए वो कंसीडर नहीं होगा। इसलिए अगर मैं बाइफर्केशन करूं तो थर्टी टू लैक्स ही मेरा ई आएगा, लेकिन मेरा टोटल जो आएगा, ध्यान से देखिएगा, मेरा टोटल टर्नओवर जो आएगा वो fifty nine lakhs fifty thousand आएगा। अब ये fifty nine lakhs fifty thousand कैसे आया दोस्तों? तो ये fifty nine lakhs fifty thousand, thirty two lakhs building के, थर्टीन लाख थर्टी थाउजेंड यहाँ पे। हाँ, अब बिल्डिंग का उतना ही लेना जितना स्टैम्प ड्यूटी के लिए है, ओके, इससे ज्यादा मत लेना, ई बाय एफ, तो आपका टर्नओवर उतना ही होगा जितना स्टैम्प ड्यूटी के लिए होगा। तो प्लस लैपटॉप और उसके packing, direct selling agent four lakhs वो भी रहेगा, प्योर लेबर सप्लाई वो भी रहेगा, कॉर्पोरेट गारंटी दिया वो भी आपकी टर्नओवर इन स्टेट में आएगा, और ई बाय एफ, एफ के कैलकुलेशन में इंटरेस्ट आएगा, ई में नहीं आएगा। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये ई में नहीं आएगा पर एफ के कैलकुलेशन में इंटरेस्ट कंसीडर होगा। तो इस तरह से आपका आईजीएसटी डिवाइड होगा और सीजीएसटी एसजीएसटी डिवाइड होगा, और डिवाइड होके इतना अमाउंट जो है आपका एट्रीब्यूटेबल टू एग्जाम सप्लाई है। तो ये attributable to exempt supply, okay, आपका तो आपका आईटीसी कितना रहा, तो चौवन और ये छत्तीस छत्तीस में से ये डिडक्ट हो जाए तो चौवन और ये लेस कर दो आप इसमें से, आईटीसी में से ही लेस कर दो तो आपका नेट आ जाएगा इतना, और ये नेट आईटीसी आपके पहले टेबल में चले जाएगा। तो ये आपका पहले टेबल में चले गया नेट आईटीसी, ये जो आपका मेन टेबल था ये टेबल में आपका नेट आईटीसी चले गया, और नेट आईटीसी यहाँ पे आने के बाद ओके ई कैश लेजर से इतना पेबल होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, फोर्टीन मार्क्स के लिए आ सकता है, पूरा प्रेजेंट करके देखना। और इस क्वेश्चन में पूरी कोशिश की गई कि सारी most of the important amendments cover हो जाए। इसमें अमेंडमेंट्स जो है कॉर्पोरेट गारंटी वाला भी अमेंडमेंट्स इसमें कवर कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो था आरटीपी में हमने यहाँ पे देखा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमने देखा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आ जाते हैं। Fortune three sixty five is online money gaming. भाई साहब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगेन ये क्वेश्चन अमेंडमेंट्स पे है। भाई आपने ऑनलाइन मनी गेमिंग कभी खेला है? नहीं खेला है ना, अच्छी बात है, पर उसके जीएसटी कैलकुलेशन आपको आने चाहिए भाई। तो लोगों को कहो कि खेलो खेलो, हम जीएसटी कैलकुलेशन करके देंगे। और इस बार रूल थर्टी वन ए तो पहले से था और थर्टी वन बी ओके यहाँ पे ऐड किया गया, स्पेशली ऑनलाइन मनी गेमिंग से रिलेटेड, कैसीनो से रिलेटेड वैल्यूएशन कैसे किया जाएगा। अमेंडमेंट्स आपने देखी होगी, पर अमेंडमेंट्स प्रैक्टिकली कैसे अप्लाई करेंगे, तो चलिए यहाँ क्वेश्चन ले लेते हैं, तो इसमें भी ये कवर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे वो क्या कहते हैं देखो, Fortune three sixty five is online money gaming platform operating from U A E. ओ हो, बाहर से ऑपरेट हो रहा है भाई साहब, बाहर से ऑपरेट हो रहा है। It provides its uh, users a platform to play and win money in different games. In different games कह रहे हैं, they are available on its portal. भाई अलग अलग गेम उनके पोर्टल पे है और अलग अलग पोर्टल पे खेलो, गेम खेलो, sorry different game on same portal खेलो, पैसा कमाओ, जीएसटी भी दो। In the month of December, player A, an unregistered person located in India, deposited ten thousand inclusive of G S T in a master wallet available on the portal of Fortune three sixty five. ये Fortune three sixty five U A E में था, सभी यूएई में बैठे हुए हैं ओके गेम चलाने वाले, क्योंकि टैक्स फ्री कंट्री थी, पर अब वो टैक्स फ्री कंट्री नहीं रही, उन्होंने भी कॉर्पोरेट टैक्स लगा दिया है नाइन परसेंट के हिसाब से। तो चलिए, तो जहाँ तक देखा जाए तो यूएई में कंपनी थी, बाहर वाली कंपनी थी, ऐप चला रही थी, खेलो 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 और खेलो, यहाँ पे इंडिया के लोग खेल रहे थे, टाइम पास कर रहे थे। और तो बंदे ने दस हज़ार रुपये डाले inclusive of G S T. Subsequently following transaction were taken place by a player A in the said month. Wallet में डाल दिए दस हज़ार रुपये, फिर वो ट्रांजेक्शन कर रहा है। Player A utilizes the amount of two thousand from master wallet toward playing virtual racing game on the portal. As a winning amount ten thousand was credited to master wallet. पैसे जीत गया भाई साहब, दो हज़ार लगा, दस हज़ार रुपये मिल गए, और वर्चुअल ऑनलाइन गेम था और ऑनलाइन गेम में पैसा जीत गया।
ठीक है, तो अब ये एक ट्रांजेक्शन हुआ, देखते हैं अब क्या होता है। दूसरा, on another portal operated by Fortune three sixty five in the name of Bet one eighty. अच्छा, दूसरा एक पोर्टल था, वैलेट में पैसा, वैलेट का पैसा कोई भी पोर्टल कोई भी गेम में यूज करो, तो बेटिंग वाला एक गेम था Bet one eighty. Player A place a bet of face value eleven thousand, okay, face value दी है eleven thousand on an international wrestling match. Okay, the amount of such bet was paid by master wallet player A. However, he lost the bet and hence a bet amount eleven thousand will be applicable. Taxes was transferred from the master wallet. अच्छा, पैसा भी टैक्स भी उसके मास्टर वैलेट से गया। Now next, player A transfer the balance amount from master wallet to his bank account. भाई बाकी का पैसा अब नहीं खेलना मुझे, जाओ मैं नहीं खेलता, बाकी का पैसा मुझे वापस कर दो। Assume all the above transactions are exclusive of G S T unless otherwise specified. ठीक है, Rate of G S T is twenty-eight percent. Please ignore the bifurcation of G S T amount of okay, C G S T, S G S T, I G S T. अब भाई सिंगल G S T से कैलकुलेट करके तो बाइफर्केशन करने की जरूरत नहीं है। Based on information provided above, answer the following briefly. पहला, compute total G S T payable on aforesaid given transaction. G S T कौन से ट्रांजैक्शन पे आएगा? Determine net amount transferred by player A to his bank account after aforesaid transaction. कितना वो अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करेगा? Ascertain whether Fortune three sixty is required to obtain registration under G S T in India. Will your answer be different if player is a player A is uh, registered under G S T in India? बाप रे, इतना सारे क्वेश्चन पूछते हैं क्या? बहुत सारे क्वेश्चन पूछ लिए। ओके, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आ जाएगी आपको। तो दोस्तों जहां तक देखा जाए तो मैं आपको ये बता दूं, देखो पहली बात तो यहाँ पे दो मेन एक्टिविटी हुई जिसके ऊपर जीएसटी आएगा। एक ऑनलाइन मनी गेमिंग जिसमें दस हजार रुपये डाला गया, और दूसरा बेटिंग हुआ, बेटिंग में पैसा यूज किया गया वैलेट का। अब जो सवाल ये कि जो कमाया गया उसके ऊपर जीएसटी आता है क्या? तो नहीं, मैं अभी रूल आपको बताऊंगा। जो आपने कमाया उसके ऊपर जीएसटी नहीं है, लेकिन जो खेला उसके ऊपर जीएसटी है। हाँ, खेलने में जो विनिंग प्राइस है और विनिंग प्राइस से खेला, सुनिएगा, विनिंग प्राइस पे खेला तो उस पर जीएसटी नहीं है। ओके, अब दूसरी बात यहाँ पे थोड़ा मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन जहां तक देखा जाए तो ये दस हजार रुपये आया और दस हजार रुपये फिर वैलेट में आ गया, और वैलेट से फिर दूसरे आ, उसने गेम में लगाया, सेम गेम नहीं खेला भाई साहब, दूसरा गेम खेला। ओके, तो वहां वापस ग्यारह हजार रुपये लगाया, तो उसके ऊपर जो यहाँ पे जीएसटी आएगा वो ऑनलाइन मनी गेमिंग पे आएगा और दूसरा बेटिंग पे आएगा, क्योंकि बेटिंग उसने वैलेट से पैसा निकाल के खेला। तो चलिए पहले देख लेते हैं रूल क्या कहता है। वेरी गुड, रूल पे आते हैं। हम्म अगर आपको रूल थर्टी वन ए याद होगा तो रूल थर्टी वन ए कहता है कि लॉटरी होगी तो लॉटरी के केस में higher of the following amount आपको वैल्यू लेना पड़ेगा, और लॉटरी के केस में आपको इंक्लूसिव वैल्यू लेना पड़ेगा ऑलवेज, यानी लॉटरी के फेस वैल्यू या notified value by the notified value in the official gazette by the organising state. Okay, तो जो भी फेस वैल्यू होगी या नोटिफाइड वैल्यू होगी into hundred divided by one twenty eight, और इसमें से जो हायर होगा वो वैल्यू आपकी वैल्यू कंसीडर किया जाएगा for the purpose of G S T. In short okay, inclusive of G S T लिया जाएगा, फेस वैल्यू या notified value whichever is higher into hundred divided by one twenty eight. लेकिन अगर बेटिंग, गैम्बलिंग, हॉर्स रेसिंग होगा तो उसकी value hundred percent of face value रहेगी, वो इंक्लूसिव नहीं माना जाएगा। यानी जो भी फेस वैल्यू होगा बेटिंग, बेटिंग अगर यहाँ ग्यारह हजार रुपए का लगता है तो ग्यारह हजार पर जीएसटी आएगा, इलेवन थाउजेंड रुपीज पे जीएसटी आएगा if betting okay for eleven thousand. ठीक है, उसके बाद में थर्टी वन बी अभी ऐड किया गया। अब ये थर्टी वन बी क्या कहता है, अगर ऑनलाइन मनी गेमिंग होगा तो whatever the total amount paid or payable or deposited with the supplier by way of money or money worth, okay, including virtual digital asset, मतलब बिटकॉइन वगैरह आपने यूज किए होंगे by on the behalf of player, वो वैल्यू लिया जाएगा। ठीक है, तो जो भी आपका टोटल अमाउंट डिपॉजिटेड, अब गिवन केस में क्या है, अमाउंट जो डिपॉजिट हुआ वो इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी हुआ है, तो वो आप टोटल मत लेना, उसमें से जीएसटी हटाना पड़ेगा। तो जीएसटी हटाकर जो वैल्यू आएगी, क्योंकि उन्होंने खुद कहा है इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी, अगर वो कहते हैं कि ten thousand deposited and that is exclusive of G S T, तो हम टेन थाउजेंड पे जीएसटी लेते हैं, पर उन्होंने इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी बोला है, तो वहां डिपॉजिटेड अमाउंट जो है, ओके, तो अमाउंट पेड और पेएबल टू और deposited with the supplier by way of money और money worth in related to in relation to supply, तो वो हमको इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी, तो उसमें से जीएसटी हटाना पड़ेगा। हाँ, नेक्स्ट क्या कहते हैं, अमाउंट रिटर्न और refunded by the supplier by any reason shall not be deductible. हाँ, अब देखो आप, आपको पैसा वापस किया, समझ लो आपने टेन थाउजेंड डिपॉजिट किया जिसमें जीएसटी भी इंक्लूडेड है, सो अप्रोक्सीमेटली समझ लो आपका amount seven thousand eight thousand okay deposit हुआ खेलने के लिए। अब उसमें से आपने खेला और बचा हुआ पैसा आपको वापस किया, तो जो बचा हुआ पैसा आपको वापस किया वो जीएसटी कैलकुलेशन से डिडक्ट नहीं होगा। जितना आपने डिपॉजिट किया एक बार लग गया जीएसटी जो लग गया, जो वापस हुआ वो कैलकुलेशन से डिडक्ट नहीं होगा। और उसके बाद में एक नीचे एक्सप्लेनेशन है, और ये एक्सप्लेनेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये कैसीनो के लिए भी उन्होंने लगभग सेम प्रिंसिपल दिए, ओके, जितने के आपने टोकन, चिप्स, कॉइन्स वगैरह लिए या जितना अमाउंट आपने डिपॉजिट किया, ओके, वो कंसीडर होगा और जो वापस मिला वो डिडक्ट नहीं होगा, डिडक्ट नहीं होगा। For the purpose of thirty rule thirty one B and thirty one C, the amount received by the player by winning of any event including game, scheme, competition or any other activity or process which is used for playing the said used for playing by the said player in further event without withdrawing shall not be considered as amount paid to, to or deposited with the supplier by or on the behalf of said player. मतलब क्या? मतलब अगर उसको जो पैसा मिला ध्यान सुनिएगा, अगर उसको जो विनिंग का पैसा मिला वो विनिंग का पैसा पे जीएसटी नहीं आएगा, विनिंग के पैसा पे जीएसटी नहीं आएगा। ओके, और वो वो विनिंग के पैसे से फिर से खेलता है। और वो आगे क्या कहते हैं, shall not be consider as amount paid to और deposited with the supplier by और on the behalf of said player. तो जो विनिंग का पैसा मिला उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। अच्छा, अब वो विनिंग का पैसा सेम गेम खेलता है, ओके, विनिंग का पैसा आया और वो सेम गेम खेलता है, समझ लो ऑनलाइन मनी गेमिंग ही खेलता है और वो सेम गेम खेल रहा है, और तो फिर से जीएसटी नहीं आएगा। ओके, विनिंग का पैसा आया और सेम गेम खेलता है तो फिर से जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन वो विनिंग के पैसे से वो गेम बदल देता है। सुनिएगा, उसके वैलेट में पैसा आ गया और वैलेट के में पैसा आने के बाद वो जो है यहाँ पे दूसरा गेम यानी बेटिंग लगाता है, तो फिर वो सेपरेट ट्रांजेक्शन माना जाएगा। तो यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं जो कह रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट है। अगर वो दस हजार कमाता और वो दस हजार वापस सेम गेम खेलता, यानी उसके वैलेट में नहीं आता और वापस वो सेम ही गेम खेलता, तो फिर उसके ऊपर फिर से जीएसटी नहीं लगता, जो इनिशियल डिपॉजिट है वही जीएसटी लगता। लेकिन इसने इसके वैलेट में पैसा आ गया और वैलेट में पैसा आने के बाद इसने बेटिंग के लिए लगाया तो फिर जीएसटी आ जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में बेटा जहां तक देखा जाए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पहला जो अगर आप आंसर देखते हो, अच्छा तो लो कैलकुलेटर, आप आप कैलकुलेटर लो दो मिनट के लिए, मैं भी लेता हूँ। हाँ, तो इसने डिपॉजिट किया, रेट ट्वेंटी एट परसेंट लेना है आपको, तो ten thousand inclusive of G S T deposit किया, तो ये टेन थाउजेंड पे जीएसटी कितना आ जाएगा, तो ये ten thousand into twenty eight, पहले तो ले लेते हैं वैल्यू क्या होगी, तो ten thousand into hundred divided by one twenty eight, तो आपकी वैल्यू आ जाएगी seven eight one two point five और आपका जीएसटी आ जाएगा माइनस टेन थाउजेंड, तो आपका जीएसटी आ जाएगा two one eight seven point five, ये आपका जीएसटी आ गया। दूसरा, उसने कमाया हुआ पैसा बेटिंग के लिए लगाया, तो कमाया हुआ पैसा दूसरे गेम में लगाया, सेम गेम में खेलता तो जीएसटी नहीं आता, पर उसने बेटिंग के लिए, क्योंकि उसके वैलेट में पैसा आया और फिर गेम चेंज किया, बेटिंग के लिए लगाया, तो बेटिंग में रूल थर्टी वन ए लग जाएगा या रूल थर्टी वन बी लग गया, और रूल थर्टी वन बी के हिसाब से वैल्यू आ गई। अब रूल थर्टी वन ए के हिसाब से, थर्टी वन ए के हिसाब से वैल्यू क्या रहेगी, तो थर्टी वन ए के हिसाब से वैल्यू जो रहेगी टोटल फेस वैल्यू रहेगी, मतलब eleven thousand into twenty eight percent, इतना आपको जीएसटी लग जाएगा इंटू ट्वेंटी एट परसेंट। तो यहाँ पे sorry eleven thousand into twenty eight percent यानी थ्री जीरो एट जीरो इतना जीएसटी लग जाएगा। ठीक है, अब उसके वैलेट का पैसा आना जाना फंड फ्लो निकाल लेते हैं। ओके, उसके वैलेट में पहले उसने डिपॉजिट किया टेन थाउजेंड, उसमें से लेस जीएसटी कटा, वो टेन थाउजेंड का टू वन एट सेवन का जीएसटी पॉइंट फाइव ये कटेगा। फिर वापस ऐड हुए, उसने कमाया दस हज़ार रुपये, ओके सॉरी, उसमें से टू थाउजेंड उसने Minus two thousand, two thousand का उसने खेला, ओके टू थाउजेंड का उसने ऑनलाइन मनी गेमिंग यहाँ पे पैसा लगाया, उस पर वो जीता दस हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये आ गए, ठीक है। फिर आ, ये जो है बेट लगाई इलेवन थाउजेंड की उसने, उस पर जीएसटी, हाँ इलेवन थाउजेंड पे G S T three zero eight zero, three zero eight zero ये कट हुआ उसका, उसके वैलेट से पैसा आना जाना चालू है, और अब उसके वैलेट में बचा हुआ कितना पैसा आएगा, तो ये कैलकुलेशन करो यहाँ पे। Okay, ten thousand minus two one eight seven point five minus two thousand plus ten thousand minus eleven thousand minus three thousand, यानी one eight one two point five, one eight one two point five इतना पैसा उसको वापस मिलेगा। आंसर देखो, मैंने भी नहीं देखा अभी तक। वन सेवन थ्री टू कहाँ गड़बड़ हुई, टेन थाउजेंड डिपॉजिट हुआ, मेरे कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ हुई। Two one eight eight, ten thousand into twenty eight divided by one twenty eight, two one eight eight बराबर है, पेमेंट फॉर वर्चुअल रेसिंग बराबर है ten thousand eleven three zero. फिर मेरे कैलकुलेशन में गड़बड़ हुआ कुछ तो भी, वन सेवन थ्री टू, बाकी हमारा कॉन्सेप्ट बराबर है, कैलकुलेशन में कहीं गड़बड़ हो गया है, ठीक है। वन सेवन थ्री टू उसके वैलेट से आएगा, चलिए कोई बात नहीं। उसके बाद में नेक्स्ट अगर यहाँ पे हम देखते हैं तो जहाँ तक देखा जाए, सॉरी ये क्वेश्चन पे वापस आ जाओ। हाँ, इनिशियल डिपॉजिट उसका जीएसटी निकल गया, उसका G S T two one eight eight निकल गया, betting betting hundred percent of value यानी थ्री जीरो एट जीरो उसका जीएसटी निकल गया इलेवन थाउजेंड का। उसके बाद में उन्होंने कहा था कि ऑनलाइन मनी गेमिंग को कंपलसरी रजिस्ट्रेशन है, तो यस बेटा, अभी ओके सेक्शन ट्वेंटी फोर में यहाँ पे इलेवन ए ऐड हुआ है और ऑनलाइन मनी गेमिंग अगर बाहर से इंडिया में प्रोवाइड हो रहा है तो मैंडेटरी बेसिस पे उनको रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है। और उसके बाद में यहाँ और एक क्वेश्चन उन्होंने पूछा है, हाँ, उनको रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है। और यहाँ एक और अमेंडमेंट हुई है कि ऑनलाइन मनी गेमिंग अगर बाहर से इंडिया में प्रोवाइड हो रहा है तो वो सिचुएशन में, अब ये वाला पॉइंट समझ लो, ये वाला पॉइंट ठीक है, एक है O I D A R service और एक है online money gaming, online money gaming. अब O I D A R services ऐसा है कि अगर ये एन टी ओ आर को दिया गया, section fourteen of I G S T act कहता है एन टी ओ आर को दिया गया, तो ऐसे केस में यहाँ पे फॉरवर्ड चार्ज में O I D A R India में आके टैक्स पे करेगा, और ये अगर रजिस्टर्ड को दिया गया तो आर सी एम लग जाएगा अगर बाहर से सर्विस इंडिया में आई। लेकिन ऑनलाइन मनी गेमिंग को ऐसा नहीं है। ओके, ये सेक्शन फोर्टीन ए ऐड किया गया। ओके, और ऑनलाइन मनी गेम को ऐसी नहीं, एनी पर्सन को दो, एनी पर्सन को दो, रजिस्टर्ड को दो या अनरजिस्टर्ड को दो, एनी पर्सन को दो, टैक्स सप्लायर को ही देना पड़ेगा, टैक्स सप्लायर को ही देना पड़ेगा, वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, तो ये वाला पॉइंट भी यहाँ पे कि ओ I D R में एन टी ओ आर को दिया तो फॉरवर्ड चार्ज में वो इंडिया में रजिस्ट्रेशन करवा के या उसका रिप्रेजेंटेटिव इंडिया में रजिस्ट्रेशन करवा के टैक्स देगा, रजिस्टर्ड को दिया तो आर सी एम लगता है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। फोर्टीन ए जो नया ऐड किया गया, ऑनलाइन मनी गेमिंग किसी को भी इंडिया में सर्विस दे, ओके, यहाँ सप्लायर ही इंडिया में आके टैक्स देगा और इंडिया में वो रजिस्ट्रेशन करवाएगा। ओके, तो supply supplying service in India shall liable to obtain registration compulsorily, and अगर ए ने रजिस्ट्रेशन भी लिया हो तो भी आंसर चेंज नहीं होगा। ओके, सप्लायर को ही टैक्स देना पड़ेगा। तो ये था, जहां तक देखा जाए हमने ऑनलाइन मनी गेमिंग से रिलेटेड एक बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे देखा, question number fourteen, question number fourteen. कहीं ये मेरी कैलकुलेशन ही मिस्टेक थी, एक बार चेक कर लेना। यहाँ एट एट लिया उन्होंने, मेरी कैलकुलेशन मिस्टेक थी, वो कहीं तो चेक कर लेना। चलो डन। Now अब आ जाओ आप क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। Bindusara commences the business of supplying taxable goods locally within the state of Rajasthan in April. ठीक है, supplying taxable goods locally in Rajasthan in the month of April. April में उसने नया बिजनेस चालू किया और नाम है बिंदुसारा। चलो भाई बिंदुसारा, ओके अच्छी बात है, तूने अप्रैल में चालू कर दिया बिजनेस और राजस्थान में तू बिजनेस कर रहा है। He is not yet registered under G S T. ओ यार क्या कर रहा है, अभी तक जीएसटी में रजिस्टर्ड ही नहीं है ये। Now its aggregate turnover reaches to eight lakhs by the end of the month June. Eight lakhs का टर्नओवर ओके जून एंड तक कर लिया, अच्छा बिजनेस चल रहा है भाई, आठ लाख का टर्नओवर कर लिया। Bindusara start exploring the option to sell the goods supplied by him within the Rajasthan on popular within Rajasthan on popular electronic commerce platform E Vastu store by listing the goods on the said platform.
ओहो, ओके, ई ईसीओ अपॉइंट कर रहा है वो e Vastu store by listing the goods on the said platform, E C O लगाना चाहता है। चलिए, he approaches you to advise following issue in this regard, हमारे पास आया है। ओके, तो यहाँ पे उनको जो है एडवाइस देना है और चेक लेना है हमें <laughs> हमारे फीस का। Bindusara wishes to continue his business without registering under G S T since it will enhance the compliance burden under G S T law. Can supply of goods through e-Vastu store without obtaining G S T registration? You are required to advise him. अरे ये तो आप एडवाइस तभी कर सकते हो जब रिसेंट अमेंडमेंट्स आपने पढ़ी होगी। अगर रिसेंट अमेंडमेंट्स आपने पढ़ी होगी तो वो पहले आपको समझा देता हूँ। दूसरा, discuss the G S T implication in case of Bindusara supplies the goods through E C O platform. Discuss the G S T implication in case of Bindusara supplies the goods through electronic commerce platform e Vastu store. हाँ, ई वास्तु स्टोर का जीएसटी इम्प्लीकेशन क्या होगा तो वो भी हमें बताओ। चलिए थोड़ा मैं आपको ये समझाना चाहूँगा, एक अमेंडमेंट हुई, अच्छी अमेंडमेंट है इस बार की, और ये अमेंडमेंट आपको पढ़ के जाना है। सेक्शन चौबीस आपको याद आ रहा है क्या? अरे वो ओके, सेक्शन चौबीस बड़ा प्यारा सेक्शन चौबीस था। वो कहता था कि कुछ लोगों को कंपलसरी रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। ओके, थ्रेशोल्ड कितना भी हो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। उसमें नाइन नंबर की एक एंट्री थी, पता नहीं आपको याद होगी कि नहीं होगी, नहीं होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं, अभी मेरे साथ याद कर लो। ओके, तो जब उठे तब सवेरा। The person who supply the goods or service or both other than supply specified under section nine five through a electronic commerce operator who is required to collect tax at source under section fifty-two. तो इसका मतलब क्या है? इस इसका मतलब देखो, इंडिया में क्या किया हमारे जीएसटी लॉ ने ईसीओ को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक नाइन फाइव का ईसीओ और एक सेक्शन बावन का ईसीओ। ओके, और जो यहाँ पे टीसीएस डिडक्ट करता है, जो यहाँ पे क्या टीसीएस डिडक्ट करता है। अगर कोई सप्लायर नाइन फाइव के ईसीओ के थ्रू सप्लाई करता है, किसको सप्लाई करता है? रिसिपिएंट को, तो पूरा टैक्स हंड्रेड परसेंट टैक्स कौन देगा? नाइन फाइव देगा। और ये जो अप्लाई होता है वो सिर्फ सर्विसेज के लिए अप्लाई होता है। नाइन फाइव में सिर्फ नोटिफाइड सर्विसेज ही है, गुड्स है ही नहीं, लो कर लो बात। ओके, यहाँ तो गुड्स है ही नहीं, और हमारा प्रॉब्लम में गुड्स सप्लाई हो रहा है। ओके, सो यहाँ पे बिंदु सरा ही था ना, जो भी सरा होगा। ओके, तो जहाँ तक देखा जाए तो वो तो गुड्स सप्लाई कर रहा है अप्रैल से, तो सर्विस तो नाइन फाइव पिक्चर में आई नहीं, आएगा ही नहीं। पर आपके नॉलेज के लिए बता देता हूँ, ओके, आपके नॉलेज के लिए बता देता हूँ कि यहाँ पे नाइन फाइव के थ्रू नाइन फाइव में सप्लायर को रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं है जब तक उसका थ्रेशोल्ड क्रॉस नहीं होता है। अगर वो नाइन फाइव के ईसीओ के थ्रू सप्लाई करते हैं तो सप्लायर को कंपलसरी नहीं है रजिस्ट्रेशन जब तक थ्रेशोल्ड क्रॉस नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे क्या कहा गया, सप्लायर और रिसिपिएंट। अगर कोई सप्लायर, ध्यान में रखना, अगर कोई सप्लायर ऐसे ईसीओ के थ्रू सप्लाई कर रहा है जो क्या कट कर रहा है, टीसीएस कट कर रहे हैं, तो यहाँ पे सेक्शन चौबीस, ओ भाई साहब सेक्शन चौबीस और कौन सा मैं भी भूल गया क्या एंट्री था, नाइन। ओके, तो सेक्शन चौबीस नाइन जो है ये कहता है इनको, इस सप्लायर को कंपलसरी रजिस्ट्रेशन लेने पड़ेंगे, कंपलसरी रजिस्ट्रेशन लेने पड़ेंगे। ओके, ये समझा कि नहीं समझा? तो वो सप्लायर गुड्स का हो या सर्विस का हो, लेकिन इसमें पहले से एक एक्सेप्शन था, और पहले से एक्सेप्शन था कि अगर आप सप्लायर ऑफ सर्विसेज हो गए, ओए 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 सुन सुन सुन, अगर आप सप्लायर ऑफ सर्विसेज हो गए और आप ऐसे ई सी ओ के थ्रू सप्लाई कर रहे हैं जो टी सी एस कट करेंगे, तो सप्लायर ऑफ सर्विस हो गए तो उनको पूरा थ्रेशोल्ड मिलेगा और उनको रजिस्ट्रेशन करवाने की जरूरत नहीं। ये एक्सेप्शन पहले से था सप्लायर ऑफ सर्विस को। ना इस बार क्या ऐड कर दिया उन्होंने, इस बार ऐड कर दिया सप्लाई ऑफ गुड्स को। ओके, सप्लाई ऑफ गुड्स को भी एक्सेप्शन में ऐड कर दिया। ओके, और सप्लाई ऑफ गुड्स है ना, अब कोई छोटा बिजनेसमैन होगा, ओके, जो अनरजिस्टर्ड होगा, वो भी चाहता है कि ई सी ओ के थ्रू बिजनेस करे। ओके, तो तो मोदी जी कहते कर भाई कर, ओके, यहाँ पे तू ई सी ओ के थ्रू बिजनेस कर। तो जहां तक देखा जाए अब गुड्स वालों को भी एक्सेप्शन में डाल दिया गया, लेकिन गुड्स वालों के लिए दुनिया भर के रिस्ट्रिक्शंस डाले गए। गुड्स वालों के, सर्विस वालों के लिए नहीं, गुड्स वालों के लिए रिस्ट्रिक्शंस डाल दिए गए दुनिया भर के। क्या रिस्ट्रिक्शंस डाले गए देखो, तो उन्होंने एक्सेप्शन डाला गया और क्या, person making the supplies of the goods, ये नोटिफिकेशन नंबर याद नहीं रहेगा आपको तो भी मैं बता देता हूँ, thirty four by twenty twenty three. Person making the supplies of goods through E C O who is required to collect tax at source an aggregate turnover not exceeding twenty lakhs or forty lakhs or ten lakhs, whatever it may be, in preceding financial year or current financial year, subject to following conditions. Such person shall not make a interstate supply of goods. हाँ, सर्विस के लिए कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं भाई साहब, पर गुड्स के लिए है कि ये जो उनको अलाउ किया वो लोकल के लिए अलाउ किया। मतलब जब ये अमेजॉन के थ्रू सप्लाई करेंगे, फ्लिपकार्ट के थ्रू सप्लाई करेंगे तो लोकल सप्लाई कर सकते हैं, इंटरस्टेट सप्लाई नहीं कर सकते। Okay, shall not make a supply of goods through E C O in more than one state or U T. मतलब पहले तो खुद का सप्लाई भी इंट्रा ही करेंगे, खुद का उनका इंटर नहीं होना चाहिए, साथ साथ में ई सी ओ के थ्रू सप्लाई जो करेंगे वो भी वो भी सेम स्टेट में करेंगे, इंटरस्टेट नहीं होना चाहिए। ओके, इंटरस्टेट नहीं होना चाहिए, बी केयरफुल, इंटरस्टेट नहीं होना चाहिए। ओके, वो अगर सप्लाई करेंगे so shall not be more than one state, मतलब सेम इंट्रा ही करेंगे, यानी खुद का सप्लाई भी इंट्रा होना चाहिए, ई सी ओ का सप्लाई भी इंट्रा होना चाहिए। Shall required to have a PAN, इनके पास पैन होना चाहिए। Shall declare on common portal their PAN, address and state. Okay, common portal पे ये सारी बातें उनको डिक्लेयर करनी पड़ेगी। अरे सर वो तो अनरजिस्टर्ड है, अनरजिस्टर्ड के बाद भी डिक्लेयर करना पड़ेगा। ओके, इनको एनरोलमेंट नंबर मिलेगा, ओके, फ्रॉम कॉमन पोर्टल, वो enrolment number, okay, shall not be granted more than one enrolment number in a state, एक ही एनरोलमेंट नंबर मिलेगा उनको स्टेट वाइज। ओके, क्योंकि वो लोकल सेल ही करते तो एनरोलमेंट नंबर मिलेगा। ओके, और ई सी ओ की ये जिम्मेदारी रहेगी कि जब तक इनके पास एनरोलमेंट नंबर नहीं है तब तक ये कोई गुड सेल नहीं करने देंगे। और जैसे ही ये लायबल टू रजिस्टर्ड हो गया और रजिस्ट्रेशन करवा लिया, क्योंकि इनका टर्न ओवर बीस लाख, चालीस लाख या दस लाख जो भी होगा वो क्रॉस हो गया, तो उनका एनरोलमेंट नंबर ऑटोमेटिकली सीज हो जाएगा। ओके, वो नॉर्मल रजिस्ट्रेशन में आ जाएंगे। ये सारी कंडीशन लर्न कर लेना, लर्न कर लेना भाई। ओके, और यही कंडीशन लिखनी है हमारे, यही एडवांस देना है और हमें पैसा लेना है भाई। बिंदु सदा, ओके, तू कर सकता है सप्लाई बिना रजिस्ट्रेशन के, तू सप्लाई कर सकता है। तेरा टर्नओवर आठ लाख ही है और पिछले साल तेरा बिजनेस ही नहीं था, ये साल भी टर्नओवर तेरा थ्रेशोल्ड के नीचे है, ऐसे केस में तू गुड सप्लाई कर सकता है ई सी ओ के थ्रू बिना रजिस्ट्रेशन का। तो ऐसे केस में तुझे वो सारी कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ेगी, वो सारी कंडीशंस आपको लिखनी पड़ेगी। ओके, ये एडवाइस दो। और पर जो ई सी ओ है, ई सी ओ पे क्या जिम्मेदारी है, तो उसने यहाँ पे जी एस टी आर eight में, यहाँ देखो आ, ये तो हुआ हमारा ये प्रॉब्लम, बड़ा लंबा प्रॉब्लम था ये भाई साहब, अरे ख़त्म तो हो जा। हाँ, जहाँ तक बिंदुसरा जो है वो ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू बेच सकता है। ट्वेंटी फाइव नाइन कहता है कि पहले तो ninety five twenty five nine लिखो कि भाई सप्लायर जो ऐसे ई सी ओ के थ्रू सप्लाई कर रहा है जो टी सी एस करेंगे तो मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन है, और अभी इसको एक्सेप्शन लाया गया। ओके, और उसका aggregate turnover in preceding financial या करंट फाइनेंशियल ईयर थ्रेशोल्ड से नीचे होगा तो वो सप्लाई कर सकता है, उसको रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं है। सारी कंडीशन जो मैंने बताई वो लिखो। ओके, ये लर्न करके जाओ सारी कंडीशंस। ओके, और वो आपको लिखना है। Where such person is subsequently granted registration, ये भी हमने देखा। बी वाला कहता है Bindusara is not required to obtain registration under G S T, there shall be no G S T implication on the supplies made by him through E C O. हाँ, लेकिन ई सी ओ को उसको G S T R eight में ओके उसकी डिटेल देनी पड़ेगी। E C O has to give your details in G S T R eight. अगर ई सी ओ ने G S T R eight में डिटेल्स नहीं दी तो उसके ऊपर पेनल्टी आ सकती है। ओके, तो चलिए ये था बिंदुसरा का क्वेश्चन। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, अमेंडमेंट्स पे क्वेश्चन है, करके जाना भाई साहब, अमेंडमेंट पे क्वेश्चन है, ये करके जाना। तो हमने इस तरह से बिंदुसरा का क्वेश्चन कंप्लीट किया, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा हो गया। ठीक है, अब आ जाइए आप क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। A Limited is registered under G S T in Rajasthan, Delhi, Haryana and Punjab. ओ भाई साहब कितना बिजनेस करेगा, राजस्थान में भी है, दिल्ली में भी, हरियाणा में भी, पंजाब में भी है। Due to closure of business activity in Rajasthan with effect from the May thirty one twenty three, A Limited file an application for cancellation of registration before Judicial Tax Authority of Rajasthan. भाई कैंसिल करवा रहा है, क्यों, क्या हो गया, बिजनेस चला ही नहीं भाई साहब का, तो कैंसिल करवाना है उसको। The application for cancellation of registration was filed on thirtieth June. Thirtieth June को एप्लीकेशन दे दिया। Registration was suspended with the immediate effect okay on June thirty twenty twenty three by the Judicial Tax Authority. अभी कैंसिल नहीं किया, इमीडिएट इफेक्ट से सस्पेंड कर दिया गया। Final order of cancellation was dated, order I July thirty one को। You are required to advise A Limited regarding last date of filing the final return by it in Rajasthan. Further, A Limited also registered as a I S D in Rajasthan. Said registration was cancelled with effect from June thirty, two thousand twenty, sorry twenty twenty-three with an order dated July thirty-one. Advise whether the final return required to file upon cancellation of I S D registration by A Limited. If yes, what is the due date of filing the said final return? अब देखो, सबसे पहले तो फाइनल रिटर्न कब देना चाहिए, तो फाइनल रिटर्न के सेक्शन में आ जाओ। ओके, अगर आपको याद होगा फाइनल रिटर्न हमने कब देना चाहिए, आ जाओ आ जाओ बुक ओपन करो, रिटर्न चैप्टर में जाओ, और रिटर्न चैप्टर में जाने के बाद आपको फाइनल रिटर्न की प्रोविजन दिखेगी। फाइनल रिटर्न में अगर आप आते हो तो आपको एक सेक्शन दिखेगा, सेक्शन फोर्टी फाइव। ओके, forty five में आ जाओ, फाइनल रिटर्न। फाइनल रिटर्न जो होगा तो आपको थ्री मंथ्स कब देना पड़ता है, ओके जीएसटीआर टेन में देना पड़ता है।
G S T R ten में देना पड़ता है और three months from the date of cancellation और date of order of cancellation. Okay, तो जहां तक है तीस जून को सस्पेंड किया था, ओके, और ऑर्डर आया जुलाई थर्टी वन से, तो हेंस फाइनल रिटर्न। ओके, तो अब देखो वर्डिंग क्या है, डेट ऑफ कैंसलेशन और date of order of cancellation. अब गिवन केस में डायरेक्ट ऑर्डर की डेट दी हुई है हमें, इसलिए ये बात का ख्याल रखना। अगर ऑर्डर में ऐसा लिखा जाता कि this registration is cancelled from thirtieth June, तो हमें क्या लेना पड़ता, ओके which is later, तो फिर ऑर्डर लेना पड़ता। पर थर्टीएथ जून को सस्पेंड हुआ, थर्टीएथ जून को सस्पेंड हुआ और order I, whichever is later, order आई, तो जब ऑर्डर आई जुलाई थर्टी वन को, तो वहां से थ्री मंथ्स आपको लेना पड़ेगा और वहां से थ्री मंथ्स में ओके वो कैंसिलेशन होगा। Since I S D is not required to furnish return under section thirty nine one, हाँ ये वाला पॉइंट बड़ा ओके ट्रिकी पॉइंट था। क्या I S D को भी फाइनल रिटर्न देना पड़ता है? फाइनल रिटर्न उनको ही देना पड़ता है जो नॉर्मल रिटर्न देते हैं। I S D normal return नहीं देता है थर्टी नाइन वन में, इसलिए final return is not required to file. कितना ट्रिकी क्वेश्चन पूछा था। अब आप लिख देते हैं कि भाई हाँ I S D को भी फाइनल रिटर्न देना पड़ेगा। नहीं भाई साहब नहीं, सेक्शन फोर्टी फाइव देखो, जो सेक्शन थर्टी नाइन वन में वहां एक्सेप्शन दिए फाइनल रिटर्न के, जो थर्टी नाइन वन में नॉर्मल रिटर्न देता है उसको ही ओके यहाँ पे जो है फाइनल रिटर्न देना है। ओके I S D उसमें एक्सेप्शन में है, I S D को फाइनल रिटर्न देने की कोई भी जरूरत नहीं है। ओके देखो ऐसे ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं, मार्क्स मत छोड़ना भाई साहब, ऐसे अगर ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं तो मार्क्स मत छोड़ना। तो इस तरह से ओके यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखा, कैंसलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड। चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे आ जाओ। Zebrex Zebrex registered in Delhi enter into a contract with Shine Limited. Zebrex registered Delhi का था, Shine Limited an advertising company located and registered in Gurugram Haryana. तो एडवर्टाइजिंग कंपनी शाइन है, वो हरियाणा की है। To arrange a display of advertisement of Zebrex newly launch product on hoarding place in Marine Drive Mumbai Maharashtra. अच्छा Maharashtra, for initial three months of launch of the product. तो ख्याल रहे, शाइन लिमिटेड को यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट सर्विस देना है, डिस्प्ले करना है एडवर्टाइजमेंट, कहाँ डिस्प्ले करना है, मुंबई में, और सर्विस जेब्रेक्स को देना है उनके न्यू प्रोडक्ट के लिए for three months of launch of the product. Shine Limited in turn enter into contract with the owner of the Seaside Hotel located at registered Marine Drive Mumbai. एक होटल था मरीन ड्राइव मुंबई, ठीक है, for display of advertisement on hoarding place in the lawn of the hotel. What will be the place of supply of service provided services provided in the given cases. अब दो कॉन्ट्रैक्ट है, पहला एडवर्टाइजमेंट कंपनी ने, सुनिएगा, पहला ओके सप्लाई जो है एडवर्टाइजमेंट डिस्प्ले सर्विस देना है जेब्रेक्स को, और फिर यहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट शाइन लिमिटेड है उसने दो उस उसने होटल वाले के साथ, सी साइड होटल जो है ओके उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि भाई यहाँ पे तेरा स्पेस प्रोवाइड कर, okay for the purpose of advertisement. ऐसे दो कॉन्ट्रैक्ट है। तो एक अभी अगर आपको याद होगा तो एक सर्कुलर है और एक क्लैरिफिकेशन आया, जो क्लैरिफिकेशन मैंने यहाँ पे प्लेस ऑफ सप्लाई में लिया था। अगर एडवर्टाइजमेंट कंपनी स्पेस बाय करती है, right to use the space on hoarding on structure, तो अगर एडवर्टाइजमेंट कंपनी किसी से स्पेस लेती है और for hoardings for hoardings advertisement hoardings, तो उसका place of supply twelve three A से फिक्स होगा। लेकिन अगर advertisement company engage vendor to arrange hoardings billboard at specific location, या फिर वो सिर्फ अरेंज करके देती है वेंडर्स को और वेंडर और डायरेक्ट कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो फिर एडवर्टाइजमेंट कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट ट्वेल्व टू में फिक्स होगा। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आप यहां देखते हो आरटीपी में, तो पहला जो कॉन्ट्रैक्ट है यानी पहली सर्विस जेब्रेक्स जो है ओके जेब्रेक्स को शाइन लिमिटेड सर्विस दे रहा है, तो वो प्योरली एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज है। और फिर शाइन लिमिटेड ने, सुनना, फिर शाइन लिमिटेड ने स्पेस लिया, किससे लिया? होटल वाले से। तो वो होटल वाले से जब एडवर्टाइजमेंट के लिए स्पेस लिया तो वो सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट है। ओके, तो वो सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट है, तो उसका प्लेस ऑफ सप्लाई जो है ओके, अगर वो स्पेस के राइट्स दिए गए तो वो इमूवेबल प्रॉपर्टी रिलेटेड माना जाएगा और ट्वेल्व थ्री से फिक्स होगा। तो ऐसे सिचुएशन में आप अगर देखते हो तो पहला कॉन्ट्रैक्ट पहला कॉन्ट्रैक्ट जस्ट एडवर्टाइजमेंट है between the Shine Limited and Zebrex, तो वो केस में ओके एडवर्टाइजमेंट सर्विस होगी तो ट्वेल्व टू से, क्योंकि अदर सबसेक्शन में कहीं कवर नहीं होता है, तो पहला ट्वेल्व टू से कवर होगा। ओके ट्वेल्व टू से अगर जेब्रेक्स रजिस्टर्ड इन दिल्ली तो प्लेस ऑफ सप्लाई दिल्ली माना जाएगा। इसलिए अगर आप आंसर देखते हो सेवनटीन का, देखिए हाँ यहाँ दो कॉन्ट्रैक्ट है, पहला service provided by Shine Limited to Zebrex by way of arranging the display, okay arranging the display, और दूसरा service provided by Sea Sea Side Hotel to Shine Limited by way of placing the hoardings in the lawn. दो केस है। तो पहले केस में प्लेस ऑफ सप्लाई जो है, पहले केस में प्लेस ऑफ सप्लाई जो है ये ट्वेल्व टू ऐसे फिक्स हुआ क्योंकि वो मियरली एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज है और not covered elsewhere, तो उसका प्लेस ऑफ सप्लाई जो फिक्स होगा वो दिल्ली फिक्स होगा। सेकंड केस में राइट्स दिए जा रहे हैं, स्पेस दी जा रही है, तो in related to okay इमूवेबल प्रॉपर्टी माना जाएगा और वहाँ ट्वेल्व थ्री ए अप्लाई होगा, और वहाँ ट्वेल्व थ्री ए अप्लाई होगा तो जहाँ इमूवेबल प्रॉपर्टी लोकेटेड है मतलब मुंबई, तो उसका प्लेस ऑफ सप्लाई यहाँ पे मरीन ड्राइव मुंबई माना जाएगा। तो बड़ा सिंपल था दोस्तों। तो ये प्लेस ऑफ सप्लाई से रिलेटेड ये भी एक क्वेश्चन है। इस बार मोस्टली उन्होंने अमेंडमेंट्स पर क्वेश्चंस कवर करने की कोशिश की आरटीपी में, इसलिए आरटीपी इस बार बड़ी अच्छी आरटीपी है, सारे अमेंडमेंट्स उसमें कवर हो जाते हैं, सारे मतलब most of the major amendments उन्होंने कवर करने की कोशिश किया है। चलिए अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर अठारह पे। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कहता है, ये कस्टम्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। हाँ, मैं ये बता दूं कि अगर आपने मिशन संभव का कस्टम्स का रिवीजन कर लिया होगा तो उसके बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व करना आपके लिए और इजी जाएगा। अगर आपने ऑलरेडी कस्टम्स सेल्फ रिवाइज कर लिया है या पढ़ लिया है तो मैं आपको एक अच्छे से समझा देता हूँ, या ये क्वेश्चन आप जो है कस्टम्स के रिवीजन के बाद भी ले सकते हो। तो जैसे भी है, पर अभी एक काम करो, पाँच से दस मिनट लगेंगे, सुन लो मेरे को, आपको आ, ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ जाएगा, फिर रिवीजन वगैरह बाद में करते बैठना। चलिए ये क्या कहता है देखो, product hexa was imported by Mister Narayan by air. By air से प्रोडक्ट इंपोर्ट किया गया और वो है hexa. The details of the import transaction as under. Price of hexa as exporters factory, यानी ये इन्होंने एक्स फैक्ट्री प्राइस दिया और ex factory price exporters price का उन्होंने डॉलर एट थाउजेंड दिया। Freight from factory of exporter to load airport, यानी वहां का फ्रेट दिया, यानी वहां के फैक्ट्री से वहां के एयरपोर्ट तक dollar five hundred. Loading and handling charges at the load airport five hundred. Freight from load airport to airport of importation in India dollar four thousand और इंश्योरेंस चार्जेस ओके यहाँ पे डॉलर टू थाउजेंड। इस तरह से इन्होंने दिया हुआ है। Though the aircraft arrived on twenty-fourth November, the bill of entry for home consumption was present on twentieth November. वैसे भी bill of entry पहले दिन प्रेजेंट करनी पड़ती है, तो यहाँ तो prior bill of entry present किया हुआ है। और twentieth November और और ट्वेंटी फोर्थ नवंबर का यहाँ पे custom duty rate, C B I C rate, R B I rate और ए सी डी थ्री सेवन के रेट्स दिए हुए हैं। कॉम्प्यूट, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। Value of product hexa for the purpose of levying custom duty and second total custom duty and tax payable. तो चलिए अब ये प्रॉब्लम में खास बात क्या है आपको ये बात बता देता हूँ। मैंने आपको जब यहाँ पे कस्टम्स पढ़ाया था और स्पेशली वैल्यूएशन ये चैप्टर पढ़ाया था, तो कस्टम्स वैल्यूएशन में प्रॉब्लम सॉल्व करने के दो अप्रोच बताए थे, अप्रोच वन और अप्रोच टू। तो ये दो अप्रोच को मैं थोड़ा आपको समझा देता हूँ। मैंने दो अप्रोच में आपको ये बताया था, जैसे अप्रोच वन यस और ये अप्रोच टू, दोनों अप्रोच थोड़ा अच्छे से समझ लीजिएगा। और इस बार आरटीपी में ये जो क्वेश्चन है ये अप्रोच वन पे क्वेश्चन है, ओके सॉरी हाँ ये अप्रोच वन पे क्वेश्चन है। मुझे जहां तक याद आता है अप्रोच वन और टू मैंने इस तरह से आपको पढ़ाया था, ठीक है। अप्रोच से ज़्यादा कॉन्सेप्ट को समझ लो तो वो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल होगा और आपके क्वेश्चन में मैंने इस तरह से दिया हुआ है। आ, आपको ये बात बता दूं कि ये जो मैं अप्रोच आपको बता रहा हूँ, ये अप्रोच मॉड्यूल इस बार का जो नया मॉड्यूल है उसमें जहाँ तक जो अदर कंटेंट है, कंटेंट में नहीं कहीं एक्सप्लेन किया हुआ है, लेकिन आखिरी में जो एक्सरसाइज क्वेश्चंस दिए है उसके अंदर ये अप्रोच का एक प्रॉब्लम डाल दिया है, लेकिन कंटेंट में कहीं उन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया हुआ है इस अप्रोच को। इसलिए जो स्टूडेंट ने इस बार का रिसेंट ई ओ बैच किया होगा, तो मैंने ई ओ बैच में ये कहा था कि भाई ये अप्रोच जो है मैं आपके लॉगिन में इसका वीडियो डाल देता हूँ। अब I don't know कि इंस्टीट्यूट उन्होंने कंटेंट नहीं दिया तो उसके ऊपर क्वेश्चन पूछेगी या नहीं पूछेगी, लेकिन मैंने उस अप्रोच का वीडियो आपके लॉगिन में दिया था, अगर आपने अभी रिसेंट ई ओ बैच लिया होगा तो। अभी आर टी पी में उन्होंने अप्रोच वन पे क्वेश्चन पूछा है, तो इन शॉर्ट आपको उतना वीडियो जो अप्रोच वन वाला मैंने आपके लॉगिन में दिया था वो आपने देख लेना है। हाँ, बाकी जो रेगुलर बैच के स्टूडेंट्स हैं या जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको तो मैंने ये दोनों अप्रोच से पढ़ाया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ तक देखा जाए, आ, यहाँ पे अप्रोच वन थोड़ा मैं आपको ये एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो, अगर हम कस्टम्स में वैल्यूएशन चैप्टर में आते हैं तो यहाँ पे रूल टेन टू क्या कहता है? ओके, रूल टेन टू कहता है कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। आपको कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन भी ऐड करनी है आपके ट्रांजैक्शन वैल्यू में, और उसमें टेन टू ए, उन्होंने टेन टू ए दिया है और टेन टू बी दिया है। और टेन टू ए में क्या कहते हैं वो देखो यहाँ पे, cost of transport, loading, unloading, handling charges associated with the delivery of imported goods to the place of importation. यहाँ to the place of importation का मतलब सी बी आई सी का क्लैरिफिकेशन है, up to place of importation, यानी जो भी टोटल कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट आपको लगी, लोडिंग, अनलोडिंग और हैंडलिंग चार्जेस लगे अप टू हमारे प्लेस ऑफ इंपोर्टेशन, वो आपको ऐड करना है। और second, cost of insurance up to place of importation आपको ऐड करना है। डन। और इसमें सी बी आई सी क्लैरिफिकेशन आया कि ये to the up to the place of importation मतलब ये जो कॉस्ट है, ओके, यहाँ पे जो लोडिंग, अनलोडिंग और हैंडलिंग की बात किया, ये इंडिया के लैंडिंग चार्जेस नहीं है, ये लोड पोर्ट के लैंडिंग चार्जेस हो गए और वो उसमें कवर किए जाएंगे। थोड़ा इसको समझने की कोशिश करें इस डायग्राम से, तो उसको मैं इस तरह समझा देता हूँ। जैसे फॉरेन कंट्री में सप्लायर है, एक्स फैक्ट्री प्राइस होती है, एक्स फैक्ट्री प्राइस में वहां का कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट, वहां का हैंडलिंग, अनलोडिंग, लोडिंग यानी लोड पोर्ट का ये चार्जेस लगते हैं, यानी वहां से यहाँ तक का आने का, फिर लोडिंग, अनलोडिंग, हैंडलिंग चार्जेस, फिर एफ ओ बी आती है, फिर वहां से लेके up to our place of importation फिर से कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन और इंश्योरेंस लगती है। मतलब आपको दो कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट यहाँ लगेगी, plus loading, unloading, handling charges, यानी in simple word okay ten one A में क्या क्या ऐड होता है, टेन वन ए में वहां का कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट ऐड होता है, लोडिंग, अनलोडिंग, हैंडलिंग और वहां से यहाँ तक का आने का कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट ये टेन वन ए में ऐड होता है। और इंश्योरेंस जो है वो टेन वन सॉरी ये टेन टेन टू ए में ऐड होता है और इंश्योरेंस टेन टू बी में ऐड होता है।
ठीक है, यानी टेन टू ए में पांच कॉस्ट आती है। ये जो कॉस्ट है चार प्लस वहां से इंडिया में आने तक की कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन जो मेजर कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है और ये एसोसिएटेड है, तो ये जो है टोटल पांच कॉस्ट टेन टू ए में आती है। अब साथ साथ में एक प्रोविजो दी गई है टेन रूल टेन टू में। अगर आप रूल टेन टू में प्रोविजो में आते हो तो ये एक proviso number proviso number five में अगर आप आते हो तो प्रोविजो नंबर फाइव क्या कहता है? ओके दोस्तों, प्रोविजो नंबर फाइव ये कहता है कि अगर बाय एयर आपने इंपोर्ट किया तो ऐसे सिचुएशन में हम फ्रेट कॉस्ट एक्चुअल बेसिस पे ही लेना ऐसा नहीं होगा। मतलब ये है कि आपके बेनिफिट के लिए गवर्नमेंट ने ये कहा कि अगर आपने बाय एयर इंपोर्ट किया तो वो केस में एक्चुअल या maximum up to twenty percent of F O B उतना ही कंसिडर करेंगे। या एफ ओ बी का मतलब होता है एडजस्टेड एफ ओ बी, यानी रूल टेन वन की सारी एडजस्टमेंट्स करने के बाद जो एफ ओ बी आएगी वो एडजस्टेड एफ ओ बी लिया जाएगा। चलिए कितना इजी था। ओके, यहाँ पे कि एडजस्टेड एफ ओ बी लिया जाएगा। तो अब ओके वो क्या कहते हैं कि जो क्लॉज टेन टू ए का कॉस्ट है वो टेन टू ए का कॉस्ट बाय एयर अगर इंपोर्ट होता है तो कितना लिया जाएगा? बाय एयर इंपोर्ट होता है तो एक्चुअल या ट्वेंटी परसेंट ऑफ एक्चुअल या twenty percent of adjusted F O B whichever is lower, okay, उससे ज्यादा नहीं लिया जाएगा। अब इससे मेरे सामने क्या चैलेंज आ गया? मेरे सामने ये चैलेंज आ गया कि अब देखो यहां पे ओके, जब मैं टेन टू ए का कॉस्ट कंसीडर कर रहा हूं तो टेन टू ए के कॉस्ट में ये पांचों कॉस्ट आ जाती है। सुनना ध्यान से, टेन टू ए के कॉस्ट में ये पांचों कॉस्ट आ जाती है। ओके, यहाँ पे तो ये चार प्लस यहाँ का कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, तो ये टोटल पांच कॉस्ट इसमें आ जाती है। ओके, तो अगर मैं twenty percent of adjusted F O B ले रहा हूं, okay twenty percent of adjusted F O B ले रहा हूं, मतलब ये प्रिज्यूम करना पड़ेगा कि वो twenty percent of adjusted F O B में वो टोटल पांचों कॉस्ट आ चुकी है, आपको अलग से कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं है, अलग से कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं। इससे क्या हुआ, इससे दो अप्रोच डेवलप हो गए, इससे दो अप्रोच डेवलप हो गए। अब ये कौन से दो अप्रोच डेवलप हो गए इस बात को समझ लो। अब प्रॉब्लम में कभी कभी क्या होता है, एक्स फैक्ट्री प्राइस दी जाती है, सुनिएगा, एक्स फैक्ट्री प्राइस दी जाती है, ओके, और यहाँ पे एफ एस प्राइस दी जाती है पर वहां का ट्रांसपोर्टेशन भी दिया जाता है। और कभी कभी क्या होता है, एक्स फैक्ट्री प्राइस नहीं, डायरेक्ट एफ ओ बी प्राइस दिया जाता है। तो मैंने आपको ये पढ़ाया था कि अप्रोच वन में, हाँ, और मैं आपको फिर से कह दूं कि approach one approach two clearly समझ लो। ओके, अप्रोच वन में जहां तक देखा जाए, ठीक है, अप्रोच वन में ये अप्रोच वन तभी लगता है जब आप किसी भी तरह से एक्स फैक्ट्री प्राइस निकाल सकते हो, यानी अप्रोच वन वहां ज़्यादा बेटर है जहां एक्स फैक्ट्री प्राइस आपको डायरेक्ट दी गई है या आप बैक जाके निकाल सकते हो एक्स फैक्ट्री प्राइस। अगर आपकी एक्स फैक्ट्री प्राइस होगी तो उस एक्स फैक्ट्री प्राइस के केस में हम अप्रोच वन लगा सकते हो। और अप्रोच वन तभी लगेगा जब आपका ऐसा ट्वेंटी परसेंट वाला प्रिजम्पटिव क्राइटेरिया आएगा। मतलब अगर आपने बाय वेसल इंपोर्ट किया और कॉस्ट असर्टेनेबल नहीं होगी, सुनिएगा, आपने वेसल इंपोर्ट किया और कॉस्ट असर्टेनेबल नहीं होगी, या एयर इंपोर्ट किया या व्हीकल इंपोर्ट किया तो ट्वेंटी परसेंट वाला अप्रोच आता है, या बाय एयर होगा तो उसमें भी ट्वेंटी परसेंट वाला अप्रोच आता है। तो जहां पे भी एक्स फैक्ट्री प्राइस, दो क्राइटेरिया इसके अप्रोच वन के, पहला जहां पे भी एक्स फैक्ट्री प्राइस निकालना पॉसिबल है और दूसरा जहां ट्वेंटी परसेंट वाला क्राइटेरिया आता है ओके वहां अप्रोच वन लगता है। अदरवाइज डायरेक्ट सीधा सीधा आप एफ ओ बी निकालो, एडजस्टेड एफ ओ बी निकालो, उसमें actual cost of transportation insurance add करो ओके और बढ़ते जाओ, फिर कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये कॉम्बिनेशन नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, फिर सिंपल सीधा सीधा निकालो, या डायरेक्ट एफ ओ बी दिया होगा तो डायरेक्ट एफ ओ बी में आप टेन वन की एडजस्टमेंट कर दो, एडजस्टेड एफ ओ बी, और एक्चुअल बेसिस पे आप वेसल या आपका by air actual by air actual कम होगा तो वो ऐड करते जाओ और आपका असेसेबल वैल्यू निकालो। ये अप्रोच वन तब पिक्चर में आता है जब आप एक्स फैक्ट्री बैकवर्ड से निकाल सकते हो या एक्स फैक्ट्री दी गई है और आप ट्वेंटी परसेंट प्रिजम्पटिव क्राइटेरिया में अटक रहे हो, तो यहाँ अप्रोच वन ओके लगता है। तो अब अप्रोच वन में ओके कॉन्सेप्ट क्या है मैं आपको बता दूं। अप्रोच वन में देखो, अब यहाँ पे इस प्रॉब्लम को मैं दो अप्रोच से सॉल्व करूंगा। एक आप क्या करोगे अप्रोच अप्रोच टू से, ओके आप क्या करोगे अप्रोच टू से, अप्रोच टू से एक्स फैक्ट्री दिया हुआ है, एक्स फैक्ट्री दिया हुआ है तो वो आप डॉलर एट थाउजेंड ले लोगे। ओके अप्रोच टू से अगर सॉल्व किया तो कैसे करूंगा, डॉलर एट थाउजेंड ले लोगे प्लस वहां का transportation dollar five hundred add कर दोगे, वहां का ट्रांसपोर्टेशन प्लस वहां का लोडिंग डॉलर फाइव हंड्रेड ये भी ऐड कर दोगे आप। ओके तो ये आपका आ जाएगा एफ ओ बी, ओके ये आपका आ जाएगा एफ ओ बी, ओके क्योंकि वहां का लोडिंग ऐड हो गया तो एफ ओ बी आएगा। और फिर आप ये जो फ्रेट है वहां से इंडिया तक और इंश्योरेंस, तो आप ये जो है बाय एयर आया तो ये एफ ओ बी में आप रूल टेन वन की एडजस्टमेंट करोगे। चलो गिवन प्रॉब्लम में टेन वन की एडजस्टमेंट नहीं है पर आप टेन वन की एडजस्टमेंट करोगे तो कितना आया नाइन थाउजेंड, और नाइन थाउजेंड में एक आपका जो सिंपल सिंपल सीधा सीधा आप ओके फॉलो कर रहे हो तो dollar nine thousand ten one की एडजस्टमेंट समझ लो कुछ होती तो हम ऐड कर दे, इसमें नहीं है तो नील, तो डॉलर नाइन थाउजेंड आपका जो आया है वो एडजस्टेड एफ ओ बी आ गया। और एडजस्टेड एफ ओ बी आने के बाद आप क्या करते हैं ओके एक्चुअल फोर थाउजेंड या twenty percent of adjusted F O B, तो twenty five percent of adjusted F O B whichever is lower, तो आप एक्चुअल बेसिस पे ऐड करते हैं क्योंकि लोअर एक्चुअल आ रहा है, सॉरी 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 आप twenty percent of F O B add करते तो आप एयर फ्रेट एयर फ्रेट जो है आप ऐड करते twenty percent of F O B, मतलब डॉलर एटीन हंड्रेड आप इसमें ऐड करते, और डॉलर एटीन हंड्रेड जो ऐड आपने किया वो एटीन हंड्रेड ऐड करने के बाद इंश्योरेंस इंश्योरेंस एक्चुअल असर्टेनेबल है, इसलिए टू थाउजेंड आप ये ऐड कर रहे हो इंश्योरेंस का, और ये ऐड करने के बाद आपका निकल गया असेसेबल वैल्यू, और वो आप रुपीस में कन्वर्ट कर रहे हो, मतलब nine thousand okay plus eighteen hundred okay plus two thousand, यानी कितना निकल गया ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड आपका असेसेबल वैल्यू आ गया। फिर आप इसको जो है रुपीस में कन्वर्ट करते, कितना ईजी लग रहा है। ये तो आपने अप्रोच वन से किया, लेकिन इंस्टीट्यूट कहती है, और इस बार के मॉडल में इंस्टीट्यूट ने जो एक्सरसाइज प्रॉब्लम दी है उसमें उन्होंने एक प्रॉब्लम ऐसा दिया हुआ है, और सेम प्रॉब्लम आर टी पी में यूज किया है। ओके, पुराने मॉडल में तो भी डिस्क्रिप्शन में एक्सप्लेन किया था, यहाँ तो एक्सरसाइज में दिया हुआ है, पर चलो मैं आपको अप्रोच now institute कहती है नहीं, ये अप्रोच वन से सॉल्व करो। अप्रोच वन से सॉल्व करो मतलब क्या कि अगर हम टेन टू ए का ओके टेन टू ए का ट्वेंटी परसेंट ऐड कर रहे हैं, तो ये जो हम ट्वेंटी परसेंट ऐड कर रहे हैं तो इस ट्वेंटी परसेंट में ये प्लस ये ओके आ, मतलब ये दोनों भी यानी dollar five hundred dollar five hundred okay ये इंक्लूड माना जाएगा, ये अलग से ऐड नहीं होगा। ओके, नॉर्मली हम क्या कर रहे थे, एफ ओ बी निकाल रहे थे, एफ ओ बी में टेन वन की एडजस्टमेंट होगी और टेन वन के एडजस्टमेंट में फिर ओके एडजस्टेड एफ ओ बी का ट्वेंटी परसेंट, तो ये ये हमारा अप्रोच टू हुआ। ओके, लेकिन गवर्नमेंट क्या कहती है, सॉरी गवर्नमेंट नहीं, हमारी इंस्टीट्यूट क्या कहती है, हमारी इंस्टीट्यूट ये कहती है कि अगर भाई टेन टू ए में कौन से एक्सपेंसेस आ रहे हैं, टेन टू ए में पांच एक्सपेंसेस आ रहे हैं जिसमें ये भी आ रहे हैं। तो अगर आप ट्वेंटी परसेंट ऐड कर रहे हो, ट्वेंटी परसेंट क्राइटेरिया में फिट हो रहे हो और ट्वेंटी परसेंट ऐड कर रहे हो, तो उसमें ये भी आ गए समझ लो। यानी जब आप प्रिजम्पटिव ट्वेंटी परसेंट ऐड कर रहे हो तो वो प्रिजम्पटिव ट्वेंटी परसेंट में, ध्यान से सुनिएगा, वो प्रिजम्पटिव ट्वेंटी परसेंट में आप जो ऐड करोगे ओके वो उसमें आपका ये भी इंक्लूडेड माना जाएगा, मतलब ये सेपरेटली ऐड नहीं होगा, ये सेपरेटली ऐड नहीं होगा क्योंकि वो टेन टू ए में हम प्रिजम्पटिव ऐड करते हैं okay twenty percent of F O B. तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि डॉलर एट थाउजेंड आप लो, एट थाउजेंड जो एक्स फैक्ट्री प्राइस है उसमें का वहां का लोडिंग, वहां का ट्रांसपोर्टेशन ऐड मत करना, वो हम प्रिजम्पटिव में ऐड कर लेंगे। हम अगर हमने प्रिजम्पटिव लिया, अगर हमने प्रिजम्पटिव लिया तो प्रिजम्पटिव में ऐड हो जाएगा, और डायरेक्ट इसमें टेन वन की एडजस्टमेंट करो, ओके डायरेक्ट टेन वन की एडजस्टमेंट जो भी होगी, चलो हमारी इसमें नील है टेन वन की एडजस्टमेंट, और जो ये डॉलर एट थाउजेंड आया ओके इसमें अब ओके ये आपका एडजस्ट एडजस्टमेंट के बाद आ गया। अब इसमें अगर आप जो है एयर फ्रेट ऐड करो, और ये एयर फ्रेट ऐड करने के लिए अब एयर फ्रेट कितना ऐड करेंगे हम, तो एयर फ्रेट ऐड करने के लिए नीचे वर्किंग नोट बनाओ। हाँ, अब एयर फ्रेट ऐड करने के लिए लॉ क्या कहता है कि twenty percent of adjusted F O B, तो एफ ओ बी आप मेन वैल्यू में ऐड मत करो, असेसेबल वैल्यू में ऐड मत करो, सॉरी ये जो फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड है ये five hundred five hundred adjust F O B value में ऐड मत करो, हाँ सॉरी, ये जो फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड है ये आपके मेन असेसेबल वैल्यू में ऐड नहीं होगा, वो आपका ए फ्रेट के बेस पर ऐड होगा। मतलब आप आप जो है वर्किंग नोट में, ध्यान से सुनिएगा, वर्किंग नोट में एडजस्टेड एफ ओ बी निकालो, और वर्किंग नोट में एडजस्टेड एफ ओ बी कैसे निकलेगी, तो डॉलर एट थाउजेंड, उसमें वहां का डॉलर फाइव हंड्रेड, ओके जो ट्रांसपोर्टेशन ऐड होगा, वहां का लोडिंग ऐड होगा, ये एडजस्टेड एफ ओ बी निकल, सॉरी ये आपकी एफ ओ बी निकल गई, ये आपकी एफ ओ बी निकल गई। कितना निकल गया आपका एफ ओ बी, नाइन थाउजेंड। और आप ये इसमें टेन वन की एडजस्टमेंट करो अगर होगी तो, ये वर्किंग नोट में करो, फिर एडजस्टेड एफ ओ बी आ गई, और ये एडजस्टेड एफ ओ बी समझ लो आपकी नाइन थाउजेंड आई, एडजस्टेड एफ ओ बी आपकी नाइन थाउजेंड आई, तो ये एडजस्टेड एफ ओ बी जो आपकी नाइन थाउजेंड आई, ओके टेन वन की एडजस्टमेंट होने के बाद इसमें अब हम कंपेयर करेंगे एक्चुअल और twenty percent of adjusted F O B. Actual कितना लगा टेन टू ए का, तो एक्चुअल आपको dollar five hundred, dollar five hundred और डॉलर यहाँ पे फोर थाउजेंड, यानी डॉलर फाइव थाउजेंड आपको एक्चुअल लगा, और twenty percent of adjusted F O B कितना एटीन हंड्रेड, तो ये एटीन हंड्रेड में टेन टू ए का पांचों कॉस्ट आ गया, ये मान लिया जाएगा। और इसमें डॉलर यहाँ पे डॉलर एटीन हंड्रेड ये नाइन थाउजेंड में नहीं, ये डॉलर एटीन हंड्रेड ये एट थाउजेंड में ऐड हो जाएगी। ओके क्यों? क्योंकि एक्चुअल और adjusted F O B whichever is lower, तो आपको which ever is lower लेना है, तो ये which ever is lower समझ लो, यहाँ पे ये लोअर होता तो एक्चुअल लेते, ये लोअर होगा तो हम ट्वेंटी परसेंट वाला ये लेते। तो ऐसे केस में आपको ये जो है ऐड कर देना है, ओके डॉलर एटीन हंड्रेड और insurance dollar two thousand add कर देना है। ओके अकॉर्डिंगली आपको आपकी असेसेबल वैल्यू निकालनी है। इन शॉर्ट ये सारा जो गड़बड़ हो रहा है ये five dollar five hundred dollar five hundred का हो रहा है, यानी दो अप्रोच <coughs> अगर देखा जाए, <coughs> सॉरी ये दो अप्रोच अगर देखा जाए तो ये dollar five hundred five hundred का हो रहा है। और ये भी कब हो रहा है, ये तब हो रहा है जब हम ट्वेंटी परसेंट के क्राइटेरिया में फंस रहे हैं। अगर ट्वेंटी परसेंट वाला नहीं होता, एक्चुअल वाला होता, अगर यही बाय वेसल होता, ये बाय व्हीकल होता, तो हम डायरेक्ट ओके ऐड करते और सीधा वैल्यू निकाल लेते एक्चुअल बेसिस पे। जब हम ट्वेंटी परसेंट वाले क्राइटेरिया में आएंगे, not ascertainable या एयर फ्रेट, तब ये गड़बड़ हो रही है। तब आपको गवर्नमेंट कहती है मेन वैल्यूएशन में ये फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड add नहीं होगा, ये ऐड होगा ओके नीचे, और नीचे भी ऐड करते वक्त एक्चुअल या ट्वेंटी परसेंट, अगर आप ट्वेंटी परसेंट ले रहे होगे तो वो ट्वेंटी परसेंट में ओके वो इंक्लूड माना जाएगा, अलग से ऐड नहीं होगा। I hope आपको समझ गया होगा। तो ऐसे सिचुएशन में ये प्रॉब्लम लिया गया और ये अप्रोच वन से लिया गया, जो अप्रोच वन मैंने एक्सप्लेन किया था, और जिन्होंने मेरी अभी रिसेंट एग्जाम ओरिएंटेड बैच लिया होगा तो उनको मैंने ये अप्रोच वन क्लियरली कहा था कि भाई अप्रोच वन जो है यहाँ पे मैं आपको उसका वीडियो लॉगिन में दे रहा हूँ, तो वो अप्रोच वन देख लेना। ओके इंस्टीट्यूट ने उस पर एक्सप्लेनेशन कुछ नहीं दिया हुआ है, और वो भी CMA ही है, CMA और CS में तो अप्रोच वन है भी नहीं, उनको अप्रोच टू से ही है। तो मैंने उनको यही कहा था कि ये अप्रोच वन जो है मैं लॉगिन में वीडियो दे रहा हूँ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ, वो देख लेना। और अभी आरटीपी CA के आरटीपी में उन्होंने अप्रोच वन लिया हुआ है, तो आपको वो देख लेना है अप्रोच वन, जिसके बेस पर मैंने कुछ क्वेश्चंस भी आपको सॉल्व करके दिए हुए हैं।
नाउ अब मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि यहां पे ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे ये अप्रोच वन और अप्रोच टू के बेसिस पे, अब अप्रोच वन और टू कब यूज करना, फिर से समझ लो। अप्रोच वन तभी यूज करना, बस एक लाइन में याद करना, अप्रोच वन तभी यूज करना जब एक्स फैक्ट्री आपको दिया गया हो या आप निकाल सकते हो और आप ट्वेंटी परसेंट के क्राइटेरिया में फंस रहे हो, तब अप्रोच वन यूज करना। अदरवाइज सारे केस में आप सिंपल अप्रोच से चलो, एफ ओ बी दिया होगा, सी I F दिया होगा, या आपको ओके यहाँ पे एक्स फैक्ट्री भी दिया होगा और एक्स फैक्ट्री भी दिया होगा और आपको सीधा सीधा सब कुछ ऐड करना है, तो यही अप्रोच से चलो। ये ये वाला जो अप्रोच है, दो क्राइटेरिया जरूरी है, एक्स फैक्ट्री और ट्वेंटी परसेंट वाला क्राइटेरिया। ओके, तब आप ओके ये अप्रोच से जाना, अदरवाइज आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। एफ ओ बी और सी I F दिया तो आपको सीधा सीधा ही करना पड़ेगा, आपके पास दूसरा पैरामीटर नहीं है। चलिए, ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया। उसके बाद में आपका एयरक्राफ्ट अराइव हुआ ट्वेंटी फोर्थ और बिल ऑफ एंट्री पहले फाइल की, तो रेट क्या होगा? तो रेट सेक्शन फिफ्टीन के हिसाब से यहाँ पे डेट ऑफ, अगर bill of entry prior submit हुई तो बिल ऑफ एंट्री और arrival whichever is later, I repeat which whichever is later, मतलब डेट ऑफ अराइवल, तो आपका डेट ऑफ, तो कस्टम ड्यूटी रेट आपका ओके डेट ऑफ अराइवल और bill of entry which is later, तो ये आपकी बिल ऑफ एंट्री पहले फाइल होगी और अराइवल बाद में हुआ तो ट्वेंटी फोर्थ नवंबर यानी दस परसेंट का कस्टम ड्यूटी रहेगा। सी बी आई सी रेट आपको आर बी आई रेट नहीं लेना है, ओके, और ए सी डी थ्री सेवन के लिए भी वही होगा, बारह परसेंट का रेट रहेगा। और सी बी आई सी रेट मैं आपको कह दूं, आपको आर बी आई रेट नहीं सी बी आई सी रेट लेना है। और प्रोविजो टू सेक्शन फोर्टीन के तहत आपको जो है जिस दिन पहली बार आप बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे, यानी आपको C B I C rate twenty नवंबर के लेना है और इसके बेस पे सॉल्व करना है। अब आपके लिए तो बहुत ईजी हो गया। अगर आप इस क्वेश्चन को देखो, आंसर को देखो, तो अब आपके लिए इजी हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे इन्होंने एक्स फैक्ट्री प्राइस ली U S dollar eight thousand. ये एक्स फैक्ट्री प्राइस में आपको टेन वन की एडजस्टमेंट करना है, तो टेन वन की एडजस्टमेंट फिलहाल हमारे प्रॉब्लम में नहीं है, टेन वन की तो करना ही पड़ेगा आपको, तो हमारे प्रॉब्लम नहीं है। और ये जो है टोटल एक्चुअल फाइव थाउजेंड आ रहा है और आपका twenty percent of adjusted F O B U S dollar eighteen hundred आ रहा है और इंश्योरेंस टू थाउजेंड आ रहा है। ओके, तो इस तरह से इन शॉर्ट आप अगर एक्स फैक्ट्री दिया है और ये सारे एक्सपेंसेस दिए हो, और अभी तक यही प्रॉब्लम पूछा है इन्होंने, और मैंने जो क्वेश्चन में दिए एक दो प्रॉब्लम वही पूछे हैं अप्रोच वन पे, उतने करके गए तो भी ठीक है, ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो इसमें डायरेक्ट जो एटीन हंड्रेड है इन्होंने ऐड किया टू थाउजेंड और उसके बेस पर सी बी आई सी रेट उन्होंने सेवेंटी लिए और यहाँ पे basic custom duty ten percent और A C D three S W S ten percent और ए सी डी थ्री सेवन का उन्होंने यहाँ पे जो रेट लिया ट्वेल्व परसेंट और उसके बेसिस पे उन्होंने कैलकुलेट किया। तो ये एक अप्रोच वन पे उन्होंने आर टी पी में क्वेश्चन पूछा है। चलिए, तो ये हमने देखा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर एटीन जो है हमने यहाँ देखा। Question number nineteen, Shivansh Limited imported a machine from Germany for rupees one eighty lakhs during the month of March twenty twenty-two on payment of all duties and customs. one eighty lakhs का मशीन परचेस किया। Due to some technical manufacturing defect, the machine was exported, sent to supplier for repairs in October twenty twenty-two. The machine was re-imported, very good, the word है re-imported, without any remanufacturing or reprocessing in August twenty twenty-three after repairs. Since the machine was under warranty period, repair were carried out free of cost. Warranty period में और repair free of cost में किया गया। However, the fair okay fair cost of repair carried out excluding cost of material is ten lakhs. Would have uh, excluding cost of material ten, the repair का पांच लाख हुआ। Actual insurance and freight charges to and from five lakhs, जाने आने का भाड़ा लगा। The ownership of machinery has not been changed during the period. You are required to advise Shivansh Limited on the concession, if any, available on importation of machinery after repairs. Also state the condition to be satisfied for availing such concession. Also compute custom duty and integrated tax payable, if any, on the re-import of machine after repairs. Rate of basic custom duty fifteen percent और twelve percent, यहाँ पे integrated tax है। Ignore agriculture infrastructure and development cess, ये अभी आपको agriculture infra infrastructure and development cess ये आपको कोई भी कस्टम ड्यूटी कैलकुलेशन के लिए कंसीडर नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब मैं आपको एक बात कह दूं कि यहाँ पे ये री इंपोर्टेशन पे क्वेश्चन है। अगर आप री इंपोर्टेशन कंसेशन अंडर कस्टम्स, मैंने एक चैप्टर लिया था जिसमें पिल्फरेज, लॉस, डिस्ट्रॉइड और सेक्शन ट्वेंटी लिया था री इंपोर्टेशन। अगर आप उसमें देखते हो तो री इंपोर्टेशन के केस में ओके, जब भी कोई री गुड्स री इंपोर्ट होता है तो treated at par with other imported goods बोला गया है, है ना। उसके ऊपर पूरा सिमिलर कस्टम ड्यूटी जैसे अदर गुड्स पे आता है उसके ऊपर आएगा। लेकिन उसमें एक नोटिफिकेशन था और उस नोटिफिकेशन में कंसेशंस दिए हुए थे। अब वो कंसेशन क्या दिए थे कि अगर आप अपना गुड्स बाहर एक्सपोर्ट करते हो रिपेयर के लिए और रिपेयर होके री इंपोर्ट कर रहे हो तो आपके मशीन के वैल्यू पे कस्टम ड्यूटी नहीं आएगी, मशीन के वैल्यू पे आपको कस्टम ड्यूटी का बेनिफिट मिल जाएगा। तो ऐसे केस में मशीन की वैल्यू समझ लो एक सौ अस्सी लाख होगी तो उसके ऊपर फिर से कस्टम ड्यूटी देने की जरूरत नहीं है जब वो रिपेयर होके इंडिया में आ रहा हो, री इंपोर्ट हो रहा हो, तो वो सिचुएशन में आपको कस्टम ड्यूटी देनी पड़ेगी। कितनी देनी पड़ेगी? तो जो आपकी रिपेयर कॉस्ट लगी प्लस रिपेयर में जो मटेरियल लगा प्लस जाने आने की कॉस्ट, इतने कॉस्ट पे आपको कस्टम ड्यूटी देनी पड़ेगी।
अब इसमें ये भी क्लैरिफिकेशन दिया गया कि हो सकता है कि वो वारंटी में हो, हो सकता है फ्री ऑफ कॉस्ट हो। वो फ्री ऑफ कॉस्ट भी होगा, सामने वाले ने आपको चार्ज नहीं भी किया होगा तो भी उसकी जो कॉस्ट लगी है वो आपको वैल्यू में कंसीडर करनी पड़ेगी। तो उन्होंने मटेरियल कॉस्ट दस लाख दिया है, रिपेयरिंग कॉस्ट पांच लाख दिया है, टोटल पंद्रह लाख होता है। और जाने आने जाने आने का दोनों कॉस्ट आपको ऐड करना है, यानी ट्वेंटी लैक्स, और ये ट्वेंटी लैक्स पे आपको कस्टम ड्यूटी लगाया जाएगा। तो ऐसे केस में आपको पहले वो नोटिफिकेशन लिखना है। और दोस्तों ये क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए मैं तो ये कहूँगा लिख के देख लो, ये लिख के देख लो, क्वेश्चन आ सकता है आपको ये वाला। तो ऐसे केस में जो है यहाँ पे नाइनटीन, पहले तो आप ये नोटिफिकेशन जो है नंबर याद नहीं भी रहा तो भी इसकी प्रोविजन लिख के देख लेना। और ये उसकी कंडीशन है कि गुड्स री इंपोर्ट होना चाहिए three years, extendable up to two years, exported goods and imported goods are same, ownership should be same. ये कंडीशंस और ये नोट्स पे मार्क्स है, सिर्फ कैलकुलेशन पे मार्क्स नहीं है। तो टोटल ट्वेंटी लैक्स, उसके बाद basic custom duty, social welfare surcharge और आपको इंटीग्रेटेड टैक्स यानी एस थ्री सेवन निकालना पड़ेगा। चलिए, और ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन तो एफ टी पी का थ्योरेटिकल क्वेश्चन है कि स्टेटस होल्डर को क्या प्रिविलेजेस है, वो तो आपने पढ़ लेना। तो इस तरह से हमने यहाँ पे कंप्लीट किया हमारा ओके आर टी पी। तो सारे क्वेश्चंस हमने अच्छे से सॉल्व करने की कोशिश की है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, I hope आपको ये आर टी पी का डिस्कशन पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो आप बस ओके लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को शेयर कीजिएगा, क्योंकि जनरली अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स जो आपके फ्रेंड्स हैं Social Media बंद कर चुके हैं और यूट्यूब, इंस्टा या Telegram नहीं देख रहे हैं। तो ये आपकी जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि आर टी पी में आप समझ गए होंगे इस बार के अच्छे क्वेश्चंस हैं, उनसे ये इग्नोर नहीं होना चाहिए। तो आप उनको मैसेज करो, शेयर करो कि एटलीस्ट से आर टी पी के क्वेश्चंस देख लो, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस अमेंडमेंट्स पर है, कोई भी चीज़ छूटनी नहीं चाहिए। और मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि लगता है ऐसा कि यार दो घंटे चले जाएगा, एक घंटा चले जाएगा, पर ऐसा मत करो, ये आर टी पी के क्वेश्चन सॉल्व करके जाओ, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि बहुत सारे आर टी पी के ऐसे के ऐसे अमेंडमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं और ये एक घंटा डेढ़ घंटा आपको बहुत फायदेमंद होता है। इसलिए आप अपने सारे फ्रेंड्स को समझाओ जिन्होंने जो आर टी पी वगैरह को इग्नोर कर रहे हैं, और मैंने ये जो है आपको दे दिया है। साथ साथ में मैंने डिस्क्रिप्शन में सारे रिवीजन वीडियोस दिए हुए हैं और ये रिवीजन वीडियो जरूर कीजिएगा। मैं आपको ये कहूँगा कि रिवीजन वीडियो जरूर कीजिएगा। ओके, यहाँ पे आ, ये आपको डेफिनेटली बहुत काम आएगा। और मैंने क्वेश्चनर क्वेश्चनर में मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप सेल्फ ट्राई करो। ओके, ये आदत मत लगाओ क्वेश्चन में कि भाई सर बोल रहे हैं हम सुन लेते हैं, खाना खाते हैं सुन लेते हैं। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा टाइम लग सकता है पर सेल्फ ट्राई करो या सिलेक्टेड तो भी करो। चलो पूरा नहीं होता है तो आरटीपी के आरटीपी के अभी तो आरटीपी मैंने ली और बाकी पुराने आरटीपी के सारे क्वेश्चंस ओके वो लो, और आप जो है एग्जाम के क्वेश्चंस कंसीडर करो और लास्ट का कंप्यूटेशन ऑफ जीएसटी जो है ओके वो आप ट्राई करो। तो ये सब कुछ आपका जो है यहाँ पे क्वेश्चन में ट्राई करो तो डेफिनेटली आपका बहुत कुछ अच्छे से कवर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ पे मैंने ये एक्सप्लेन किया है और आ, मैं प्लान कर रहा हूँ, देखो मैं अभी कमिट नहीं कर रहा हूँ पर मैं प्लान कर रहा हूँ कि मैं सुपर फिफ्टी क्वेश्चंस जो है सुपर फिफ्टी क्वेश्चंस रिकॉर्ड करूंगा कि ऐसे फिफ्टी सिलेक्टेड क्वेश्चन जिसमें पूरा एंटायर सिलेबस कवरेज हो गया। अगर मैंने वो ओके अपलोड कर दिया रिकॉर्ड करके, क्योंकि उसको बनाने में मुझे टाइम लगेगा पर मैं कोशिश पूरी कर रहा हूँ, अगर मैंने अपलोड कर दिया तो वो भी देख लो तो आपका एंटायर सिलेबस कवर हो जाएगा। ओके, उतना कर लिया तो मैं तो ये कहूँगा क्वेश्चन यार में फिर सिलेक्टेड क्वेश्चन जो आपने लिए होंगे वही देखो तो आपका कवरेज कवर हो जाएगा। तो उसकी लिंक अगर रिकॉर्ड कर दूंगा तो बाद में मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा। Stay tune with our YouTube channel Think G S T Think Vishal sir. मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा दोस्तों आखिरी में कि अब जितना भी टाइम आपके पास अवेलेबल है ये टाइम इफेक्टिवली यूटिलाइज करो। मानता हूं कि एग्जाम अभी पोस्टपोन होनी चाहिए थी पर नहीं हुई। ओके, इंस्टीट्यूट है हमारी, ओके, हमें झटके देती है और अब तो आदत बन चुकी है ये चैलेंजेस लेने की। तो मैं बस इतना ही कहूँगा कि अब छोड़ो, ओके, उसके बारे में मत सोचो। जितना टाइम आपके पास अवेलेबल है पूरी यहाँ पे मेहनत के साथ पूरी एनर्जी उसमें डिवोट कर दो और जितना पॉसिबल है with in this time period अच्छे प्लानिंग के साथ, अच्छे स्ट्रेटजी के साथ, एबीसी एनालिसिस के साथ उस तरह से प्लान करो। जो टॉपिक्स आपके रिवीजन के थ्रू हो जाते हैं, जैसे मेरे चार्ट रिवीजन के थ्रू, वो फटाफट चार्ट रिवीजन के थ्रू करो। जो टॉपिक्स आपको लगते हैं कि आपके वीक है या आपको लगता है कि थोड़ा इनडेप्थ में होना जरूरी है, ओके, तो वो टॉपिक रेगुलर बुक से ट्राई करो। इस तरह से सिर्फ IDT नहीं बाकी सारी सब्जेक्ट्स भी आप ट्राई करो, इसका आपको डेफिनेटली बेनिफिट होगा, बेनिफिट होगा। इसको ही हम एबीसी एनालिसिस कहते हैं। ठीक है, अमेंडमेंट से रिलेटेड यहाँ पे यस मेरी समरी अमेंडमेंट्स का अमेंडमेंट तो मैंने एक्सप्लेन कर दिया, समरी अमेंडमेंट का जो यहाँ पे आ, एक मैंने समरी बनाई है, पाँच दस पेजेस में पूरा अमेंडमेंट्स कवर कर लिया है, तो एक पीडीएफ मैं आपसे शेयर करूंगा, वो इसी description R T P resource material इस गूगल ड्राइव लिंक पे मिल जाएगा, एज वेल एज आपके पास अमेंडमेंट का मेरा गूगल ड्राइव लिंक होगा तो उसमें मिल जाएगा। ठीक है, तो वो जो है आप यहाँ पे <clears throat> वो अमेंडमेंट सुनिएगा, तो वो अमेंडमेंट जो है आप कर लीजिएगा। वो अमेंडमेंट अगर आप करोगे, समरी कर लोगे, आपने पूरी अमेंडमेंट्स कर ली होगी तो समरी कर लोगे तो आपका एक पूरा ओवरऑल व्यू आपको मिल जाएगा। ओके, अब आप कहोगे सर अमेंडमेंट समरी का भी वीडियो दे दो। <laughs> बेटा अभी अमेंडमेंट्स दे दिया ना, ओके, इतना मत स्पून फीडिंग करवाओ।
चलिए, मेरे से हो पाया तो मैं करूंगा, मैं कमिटमेंट कुछ नहीं दे रहा हूं, ओके, और ना कोई कमेंट आपने देना डिस्क्रिप्शन में, ओके, हो पाया तो मैं दे दूंगा, पर मैं समरी आपको निकाल के दे रहा हूं, दो तीन दिन में उसकी भी समरी आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आ, मेरी बेस्ट विशेस आपके साथ है, अच्छे से पढ़ो, ज़्यादा मत सोचो, और जब तक आप आ, आखिरी पेपर का आखिरी वर्ड नहीं लिखते हो तब तक तब तक कोई भी निगेटिव सोच दिमाग में मत आने देना। तब तक अपने आप को यही समझाना कि यस ओके, मैं अपनी पूरी मेहनत करूंगा, उसके आउटपुट के बारे में भी मत सोचो, ओके, बस ये समझो कि मैं पूरी मेहनत करूंगा, मेरे से जितना हो सकता है उतना मैं करूंगा, कोई कमी नहीं छोड़ूंगा, बस इतना सोचो, इसके आगे मत सोचो क्या होगा, पास हो गए, फेल हो गए, लोग क्या कहेंगे, बिल्कुल मत सोचो। जितना आप इस अच्छी अच्छे थॉट का, जो पॉजिटिव थॉट की आदत लगाओगे कि मैं अपने तरफ से पूरी मेहनत करूंगा, जितना मेरे से हो सके उतना करूंगा, और मैं अपने तरफ से कोई टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, बस इतने तीन थॉट पे चलो, इसके आगे मत सोचो, क्योंकि इसके आगे अगर आउटपुट पे सोचे तो निगेटिव थॉट्स चालू हो जाएंगे, और निगेटिव थॉट्स आपके लिए अभी इस स्टेज पे बहुत डेंजरस है, क्योंकि आपके दो दुश्मन आपके साथ खड़े हुए हैं, और वो दो दुश्मन है आपका टेंशन और आपका स्ट्रेस या गिल्ट। ओके, तो ये अगर आपने थोड़ा भी आउटपुट के बारे में सोचा या रिजल्ट क्या आएगा उसके बारे में सोचा, तो ये दो दुश्मन बस चांस लेके बैठे कि आप पे अटैक कर दे और आपको डिस्ट्रॉय कर दे। इसलिए इन दोनों को चांस ही मत दो, बस बार बार एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ ये कहो कि भाई मेरे से इतना होगा, ओके, और मैं अपनी पूरी मेहनत लगा दूंगा, बस अब देखेंगे क्या होगा, लेकिन मैं अपने मेहनत में कमी नहीं छोड़ूंगा। तो चलिए दोस्तों, आ, मैं चाहता हूं कि इस बार आप पास हो, मेरी बेस्ट विशेस आपके साथ है और आप जरूर पास होगे। Thank you so much.